हलो अबरीबडी दिस इस दिग्रास सिंग राजपूद वेलकम तो मैगनेट ब्रेंज एक नए चाप्टर स्टार्ट करने वाले हैं मोस्ट अवेटेट चाप्टर कहा जकता हूं में क्लास नाइन्थ के स्टुडेंट्स कंटिनुसली इस चीज की डिमांड कर रहे थे तो अवेटेट था सभी लोग बहुत लंबे समय से बोल रहे थे कि यहाला चाप्टर पढ़ा दीजे और यह चाप्टर है भी बहुत इंट्रस्टिंग इंट्रस्टिंग कहा लिजिए मेरे लिए और आप लोगों के लिए सिरदर्द कहा लिए क्यों कि आप इसलिए मांग रहे हो चाप्टर क्योंकि कुछ समझ में नहीं आया होगा स्कूल में ऐसा कुछ भी नहीं है काफी आसान चैप्टर हैं इसे अगर हम systematic तरह से पढ़ते चलते हैं हर चीज का background समझ के पढ़ते चलेंगे तो बहुत आसानी से आपको समझ में आ जाए कि सारी चीजें आप अपने आप पूरा चैप्टर समझ जाएंगे और लोगों को भी समझा पाएंगे ठीक है तो हम सारी चीजों को बहुत आसानी से पढ़ने वाले हैं इस वीडियो इस बूइन टूइंट उण एन इंट्रोडॉक्शन वीडियो में आपको इंट्रोडॉक्शन देने वाला हो चैप्टर का कह Mixedo में क्या-क्या पढ़ेंगे तो चैप्टर का नाम क्या है Socialism in Europe and the Russian Revolution अब हम अगर हम इसे split करते हैं तो Russian Revolution एक पार्ट हो गया और दूसरा पार्ट कौन सा हो गया Socialism in Europe तो हम दोनों चीज़े देखेंगे कि Socialism in Europe उरोप में Socialism कैसे आया सबसे पहले Socialism क्या है देखो, मैंने आपको पुराने वीडियो में अभी तक आप लोगों ने जितने भी वीडियो लेक्टर्स फॉलो किये तो उसमें आपने एक mindset तो develop कर लिया हुआ कि हर चीज़ का हम concept बनाते हैं तो क्या होता है कि जैसे आपने capitalism सुना है, nationalism सुना है, nazism पढ़ा है हमने तो इन सारे words में common क्या होता है? Iism होता है, ठीक है? इन सारे words में Iism common होता है, तो Iism stands for ideology मतलब एक ideology बताते है, national के पीछे आईजम लग गया, nationalism एक ideology बन गयी राष्ट्रवाद की वैसी socialism, तो social के पीछे आईजम लग गया, तो एक ideology बन गयी ये socialism की तो उस perspective से क्या है, यह है जो chapter होने वाला है, यह है chapter socialism, ideology को पूरी तरह से explain करेगा, elaborate करेगा clear है? चलिए, तो अब हम और देखते हैं क्या है, तो हम सबसे पहले पढ़ेंगे क्या कैस chapter में वह आपको बता दे, तो हम socialism को समझेंगे socialism को समझेंगे और फिर हम पढ़ेंगे socialism in Europe, तो why Europe, Europe में ही क्यों पहले socialism आया, यह सारी चीज़े मैं आपको बताऊंगा, फिर हम पढ़ेंगे what we are going to study in this chapter, तो background for socialism, socialism के लिए background क्या था, how did it evolve, तो कैसे socialism जो एक ideology है वो, flourish होना स्टार्ट होती है पूरे यूरोप में, यूरोप के बाद में पूरे वर्ल्ड में, फिर और देखेंगे, who were its propounder, propounder मतलब कहा जाए कि कहां से निकलती है या फिर किसने इस idea को explain किया लोगों तक पहुचाया, तो यह अंकल की जो photo लेगी है, ठीक है, यह कह सकते हैं कि इन ideology जो एक capitalism ideology को counter करते हुए आ गई थी सामने, तो वो ideology के propounder, propounder नहीं कहेंगे, कि मतलब लेकिन उने ने काम बहुत ज़्यादा किया उस चीज़ पे, और इन ही से कहते हैं कि सारे branches निकले है, सभी का लोगों का सोचने का तरीका, followers, वो सब कुछ, इन्होंने बहुत ज़्या अगर देखते हैं कि the Russian revolution तो अब हम क्या करेंगे कि socialism ideology का Russia में जो revolution हुआ, Russia भी यूरोप में ही है, तो socialism यूरोप में पूरे यूरोप में फैली, लेकिन उससे Russia में revolution आया, तो हम relation समझेंगे what is the relation between two, मतलब Russia और socialism की वीच में क्या relation था, कैसे revolution आया, वो सारा सब कुछ आपको clear हो जाएगा, clear है, अभी देखो क्या है एक चीज, कुछ चीज़ने मैं यही पर बताते चलता हूँ आपको, कि what is socialism, socialism होता क्या है, तो simple से चीज़ है, एक simple सा सोचने का तरीका, कि एक ऐसी society की जो सोच रखते हैं लोग, कि ऐसी society कि जहां पर जितने भी resources हैं, जितने भी resources य आज का समय कैसा है, जिसके अंदर जितनी potential है, मतलब आज का समय की जो capitalist country है, capitalism ideology क्या बोलती है, कि जिसके पास जितनी potential है, आप के पास पैसा है, आपको पैसे से पैसा बनाते आता है, आपको अगर आपके पास knowledge है तो आप उस knowledge को multiply करो, आपको कोई नहीं रोखेगा, ठीक है कि ये capability पे ज़्यादा focus करते है capitalism और socialism क्या बोलता है socialism बोलता है equal distribution मतलब कि सारी चीजें सारी resources आपस में बटे होना चाहिए लोगों के पास ऐसा नहीं है कि जिसमें potential है वो आगे बढ़ता चले जाए जो पीछे रहे गा है उसे भी उठा के आगे लाया जाए तो यह socialism तो basic idea यही है कि capitalism क्या है potential पे ज्यादा focus करती है the one who has the potential have the rights to go far और socialism क्या बोलती है that we should move together यह सारी चीजें सुनने में socialism बड़ा अच्छा लग रहा है ठीक है लेकिन उसके पीछे बहुत सारी चीजें हम अभी दीरे दीरे पढ़ते जाएंगे जब पूरा चाप्टर तो आपको clear हो जाएगा socialism, ideology, socialism से जुड़ोगा सारे dimensions clear हो जाएगे फिर हम देखते हैं why Europe तो socialism जो वो यूरोप में ही क्यों फैला तो उसके पीछे कारण है जो मैं आपको next वीडियो में बताऊंगा ही बताऊंगा कि French Revolution, French Revolution से फिर क्या होता है चीजें बढ़ती चले आती है आपने French Revolution पढ़ा है ना इसे ध्यान रखिएगा बस French Revolution चैप्टर की जो यादे हैं उन्हें ताजा कर लो क्यों क्योंकि वो आपको काम देने वाली आगे तो आपको आगे मदद मिलेगी उस चैप्टर से अभी हम हम देखते हैं और क्या क्या पढ़ेंगे इस चैप्टर में तो Russian Revolution जिसे मने बता है कि 1905 का Revolution क्या था फिर तीसरी चीज पढ़ेंगे February Revolution क्या था तो देखो अब Revolution की एक चेन पढ़ते चलेंगे पूरी बैगराउंड समझेंगे 1905 का Revolution समझेंगे October Revolution February Revolution तो यह सारी चीज़ हम पढ़ते चलेंगे फिर उसके USSR क्या था वो सारा सब कुछ फिर USSR के जैसे जो लीडर्स हैं तो मैं आपको लीडर्स बता दिता हूं कि वाल्दमीर लेनिन जो थे तो वाल्दमीर लेनिन के अंडर में क्या होता है revolution पूरा आता है 1917 में वो मैं आपको समझाऊंगा फिर यह अंकल जो यह टुक ओवर करते हैं स्टैलिन ठीक है जोसफ स्टैलिन तो जोसफ स्टैलिन के अंडर में रशिया कैसा था स्टैलिन अंदी रशिया अंडर हम तो यह सारे of social change is going to be our next topic जिसमें हम सारी चीज़ें पढ़ेंगी कैसे चीज़ें बदली है ठीक है what is the age of social change समाजिक बदलाओ कैसे आया clear है इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से आउनलोड कर सकते हैं magnetbrains.com पर class 4th से class 12 तक सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics एक arranged format में अविलेबल हैं जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हूं डाउनलोड कर सकते हैं feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं next video में thank you thank you very much इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the age of social change पिछले वीडियो में मैंने आपको एक basic introduction बताया था कि इस chapter में हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं हमारी train यहां से start होने वाली है अब हम chapter को in depth एक background से पढ़ना से start करेंगे कि अच्छा पहले background था क्या कैसे चीजें हुई है ठीक है तो आपको वहां से क्या हो जाएगा एक background जब समझ में आ जाएगा तो आप उसकी हिसाब से कहानी को relate कर पाओगे अब background इतना पुराना है हमारा कि एक chapter पीछे चले गया है हम कहां चले गया एक chapter पीछे Russian revolution वाला chapter recall करो पहला चाप्ट Napoleon आजाता है Napoleon को आने के बाद में मतलब बहुत सारे बदलाव आते हैं लेकिन हमने एक basic idea क्या देखा था कि French Revolution ने चिंगारी देदी थी किस चीज को चंगारी दी थी एक बदलाओ को ठीक है यहां से बदलाओ आना चालू होगा तो recall the story of French Revolution French Revolution की story को ज़र आप recall करते हो after that you can connect the dots with socialism कैसे कि French Revolution के बाद में जो अगर करक्स देखेंगी French Revolution से ultimately मिला क्या आपको France में जो revolution हुआ था France में जो क्रांती आई उस क्रांती से आपको मिला क्या the ideas of liberty, equality and democratic rights these are the core ideas which we got from the French Revolution to mतलब France में revolution हुआ उस revolution के बाद में जो भी हुआ राजा हटे गए किसी राजा को फासी दे दी किसी की रानी को फासी दे दी Napoleon आ गई है इस सारी चीजें हुई है लेकिन इन सारी चीजों के अलावा क्या हुआ था इन सारी चीजों के अलावा जो basic मतलब बोलते है ना कि जो message क्या है moral of the story क्या थी मोरल of the story ये थी कि idea of liberty, equality and democratic rights ये idea society में आ गए ठीक है अब society में जब ये ideas आ गए तो ऐसा नहीं कि जाते हुए दिखेंगे आपको कि हाँ ये liberty का idea जा रहा है या फिर equality का idea जा रहा है ideas of liberty, equality, democratic rights मतलब क्या है कि ये values लोगों को पता चल गई थी ठीक है इस तरह के ideas लोगों ने अपने mindset में बिठा लिये थे अब इस तरह के ideas होंगे लोगों के पास में liberty वो liberty आजादी की बात करेंगे तो उसके चलते क्या होगा कि जहाँ पर ये चीज नहीं होंगी वहाँ पर उस चीज की demand की जाएगी जहाँ पर आजादी नहीं है अब लोगों को पता है आजादी का आपने का taste चक लिया है तो आप किस चीज की demand करोगे आजादी की demand करोगे ना वही चीज होती है तो लोग liberty equality democratic rights के idea को जानने लगे थे अब जब जानने लगे थे तो मांगने लगेंगे झासे आप बच्छपन में क्या demanding करते थे बच्छपन में आप cycle की demanding करते थे क्यों क्यों है जानते थे अब आज पता रहें कर रहें आप जानते हो उसाइटी इसको तो ही चीज यहां पर हुआ कि जो आइडिया से उन आइडियास से क्या उन आइडियास ने लोगों को कहिना कही उन आइडियास को अपनाने के लिए प्रीरिथ किया ठीके they motivated the society to adopt them तो उसके चलते क्या होता इस ideas of French revelation created a possibility of change in the society possibility of change का मतलब क्या समझना है यहां पर देखो यह जो ideas आए हैं यह ideas अगर society में implement होंगे तो अभी तक society में नहीं है ideas ठीक है जैसे अभी तक society में equality नहीं है अभी तक society में अभी तक मतलब उस time period की बात कर रहा हूं है कब French revelation के बाद में France में तो चीज़ें बदल गई France में चीज़ें बदलने के बाद में अब लेट 19th century France में तो चीज़ें बदल गई हैं लेकिन France में बदलने के साथ साथ पूरे योरोप में तो नहीं बदली हैं और France में भी वापिस restore कर लिया जाता है मोनार्की को तो उस sense में क्या है कि अभी लोग क्या चाह रहे हैं चेंज चाह रहे की जैसा France में बदलाव आया वैसा हमारे हैं भी बदलाव आजाए तो बहुत अच्छा होगा तो इन आइडियास से सीखते हुए इस आइडियास और French Revolution प्रेटेड आपॉसिबिलिटी ओफ चेंज इन दी सोसाइटी अगय सम्में चेंज इन दी सोसाइटी क्या चीज है अब जब इन आइडियास ने एक पॉसिबिलिटी क्रेट करी तो लोगो ने भी स्टार्ट कर दिया फिरस बार रिकवल करें रिखेंस बदलाओ ला सकते हैं अब जब बदलाओ lay सकते हैं असी बात करने लगे तो बदलाओ आयेगा कैसे ये एक सवाल है तो वो हम आगे पढ़ेंगी कि बदलाव आएगा कैसे लेकिन बदलाव कैसा आना चाहिए उस चीज़ पे भी अलग-अलग ओपीनियन्स थे मतलब कि देखो आपने बोला कि बदलाव आना चाहिए ठीक है बट ये आइडीया फूवड फी वेरीड वेरीड वट तो जो आइडिया था चेंज को लेकर कि हाँ कि लोग और जल्दी से जल्दी बदला वा जाए जल्दी से राजा को कली उतार दो उनके फ्रोन पे से राजा को फासिय को देदो सब्सक्राइड तरीके से रूल करने लगेंगे तो दोनों तरह के लोग थे, कुछ बहुत जल्दी चीज़ चाहते थे, कुछ बहुत ग्रेजुवल चीज़ चाहते थे, तो अलग-अलग तरह के opinions थे लोगों के So we can say that there were different political traditions, तो हम इन सारी चीजों से calculate क्या कर सकते हैं, इन सारी चीजों क्या सीख सकते हैं हम यह सीख सकते हैं कि वहाँ पर अलग-अलग political traditions थे, अलग-अलग political traditions मतलब क्या है, अलग-अलग political traditions यानि अलग-अलग सोच वाले लोग थे, अलग-अलग सोच किस सेंस में, मतलब लोगों की सोच अलग थी change को लेकर, कुछ लोग चाहते थे कि जल्दी आएं, तो जैसे change कैसे चाह रहे थे, आया समझ में, तो यही सारी चीज़ें यहाँ पर होती है, कि एक बार अगर हम देखें, heading को हमारी, the age of social change, तो मतलब समाज में बदलाव आएगा, आया, ठीक है, अब जो समाज में बदलाव आया, तो बदलाव कैसे आया, यहाँ पर एक बड़ा सवाल तो बदलाव आने के लिए French Revolution, मतलब एक fertile ground दिया, French Revolution के ideas ने, ideas तो आ गए, अब उन ideas के थूरू change आएगा, लेकिन जो change आना चाहिए, उसको लेकर idea लोगों के अलग अलग थे, कुछ liberals थे, कुछ radicals थे, कुछ conservatives थे, यह कौन है, यह आपको मैं next वीडियो में बताने वाला मैं आपको बताऊँगा कि liberals क्या है, मतलब exact definitions हम पढ़ेंगे कि liberals क्या है, radicals क्या है, conservatives क्या है, क्यों, क्योंकि यह direct question लेके आते हैं, explain करने को जाएगा, explain the ideology of liberals, explain the ideology of conservatives, explain the ideology of radicals, तो आपको वहाँ पर लिखते बन जाएगा, compare करने को आएगा, तो भी लिख दोगे आप, I am sure, तो हम देखते हैं कि इस तरह से जो भी ground create हुआ था, जो भी समय हो रहा, मतलब जो भी उस time period में जो भी changes आ रहे थे, ठीक है, जो age of social change थी, तो the different political traditions played a very important role in influencing change in the history of Europe and world, how, अब देखो क्या है, तो यह जो ideas थे, जो calculate किया जा रहे थे, तो यह ideas ने क्या कि एक बहुत important role play किया, एक important ground convert कर दिया, किस चीज के उपर, किस चीज के उपर, कि जो भी होना है, यह जो ideas है, यह ideas क्या करेंगे, कल को जा कि आपकी society को shape करेंगे, society को किसे shape करेंगे, तो वही हम सब कुछ पढ़ने वाले हैं, जैसे हम पढ़ेंगे ना, हमाई chapter क्या socialism in Europe, तो हम देखेंगे कि किस जब यह ideas evolve होते हैं, तो Europe में क्या बदलावाता है, Russia में जो बदलावाता तो कैसे आता है, तो आपको यह धियान रखना है, अभी मतलब पूरा crux क्या धियान रखना है, कि जब change की डिमांड की गई, तो वह ideas अलग-अलग ideas थे, इन्होंने ही क्या किया, इन्होंने ही society को change क है, यह सारा सब कुछ हम आगे आले वीडियो से continue करेंगे, तो next वीडियो में हमारे topics क्या होने वाले हैं, liberals, radicals और conservatives को हम explain करेंगे, clear है, इस chapter के notes, आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं, magnetbrains.com पर class 4th से class 12 तक, सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics, एक arranged format में available हैं, जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हों, download कर सकते हैं, feel free to visit our official website magnetbrains.com, मिलते हैं next video में, thank you, thank you very much, hello everybody, this is दिग्रास सिंह राजपूद, welcome to magnetbrains, इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे, liberals, radicals and conservatives के बारे में, पिछ किसी की सोच ऐसी है कि change जो है, वो क्या आना ची, gradually आना ची, तो उन लोगों को conservatives बोलने लगे, तो उसी तरह से हम समझेंगे कि सोच के basis पर, ideas के basis पर, कौन से लोगों को क्या कहा गाया, कुछ लोग के कुछ ideas थे, उनने liberals कहा गाया, कुछ को radicals कहा गाया, कुछ को conservatives कहा गाया अब इनके ideas क्या थे, वो हम specifically पढ़ते चलेंगे, कि liberals के क्या ideas थे, liberals कौन थे, ठीक है, radicals के क्या ideas थे, radicals कौन थे, conservatives के क्या ideas थे, conservatives कौन थे, अब इन सभी क्या ideas, हमें एक idea लेना इन ideas से, और idea idea करते हुए, पूरा idea समझ में आ जाएगा, clear है, तो basically what I mean to say, कि हम इनके ideological background को ब पढ़ने वाले हैं, अब देखो क्या है, liberals, तो liberals कौन थे, liberal society का वो section था, जो change चाहता था, liberals wanted a change in the society, मतलब society के वो सारे लोग जो बदलाओ की चाहा रखते थे, जो चाहते थे कि यहाँ चीज़ें बदले, change हो, अब देखो, तो यह कैसे change चाहते थे, यह भी तो एक सवाल है पढ़ना change कैसा चाहते थे, तो यह change चाहते थे, जैसे equality among religion, ठीक है, जितने भी धर्म है, society में, उस समय योरोप में अलग-अलग religion थे, अलग-अलग sect थे, अलग-अलग panth थे, धर्म के, तो उन सारे religious sect में क्या होना चाहिए, उन सारे religious sect में equality होना चाहिए, जो nations है, जो government है, nations should tolerate all religions, सभी religions को tolerate करना चाहिए, तो अब जैसे आपने सुना होगा अधिकतरी शब्द की, he or she belongs to a liberal family, तो हम जब liberal बोलते हैं, मतलब क्या है कि खुली सोच का जो इनसान हो थोड़ा सा, तो वही चीज़ यहाँ पे है क्या, कि liberals जो थे, liberal society में change चाहते थे, वो साहते थे, कि सा कि सोच थी, अब देखो क्या है, question यही आएगा, explain the ideological background of liberals, या फिर what do you understand by liberals, explain what does liberalism, नहीं, liberalism यहाँ पे नहीं आएगा, liberalism आगे पडेंगे, ठीक है, तो what are the set of ideas which liberals possess, ठीक है, तो liberals जो अपने ideas लेके चलते हैं, वो ideas क्या होते हैं, इस तरह से direct question आता है, तो आपको इस सारी च करके जो हम discuss कर रहे है, clear, अब देखो क्या है, और आगया समझ में equality of religion, मतलब nation should tolerate all religion, एक point तो यह हो गया, दूसरा, they oppose the uncontrolled power of dynastic ruler, dynastic ruler क्या होता है, अब देखो, dynastic ruler मतलब एक राजा है, वो राजा rule करता है, चीजों के उपर, मतलब वो आज rule कर रहा है, कल उसके बच्च राजा बनने का, मतलब सबके पास में power आना चाहिए, तो sense में the oppose the uncontrolled power of dynastic ruler, create, चलो, अब देखो आगे क्या है, liberals believed that individuals, individuals rights should be protected against government, ठीक है, एक S ज़्यादा लगगा है, individuals, apostrophe S वाला है, मतलब, तो liberals ने क्या सोचा, liberals ने ये सोचा, कि individuals के जो rights होते हैं, individuals के जो rights मतलब क्या है, कि यसे आप एक society में जी रहे हो, आपके अपने एक अधिकार है, मेरे अपने एक अधिकार है, सभी को अधिकार मिले हुए हैं, इस society में, जैसे हमने civics में पढ़ा था, constitution के हिसाब से, तो liberals के यही मानना था, कि liberals believed that the individuals rights should be protected against government, मतलब, government के against में protection देना होगा individuals को, क्यों, क्यों कि उस समय पर जो government हुआ करती थी, किसकी होती थी, dynastic rulers होगे रहा होते थे, तो यह rulers अपनी इक्षा के हिसाब से लोगों को परिशान कर दिया करते थे, तो उन्होंने यही बोला, क्या, कि यह जो individuals है, इन individuals को protection मिलना चाहिए, किसकी सोच है, यह liberals की सोच है, हम वो ही पढ़ चीज है, liberals ने किस चीज की argument करी, उन्होंने बोला कि एक ऐसा समय था, कि जहां पर heredatory system चला आ रहा था, राजा का बीटा राजा, फिर वो system चलता आ रहा था, तो उन्होंने बोला कि यहां पर representative elected parliamentary government होना चीए, मतलब कोई भी राजा नहीं बन जाए, ठीक, हो सकता है, आज हमें capability कल, जो उसका बच्चा पैदा होने वाला है, वो incapable हो राज जी करने के लायक ना हो, ठीक है, तो उस sense में क्या हो, उस sense में इन्होंने बोला कि they argued for a representative elected parliamentary government, एक ऐसी parliamentary government बनना चीए, कि जिसमें लोग चुने अपने नेता को, ठीक है, तो अब देखो, democracy वाली बात कर रहे ह यह, लेकिन यह democrats नहीं थे, वो आगे मैं समझाओंगा क्यों, तो इन्होंने किस चीज़ के लिए आर्ग्यू करा, representative elected parliamentary government, आगे ने समझ में शब्द से, फिर देखते हैं, they supported judiciary which must be well trained and independent, independent judiciary की बात करते हैं, तो अब हम देखे हैं कि उस समय पे इतना जादा broad view रखना की, सब क सुच क्या होना चाहिए, equality की basis पे होना चाहिए, judiciary होना चाहिए, representative elected parliament होना चाहिए, यह liberals की सोच दर्शाती है, आगे समझ में, this was the ideological backgrounds of liberals, तो वो हर वो इनसान जो इस तरह की सोच रखता था, वो किस category में, किस bracket में चले गया, liberals वाले bracket में चले गया, अब एक चीज है, कि liberals को आप Democrats नहीं बोल सकते हो, क्यों, क्योंकि liberals की सोच इतनी खुली थी, लेकिन उसके बावजूद भी वो Democrats नहीं कहला है, Democrats मतलब क्या है, Democrats मतलब जो voting equality of voting right में विश्वास करता हो, तो however, they were not Democrats, because they did not believed in universal adult franchisee, and wanted only men with property should have right to vote, मतलब कि यह लोग क्या चाहते थे liberals, यह सारी चीज़ विश्वास नहीं रखते हैं, ऐसा नहीं कि सब को voting right देदो, वो क्या बोलता है थे कि जिन men के पास में, women में नहीं ठीक है, जिन men के पास में क्या है, property है, जिन men के पास में पैसा है, सिर्फ उन्हें ही voting right मिलना चाहिए, women को voting right नहीं मिलेगा, गरीब जो men है, उसे भी voting right नह इस ही मिलेगा तो इस सेंस में कि Democrats नहीं थे लेकिन डियमोक्राइस नहीं थे अब देखो आपको चाहते थे, but they wanted a government which must be based on majority, ठीक है, अब liberals क्या चाहते थे, liberals यह चाहते थे, government बने, लेकिन government कैसे बनना चाहिए, स्रिफ जो प्रॉपर्टीट में है, ठीक है, जिन लोगों के पास पैसा हा, वही लोग क्या करें, वही लोग वोट करें, वही लोग गवर्मेंट डिसाइड करें, लेकिन यह ऐसा नहीं चाहते थे, change यह भी चाहते थे, radicals भी, लेकिन यह radicals चाहते थे, they wanted a government which must be based on majority, majority के basis पे based होना चाह यह, तो women suffragate movement को support किया था, किसने, radicals ने, आया समझ में, तो आपको में एक और चीज़ क्लियर कर देता हूं, तो जो liberals थे ना, वो upper middle class के लोग थे, और radicals जो थे, तो वो lower strata के लोग थे, तो उस sense में क्या है कि वो equality को जादा promote करते थे, clear है, तो यह यहां पर क्या होता है, यह women suffragate movement को support करते थे, अब इस sense में हम क्या बोल सकते है कि radicals जो थे, they were more democrats as compared to liberals, liberals democrats नहीं थे, क्योंकि वो voting right नहीं देना चाते थे, किसको voting right नहीं देना चाते थे, non-property men को, लेकिन यहां पर यह क्या बोलते है, voting right दो, सब को दो, majority की basis पर government बनाओ, ठीक है, तो वो हो गय radicals के दो points आया समझ में, फिर और क्या है, फिर और आगे देखते हैं चीजे हम, तो they opposed the privileges of great landlords and wealthy factory owners, अब एक और चीज इन्हों ने बोली radicals ने, अब एक और radicals जो थे, ज़्यादा socialist थे, socialism में आपको समझाया है, पिछले वीडियो में, socialism में आपको समझाया थे, कैसी ideology, जो क् आपीना कहीं, radicals उस चीज से मिलते जुलते हैं, they opposed the privileges of great landlords, great landlords मतलब क्या होता है, कि एक जमींदार है, उस जमींदार के पास बहुत सारी जमीन है, अब उस बहुत सारी जमीन के चलते क्या है, वो, मतलब एक आदमी जिसके पास इतनी जमीन, इतना पैसा है, और दूसके पास में बहुत जादा property होती थी, उस चीज को उना पोस किया, and wealthy factory owners, factory owners को भी बहुत जादा पोस किया, क्यों किया, तो क्यों करने के पीछे, car and simple से क्या है, because they disliked concentration of property in a few hands, ठीक है, hands रहेगा है हमारा, तो हम अपने हातों से लिख देते हैं, hands, तो क्या होता है, because they disliked concentration of property in few hands, ठीक है, कुछ ही लोग रहते हैं, अगर अगर इस तरह से चलता रहेगा, तो great landlords जो रहेंगे, तो वो एक दो ही रहेंगे, जैसा हमारी country में अंबानी बहुत सारे थुनी ना हो सकते है, कुछ ही रहेंगे, अंबानी, कुछ क्या एक ही है, तो उस sense में क्या है, उस sense में पोस किया, great landlords और जो factory owners थे, उन लोगों का पोस किया, क्यों, क्योंकि they dislike the concentration of property in few hands, मतलब कुछ लोगों के हाथ में पूरी की पूरी संपत्य आ जाए देश की, तो वो गलत है, क्यों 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 उसके चलते problem है, उसके चलते disparity create होती है, ठीक है, because this was creating disparity in the society, उंच नीच आगे पीछी के लोग, मतलब एक तरह से कह सकते हैं कि कुछ लोग बहुत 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 निकल गए, कुछ लोग बहुत नीचे रह गए, तो disparity create करती है property अगर कुछी लोगों के हाथ में रहे तो, आया समझ में, फिर देखो का है, therefore they wanted a radical change, और इसी mindset के साथ में, इसी ideology के और liberals चाहते थे, अब आपको आगे के idea clear हो जाएंगे, कि liberals और radicals बदलाओ चाहते थे, जो अगला group होगा, वो क्या चाहेगा, बदलाओ नहीं चाहेगा, इसलिए वो अगला group बन गया एक, तो अब जो हमाया last बचा है, वो है conservatives, I hope ये clear होगा आपको, तीक है, अब conservatives को हम इसलिए lower strata के लोग थे, अब conservatives कौन थे, तो conservatives थे group of ruling class and person in power, जो ruling class थी, ruling class मतलब क्या है, राजा महराजा ये सारे लोग होगे, जो aristocrates थे, उसके अब person in power जिनके पास में power थी, अब देखो, change अगर लाया जाएगा, तो इन लोगों को हटा दिया जाएगा, उनकी position से, अब जब इन लोगों को इनकी position से हटा दिया जाएगा, तो क्या ये खुश होंगे, नहीं होंगे, तो इसलिए ये change चाहेंगे ही नहीं, क्योंकि इनकी position जा रही है, भाईया देखो, आप अगर आज power में, आप position में हो, और हम बोलते change लाते हैं, तो हम तो चाहेंगे change आएगे, क्योंकि हमारी possibility पावर में आने की, लेकिन आप चाहोगे क्या, आप नहीं चाहोगे क्योंकि आपको तो हटना पड़ेगा, तो वही चीज यहाँ पे हुई है, कि देवर्दी group of ruling class and person in power who initially opposed the change, उनने गोल दिया, नहीं नहीं कोई change मेंज नहीं है, change तो हम देंगे ही नहीं, क हम नहीं change आने देंगे, हम नहीं आने देंगे, इस तरह से यह नकार्त गए चीजों को, फिर क्या होता है, फिर यह होता है, but after French revolution, they were ready for the change, अब French revolution के बाद में यह तयार हो गए, अब आप सोच रहे होंगे कि French revolution के बाद ऐसा क्या हो गए, कि तयार हो गए change के लिए, तो French revolution के बाद में चीजें बदली हैं, कैसे बदली हैं, देखो, क्या होता है, वही मेन आपको जो starting में example दिया था, जब तक आपके पास idea नहीं होता है, आप demand नहीं करते हो चीजों की, जब तक आपको पता नहीं रहेगा कि iPhone है market में, तो आप iPhone की क्यों demand करोगे, जब आपको पता च nature of society, तो change की तो हमेंशे demand होती रहती थी, और शुरुवात में conservatives change को ऐसी हलके में लेते थे, कि नहीं हम बदलावाने नहीं देंगे, लेकिन French Revolution के बाद में जो मैंने आपको starting में बता है, कि जब ideas आ गए हैं, तो ideas के आने से क्या हुआ, ideas के आने से अब जो है, अब लोगों क conservatives को भी समझ में आ गया कि अब जादा समय तक, लंबे समय तक हम क्या है, change को रोख नहीं सकता है, क्योंकि French Revolution ने क्या कर दिया था, एक spark दे दिया था, एक चिंगारी दे थी थी बदलाव के लिए, बताया था starting में, तो सब सारी चीज़े starting में ही बता दिया, बस relate करते चलना, तो, but after French Revolution, they were ready for the change, क्योंकि French Revolution provided the spark for change, ठीक है, because they understood that the change was inevitable, अब conservatives को समझ में आ गया कि अब जादा लंबे समय तक वो रोख नहीं पाएंगे, change is inevitable, आप change को लंबे समय तक नहीं रोख सकते हो, change तो एक दिन आना है और वो आ के रहेगा, ठीक है, यह हो गया, यही हमने देखा कहां पे देखा था, French Revolution वाला जब चैप्टर पढ़ा था, तो मोनार्क को समझ में आ गया था, कि लोई 16 को, कि एक ना एक दिन तो अभी है, मुझे मेरी कुर्सी से उठा के fake देंगे, और वो ही हुआ, ठीक, तो, they believed that the past, अब देखो यह चेंज के लिए रेडी हो गए, कब यह होते है, French Revolution के बाद में, they were ready for the change, क्यों, because they understood that the change was inevitable, ठीक है, अब जिनोंने बोल दिया कि है, हम change के लिए तयार है, लेकिन change के लिए तयार है, आपको एक चीज का ध्यान रखना होगा, बस, क्या, but they believed that their past, ठीक है, that their past, but their past had to be respected and change had to be brought about through a slow process, उन्होंने यह बोला, कि रही inevitable है, तो आए गही वो तो change society में, लेकिन जब change आएगा society में, तो change के आना चाहिए, धीरे आना चाहिए, धीरे आना चाहिए, through a slow process और उसके साथ में, उनके past की respect की जाना चाहिए, जैसे ऐसे लोगों को consider करना चाहिए, कि हाँ एक समय में राजा हुआ करते थे, ऐसा न expected and change had to be brought about through a slow process, आगया समझ में slow process मतलब ऐसे नहीं कि रातो रात आप मुझसे बोल दो कि अब महल खाली करो, तो धीरे धीरे change आए, clear, society में जो भी change आएगा, conservatives को हटाया जाएगा, democracy को लाया जाएगा, तो वो धीरे धीरे लाईए, और उसी के साथ में, please do respect our past, हमारे past की थ पर देखू, question आएगा आपको, liberals पर आएगा, radicals पर आएगा, conservatives पर आएगा, बन जाना चाहिए, question, दीगे, answer में काफी अच्छी तरीके से लिख सकते हो, आप हमने comprehensively तीनो, मतलब कह सकते है, तीनो group of population को discuss कर लिया, कि liberals कौन थे, radicals कौन थे, conservatives कौन थे, अब आपको answer बनना clear है, so all this differing idea played a very important role in the world politics, और अब जब ये idea, इस ideological base पे अलग-अलग groups बन गए, तो इन अलग-अलग groups ने बहुत important role play करा, किस चीज में, world politics में, influence करा कही न कहीं world politics को, कैसे किया, क्या किया, वो सारा सब को जब हम आगे पढ़ेंगे, clear है, इस chapter के notes, आप हमारी official website magnetbrains.com पर जा sub topics, एक arranged format में available हैं, जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हों, download कर सकते हैं, feel free to visit our official website magnetbrains.com, मिलते हैं next video में, thank you, thank you very much, hello everybody, this is दिग्रास सिंह राजपूत, welcome to magnetbrains, इस video में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस video में हम पढ़ेंगे industrial society and social change, पिछले video तक हम लोग conservatives, एक दम crystal clear तरह से हमने आपको explain किया है, I hope आपको explanation clear समझ में आ गया है, अब देखो क्या है, वो तो हमने society का ideological base देख लिया है, कि ideologically society कैसी थी वहाँ पे, clear है, अब हम society को देखते हैं, किस terms में कि वहाँ पे क्या changes आ रहे थे, ठीक है, तो जैसे industrial society बन रही थी, क्या थी व root बताता हूँ एक, यह bus route ऐसा है, कि आपको ऐसे चलना है, इस तरह से, ठीक है, यह यह अपना bus route है, और यह यहाँ पे एक अलग route निकलाया, तो आपको ऐसे समझना है चीजों को clear, I hope आप rate कर पाएंगे, कि हम यहाँ से चालू करेंगे हमारी कहानी, और इस तरह से home के पू पारे 19th century की बात, कि 19th century में क्या हो रहा था, society was changing, कैसे, हाओ, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा था, कि social economic changes बहुत सारे observe किये गए, बहुत सारे सामाजिक रूप से, बहुत सारे आर्थिक रूप से, social मतलब society के level पे, economic मतलब economic level पे, तो society के level पे और economic level पे changes आ रहे थे, at societal level and at economic level, कैसे हैं, तो यह था, कि new cities with industries and industrial regions, expanding railways, etc, तो अभी क्या हो रहा था, कि हमने देखा कि 19th century में यूरोप में industrialization आ रहा था, industrialization आ रहा था, मतलब क्या हो रहा है, कि नहीं नहीं cities develop हो रही थी, cities में क्या हो रहा था, कि एक region में specific industry ही, industry develop हो रही है, अब industries develop होगे, तो industries स products develop होगे, products develop होगे, तो वो भिकेंगे market में, वो market में भिकेंगे पैसा आएगा, तो इस sense में क्या देख रहे थे कि society में बदलाव आ रहा था, बदलाव क्यों आ रहा था, क्योंकि industries आ चुकी थी, industrialization से बदलाव आया, ठीक है, railways आ गही थी, तो railways के चलते क्या है, transportation तेज हो इस तरह से क्या है कि societal level पर, economic level पर change आ रहा था, अब देखो क्या है, change आ रहा था, और पूरे change का कारण क्या था, industrial revolution, या फिर कह सकते हैं कि इन पूरे change से industrial revolution देखने को मिला, दोनो, need भी वही है, cause भी वही है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि industrial revolution आया, अब यह जो industrial revolution आया, त उससे क्या हुआ, उससे यह हुआ, कि however, this brought many problems with it, industrial revolution के दो sides है, industrial revolution is a coin having two sides, कैसे, कि एक level पर आप देख रहे हो, बहुत सारी industries बढ़ गई, यह, पैसा आ गया, बहुत अच्छा है, ठीक है, दूसरा side क्या था, दूसरा side यह था, कि इसके सान्दे बहुत सारी problems थी, industrial revolution के तो, industrial revolution के चलते, अब जो workers थे, जो society का lower strata था, they were required to work for long hours, ठीक है, मतलब लंबे समय तक 10 गंटे, 12 गंटे, 15 गंटे काम करवा रहे हैं, 10 गंटे तो फिर भी कम है उस context में, ठीक है, 15, 15, 16, 16 गंटे काम करना पढ़ा था, ठीक है, long working hours, poor wages, poor wages मतलब क्या है कि, पैसे बहुत कम मिलते थे, काम ज़्यादा करवा रहे हैं, पैसे कम मिलते थे, long working hours, poor wages, unemployment ज़्यादा था, unemployment ज़्यादा कैसे था, तो, वहाँ पे लोग unemployed घूम रहे थे, क्यों, क्योंकि, जब तक काम रहता था, industries में, तब तक रखते थे, फिर उनको भगा दिया जाता था, आज की तरह, महा वस्ताज नहीं होती थी, तो, इन सारी चीजों के चलते क्या हैं, इन सारी चीजों के चलते, लोगों को problems face करना पड़ रही थी, clear है, तो, यही, मतलब इसी context में हमने लिखा कि, industrial revolution आया तो सही, however, it brought, however, this brought many problems with it, our problems क्या थी, तो, long working hours, poor wages, unemployment, housing and sanitation problem, अब देखो का है, therefore, liberals and radicals wanted a change, तो, यह जो change, change, चिलाते हा रहे हैं, starting से, तो, change ऐसे ही नहीं चाह रहे थे, change इसलिए चाह रहे थे, क्यों, क्योंकि जो राजा है, जो ruling class है, जो लोग power में है, हमने पढ़ा था ना, conservative वाली slide में क्या पढ़ा था, हमने, हमने देखा था, कि वो सारे लोग, जो ruling class के, people of ruling class and those who are in power, they were considered as conservatives, तो, conservatives को कोई दिक्कत नहीं है, उनके पास तो, उल्टा पैसा था, उनने इंडस्ट्री लगा थी, और workers को काम करवा रहे है, तो, liberals और radicals, चेंज इसलिए चाहते थे, कि स्थिती बहुत बुरी थी, एक समय पर हम देख रहे हैं, कि कुछ लोग तो, बहु कर रहे थे, तो, वाई अगर बात कर रहे थे, तो, कारण भी समझाता हो कि क्यों बात कर रहे थे, ऐसा बोला तर अपनी गाड़ी यहां से यूँ टर्न ले लेगी, तो, क्यों society में बदलाव की बात कर रहे थे, वो, because they were often property owners and employers, कौन, देखो, ये लोग, अब मैंने आपको क्याजा, liberals जो थे, तो, liberals भी upper middle class में आते थे, तो, liberals, कुछ radicals के पास, इनके पास पैसा था, तो, इन लोगों के पास भी property थी, मतलब, कुछ लोग काम भी करते थे, factories में, तो, जो, factories में काम करते थे, वो, तो, change चाहेंगी, चाहेंगे, workers, जो थे, तो, किस से उमीद रखें थे, उसके साथ में, factory owners भी थे, कौन लोग, liberals और radicals, इनके अपनी factories भी थी, तो, because, they were, they were often property owners and employers, ये लोगों को employment देते थे, और इनका ये मानना था, कि अगर, ये working condition नहीं सुद्रेगी, housing और sanitation problem नहीं सुद्रेगी, working आर ज्यादा लंबे रहेंगे, तो, उसके चलते क्या हो अगर ये सारी changes आते हैं, सारे बदलाव आ जाते हैं, ठीक है, industries को अच्छी तरह से operate करने दिया जाता है, जो conservatives है, टेक्स कम लेते हैं, ये सारी सोच थी, तो, उसके चलते क्या होगा, कि educated or healthy population हमें मिल पाएगी, अब देखो, आदमी 16 गंटे काम करेगा, तो, उसके पास पं profit मिल सकें, फायदा उन्होंने अपना देख लिया था, कि हमें ज्यादा profit मिलेगा, तो, उस sense में क्या है, liberals radicals change चाहते थे, वो बात भी है कि conditions बहुत खराब थी, दया भी आई होगी, दूसरी चीज़ उन्होंने अपना profit को और ensure करने के लिए change की बात की, लेकिन, but they had a problem of old aristocracy and conservative regime established in Europe after 1815, अब देखो, यहाँ पर 1815 आ गया, इसको अभी मत देखो, अभी समझाता हूँ मैं, अभी पहले ये समझो, क्या है, कि liberals radicals change चाहते थे, वो खुद factory owners थे, आप सोच रहोंगे, तो, खुद क्यों नहीं लिए change, ले आते, बेशक ले आते, लेकिन, उनको किसके अ old aristocracy, जो conservative regime चला रहा, राजा महराजा का, उनके अंडर में रिखे अपनी industries चलाना है, तो, मुश्किल हो रहा था, क्यों, क्यों कि राजा महराजा उनको उनके हसाब से काम करने नहीं देते थे, तो, liberal radicals, रेडिकल, से लिए change चाहते थे, कि ये old aristocracy जो आई है, कब आई है, after 1815, after 1815 क्या है, ये मैं आपको समझाता हूँ, और क्यों, after 1815 बोला जा रहा है कि conservative regime वापस से आ गया, ठीक है, वो आपको समझाता हूँ, पहले आप मुझे बताओ, ठीक है, मुझे कैसे बताओगे, आप आपके मन में बता देना, कि यहां तक चीज़ें clear होगे आपको, कि society बदल रही थी, society बदल रही थी, कैसे बदल रही थी, तो वो भी मैं आपको समझाया, फिर उसके बाद में, एक positive side जरूर था, कि economic development हो रहा है, लेकिन एक negative side भी था, कि बहुत जादा परिशानी थी, अब बहुत जादा जो परिशानी थी, तो इन परिशानी हों कि अगेंस इस चीज़ को, तो conservative regimes established, conservative regimes established after 1815, 1815 के बाद में बहुत सारे conservative regimes, मतलब राजा महरा जाओ को फिर से established किया गया, फिर से उन्हें power दे दी गई, क्यों? आपको अगर ध्यान हो, French Revolution हमने पढ़ा था, 1804 से 1815 तक किसने rule करा? नेपोलियन बोनापाट, नेपोलियन बोनापाट ने अब राजाओने कबजा करा है, तो फिर कौन सी class rule पर आ गई है, कौन सी class rule पर आ गई है, conservatives की, हमने देखा, 1789 में French Revolution होता है, तो तब conservatives को उठा के फैक दिया गया था, फिर democracy आ गई थी, directory ने rule किया, सारी चीज़ें होते चले गई उस time period में, तो हम फ्रांस के perspective से पढ़ रह करो आप, तो तब सारी चीज़ें ऐसे चल रही थी सब कुछ, लेकिन 1815 तक, 1815 में फिर dictatorship आ गई, 1815 तक, फिर dictatorship के बाद में, जैसी मोनार्क को हटा आए गया, कौन था मोनार्क, मतलब dictator कौन था उसमें पर, dictator था, नेपोलियन मोनापार्ट, तो connect with the fall of नेपोलियन मोनापार् तो वो वापिस से restore हो गई, सारे राजा फिर से पावर में आ गए, अब जब राजा पावर में आ गए, तो radicals, conservatives अपने हिसाब से चीज़ें, radicals और liberals अपने हिसाब से चीज़ें नहीं कर पा रहे थे, आया समझ में connect कर पायो ना कहानी, तो उस sense में बोला गया था, जो हमने पिछली स्लाइड में देखा था ये, क्या, कि बट दे हैड़ प्रॉबलम ऑफ ओल्ड अरिस्टोक्रेशी और कंजर्वेटी रिजीम, इस्टैबलिज इन यूरोप आफ्टर 1815, तो जो ओल्ड अरिस्टोक्रेशी और कंजर्वेटी रिजीम 1815 के बाद में आई थी, तो क्य मोनार्क्स आ गए 1815 के बाद में, तो इनके अगेंस्ट में, देखो हमेशा ऐसा चलता है, कालमार्क्स की एक आइडिलोजी है, एक थीसिज होता है, एक एक एंटी थीसिज होता है, और एक सिंथिस होता है, तो मतलब यहां पर क्या हुआ, यहां पर हमने देखा कि सारी थी, ठीक है, Revolutionaries मतलब यहां बदलाव चाहते हैं, चौथा गुर्प समझाता हूं नहीं आपको, नहीं, पांच्वा गुरूप होगा यह, liberals समझ glowing, हमने radicals समंझ लिया, conservative समझ لم prends, paraletic समझ लिया, revolutionary मतलब का दे कि जो लोग change चाहते हं, चेंज चाहते हैं, फटा-फट चाहते हैं तो रेडिकल्स और लिबरल्स जो थे तो वही लोग रेवलिशनरी भी कहला है अब उन लोगों ने बात करी क्या कि हम तो बदलाव लाएंगे कैसा बदलाव लाएंगे कि यह जो एक्जिस्टिंग मोनार्की हैं अभी जो इस्टैबलिश की गई है इन्हें चाहिए अब लोगों में अचाहिए अब जो नेशन बन रहे हैं तो वह भी क्या करें लोगों को तो नहीं हो पा रहा था तो इसीमले को बात करी कि मोनारगी को ओवर्थो करना है एक्जांपल गिवन में अगर हम देखें तो एक nationalist जो थे इस तरह के revolutionary nationalists जो थे वो थे इतालियन नैशनलिस्ट गुजीिपी मजीनी टेख गुजीपी मजीनी है इतालियन हमें बदलाव चाहिए ठीक है बदलाव की बात करते थे इनके जो आइडियास थे इन आइडियास को व्ल्ड वाइट पढ़ा जाता था इंडिया में भी पढ़ा जाता था तो यही सारा सब कुछ हमने पढ़ा किसमें इंडस्ट्रियल सोसाइटी और सोशल चींज में अब आपको कंसेट क्लियर होगा एक बार कहानी फिर से देखते हैं कि कैसे इंडस्ट्रियल सोसाइटी बनी इंडस्ट्रियल आइजीशन हुआ उससे क्या समाज में चेंज आये कि उसका नेगेटिव साइडिया था कि प्रॉब्लम्स क्रेट होने लगी उन प्रॉब्लम्स के लेकिन उन्हें कौन रोक रहा था जो कंसरावेटिव रिजीम से इस्ट्विटियु और आदे कं। अब हम देखेंगे कि यह बैगराउंड है आइडिलॉजिकल बैगराउंड बता दिये हैं मैंने आपको और मैंने आपको political मतलब कह सकते हैं background या फिक कह सकते हैं कि society में politics किस तरह से चल रही थी वो भी बता दिया अग इन पूरी कहानी में socialism, ideology कहां से घुश जाती है तो वही सारा सब कुछ हम आप next video में पढ़ने वाले हैं इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं magnetbrains.com पर class 4th से class 12th तक सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics एक arranged format में available हैं जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और download कर सकते हैं feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलता है next video में, thank you, thank you very much इस video में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस video में हम पढ़ेंगे the coming of socialism in Europe, आखिरकार socialism पे आ गए ठीक है, आप भी यही सोचरोंगे कि chapter स्टार्ट करा है socialism in Europe, और पता नहीं क्या-क्या पढ़वारे है radicals, liberals, conservatives और फिर उसके बाद में change आ गया, यह आ गया यह सारी चीज़ें बढ़ रहे थे हम, तो अब हम आते हैं socialism पे, देखो क्या होता है, कि सबसे पहले the idea of socialism अगर आपसे पूछा जाए, ध्यान है, recall करो जो रहा हमने starting में बताया था आपको, socialism idea क्या बोलता है, कि society जो है, उसे क्या रहना चाहिए, equality की इस चीज़ें पे सारे resources को आपस में बाट लेना चाहिए, private property जो है, वो नहीं होना चाहिए, यह सारी चीज़ें, तो यह जो idea है, इसके पीछे background क्या रहा होगा, वो मैं आपको समझाता हूँ पहले, कि by the mid 19th century, the idea of socialism attracted widespread attention and those and those who followed this idea came to be known as socialist, देखो, mid 19th century तक क्या होने लगा, कि यह चो socialism का idea था, इसने बहुत सारे लोगों को अपने tours attract कर लिया, इस idea ने, socialism का idea ने, क्यों, देखो क्या होता, जिस चीज़ से आप परिशान रहते हो, ठीक है, अगर उसका समाधान दे रहा है, तो आप उसकी तरफ जरूर जाओगे, जैसे आप अगर आप बिमार हो, कोई दबाई दे रहा तो आप दबाई लोगे, वही चीज़ यहां पर हुई है, हमने देखा था, इंडस्टिरल रेवलिशन का, हाउजिंग प्रॉब्लम थी, हाउजिंग सेंटिशन प्रॉब्लम, लोग विज़ेस, लोग वर्किंग आर्स, तो इन सारी चीज़ों से लोग परेशान थे, अब जहां पर ऐसी बात की जारी, इक्वैलिटी की बात की जाए, कि कोई पीछे नहीं रहेगा, सब कोई एक्वैल रिसोर्से मिल जाएंगे, तो जब कोई ऐसी बात करेगा, तो दिखती बात है कि वो वर्कर्स उसके टॉर्ट्स क्या होंगे, अट्रैक्ट होंगे, ठीके, तो वही चीज़ यहां पर होती है कि by the mid 19th century idea of socialism, यह जो socialism का idea था, जो बोल रहा था कि यहां equality होगी लोगों के बीच में, resources को आपस में बाट लिया जाना चाहिए, private property नहीं होगी, यह वो सारी चीज़ें, तो इस idea ने बहुत सारे लोगों का attention attract किया, वर्कर्स का खास करके, जो poor strata था, उस strata का attention अपनी कि नहीं सोचलिसम बोल देते, कहीं सोचलिस्ट बोल देते, तो кन्फ्यूस नहीं होना है, बाकि इसमें difference होता है, difference होता है, constitution के perspective से आप देखोगे न तो difference होता है, लेकिन अभी हमें उस debate में नहीं घुसना है, अभी हमें chapter history के perspective से पढ़ना है, तो सोचलिसम का idea को follow करने वा प्राइवेट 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 प्राइ उनका यह मानना थे कि society में जितनी भी problems देख रहे हैं, society जितनी भी problems face कर रही है, तो सारी problems का कारण क्या है पता है, उनके according, उनके according मतलब socialist के according, society में जितनी भी चीज़े हो रही है, सारी समस्याओं का, कारण सारी समस्याओं की roots क्या है, रूट्स है private property, कैसे आप भी सोच रहांगे, private property problem कैसे दे रही है, तो private property problem ऐसे दे रही है, कि individuals on property, अब माराननों कोई industry है, property मतलब industry है, तो उस factory को ओन तो कोई एक individual करेगा, ठीक है, तो individuals on property, individuals owner बनके बैठे हैं, उनकी वो private property है, clear, तो एन individuals की private property है, अब इस private property पे क्या होता है private property पे ऐसा तो नहीं कि जिसकी property जिसकी industry वो ही पूरी machine एक साथ चला रहा है superman की तरह कभी ये कभी वो वो क्या करेगा अपने workers को employ करेगा और workers काम करेंगे तभी profit आएगा आया समझ में तो वही चीज यहां पे हो रही कि इंडिविजल्स सिर्फ क्या करते अपने पैसा लगाते हैं पैसा लगा कि वो इंडस्ट्री बना देते हैं इंडस्ट्री में workers से काम करवाते हैं ठीक है workers are the one who produce the products workers काम करेंगे दिन रात खुन पसीना एक कर देंगे तब जाके production होगा production होगा उस production से फिर profit बनेगा ठीक है तो इंडिविजल्स ओन दी प्राइवेट प्रॉपर्टी एंड वरकर्स वर्क अंडर देम वरकर्स उनके अंडर में काम करते रहते हैं अब देखो इसी के आगे argument क्या देते तो यह जो अब इस्ट प्राइवेट प्रॉपर्टी वर्कर्स काम कर रहे हैं लेकिन इन सारी चीजों के बावज़ूत क्या होता है बटे आर कंसेन्ड विद् ऑपरस्णल गिंस profit तो यह जो इंडिविजल्स रहते है यह अपनी प्राइवेट प्रॉफर्टी में से जो भी profit निकलेगा वो सिर्फ उस चीज से concerned है उन्हें यह नहीं लेना देना है कि वरकर जो मेरे हां काम कर रहे हैं वो कैसे काम कर रहे हैं तो अब देखो आज के समय में क्या है इस आइडियोजी को आप सोचोगे तो बोलोगे है ऐसा थोड़ी ना होता है जो एंप्लॉयर होते हैं जो लोगों को काम देते हैं तो वह अपने लोगों का ध्यान रखते हैं उनको do देते हैं सारी चीज़ा करते हैं तो जी हां आज के समय में चीज़ें बहुत बदल चुकी है यह कब की बात कर रहे हैं 19th century, mid 19th century, आज से 100-500 साल पहले की बात कर रहे हैं तो उस समय पर situation अलग थी उस समय पर आदमी क्या था पैसा अपना जीब भरना चाहता था ना तो वही हुआ चीज़ा की बात नहीं करते थे इंडिवीजल उन्हें की चीज़ की चेंता थी जो सुशलिसम ऐडियोलाजी के फॉल्वर्त उन लोग ने प्राइब्राइबिज फॉल्स अपने ना फॉट्रों के और यही एक बेस बना आइडियोलोजी का सुशलिजम आइडियोलोजी का कैसे कि देखो जो शोशलीजम ऐडीलॉजी के form of uns ने प्राइवेट प्राइवेट प्रॉपपर्टी सारी प्रॉबलें प्रॉप्री प्रॉप्रब्लम का कारण है इंडीयूज़ए ने इन वहां प्रॉफिट कमाते हैं और प्रॉफिट किसके पास Dortzyka पूरा इंडीवेजियल के पास में वह फोरकर की चिंदा करते nggak python कंडीशन खराब हो रही तो उसका सुलीशन किया सीशन ही का सॉलीशन नहीं रह था कि सोशली जमtoo कंट्रोलि तो इंडिविजल कंट्रोल ना करें सोसाइटि एक साथ मिलकि वो प्रौपर्टी को ना रहेंगा बास ना बजए कि बासुरी मतलब को इंडिविजल रहेगा नहीं तो प्रॉफिट किसी एक के पास जाएगा नहीं प्रॉफिट सब में बढ़ जाया करेगा तो यह आइडिया देने वाला इंसान कौन था तो एक इंसान नहीं था आइडिया क्या होते इवाल्व होते आज आपको कुछ आइडिया है कल को आप जिसे आपने आइडिया मुझसे लिया अब आप अपना दिमाग चलाओगे आपने कुछ एड़ अप कर दियो उसमें तो इस तरह सा आइडिया इवाल्व होते लेकिन एक स्टार्टिंग पॉइं पर क्या करते हैं चीजों को अलग-अलग तरह से इंटेपिटिशन देते चले गए तो जैसे रॉबर्ट ओवन ठीक हम इनके बारे में पढ़ेंगे अब इनके आइडियास को भी पढ़ेंगे रॉबर्ट ओवन ने आइडिया दिया ठीक लूइस ब्लैंक ना आइडिया दिया काल मार्क्स जो मैंने आपको स्टाइटिंग में भी बताया थे ठीक है इनका सबसे ज़्यादा कंडिविशन रहा काल मार्क्स ना आइडिया दिया फेडरिक एगल्स ने आइडिया दिया तो इस तरह से क्या है कि अलग-अलग फिलोसोफर्स ने अलग-अलग तिंकर्स ने अलग-अलग पॉलेटिकल साइंटिस ने क्या किया आइडिया दियें कि सोसाइटी को कैसे बदलना है और उन्हें किस चीज को किस आइडिया को सपोर्ट किया सोशलिजम आइडिया को सपोर्ट किया तो अब हम आने वाले वीडियो में वही पढ़ेंगे हम इनके आइडिया इसको अलग-अलग करके पढ़ेंगे कि किस ने क्या आइडिया दिया किस बेसिस पर उनके आइडिया से कैसे चेंज आया सोशलिजम आइडियोजी को कैसे थ्रस्ट मिला वह सारा सब कुछ अब कुछ सवाल के साथ में छोड़े जाते हम आपको कि कि अब हमने देखा कि लोग क्या बात कर रहें कि पिछली अलग कि बात कर रहें कि सव ना चींड इट वह पर पर इचुट नॉट बी ओन बा इंडिविजर तो एक एसी सवाइटि क्या से उपरेट कर लेगी जहांपर प्रोपरटी नहीं रहें तो प्रोपर्टी तो रहेगी लेकिन property के owners individual नहीं रहेंगे, ठीक, फिर अगला क्या है, what would be the basis of socialist society, और socialist society अगर बनाने की बात करते हो आप, कि सारे resources जो में society as a whole own करना चाहिए, कोई individual own ना करें, तो society का basis क्या होगा, society कैसे चलेगी, कैसे काम करेगी, तो ये ideas इन thinkers ने दिये हैं, इन philosophers ने दिये, next video में हम वही पढ़ेंगे, इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं, magnetbrains.com पर class 4th से class 12 तक, सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics, एक arranged format में available हैं, जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हों, download कर सकते हैं, feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं next video में, thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraas Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस video में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस video में हम पढ़ेंगे ideas of Robert Owen and Louis Blank. पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था? पिछले वीडियो में हमने बताया थे कि किस तरह से socialism का जो idea है, वो Europe में अपनी जड़े जमा रहा है. अब जड़े जमा रहा है, लेकिन वो idea है, ठीक है, पेड़ तो है नहीं, तो जो idea है, वो idea आया कैसे? किस ने propound किया, who were the fathers of that idea, ठीक है? तो उस idea को हमने समझा था कि अलग-अलग philosophers ने अलग-अलग time period में, अलग-अलग तरह से idea को express किया, एक contribution दिया है socialism के अंदर. तो हमने चार नाम डिसकस किये थे, चार photograph दिखाये थे, सुन्दर-सुन्दर समयने आपको, तो आपको ध्यान है ना वो सारी चीज़ें, तो जैसे चार नाम क्या थे, Robert Owen, Lewis Blank, Karl Marx, Frederick Engels, ठीक है? तो अब ये चारो नाम जो है, इन चारो नाम का क्या contribution था, बदब इन चारो लोगों ने क्या contribution किया, इन चारो philosophers का क्या contribution था, socialism as a ideology में, तो वो हम सारी चीज़ें discuss करने वाले हैं, इस वीडियो में हम, Lewis Blank और Robert Owen, इन दोनों के ideas को discuss करेंगे, स्टार्ट करते हैं, देखिए, socialist had different vision of the future, some believed in the idea of cooperatives, अभी देखो क्या है, आज हम जो पढ़ रहे हैं, तो आज बहुत narrow conception में पढ़ते हैं, आप class 9 में पढ़ते हैं, capitalism, socialism, आपको इतना समझ में आ गया है कि capitalism मतलब क्या है, कि यहाँ पर सब कुछ free hand वाला काम है, कि कोई रोक तोक नहीं है, जिसके अंदर जितना potential है, वो इतना कमाय खाया आगे बढ़े, सोशलिजम में क्या है कि नहीं, सब को साथ लेके चलना है, सब का साथ, सब का दिकास, इस तरह के ideology, आपको अभी इतना clear हो गया, लेकिन क्या होता है, जब आप और आगे पढ़ते हैं ना, तो आपको clear होगा कि capitalism भी तरह तरह के capitalism है, socialism भी तरह तरह के socialism है, तो उस सेंस में क्या है, कि socialist है different vision of the future, ठीक है capitalist है different vision of the future, तो सब के vision के अगर बात की जाए future को लेकर, कि उनका जो idea है कैसी society होना चीए, तो वो अलग होता है, तो कुछ जो philosophers थे, कुछ जो socialist thinkers थे, उन लोगों का idea क्या था, some believed in the idea of cooperatives, कुछ लोग जो थे, वो cooperatives का idea में विश्वास रखते थे, क्या है cooperatives, आईए वो समझते हैं, तो cooperatives are the association of people working together, मतलब cooperative से basic idea उन्हों नहीं बताया, कि अगर क्या होता है कि individual owner रहता है, private property का owner individual रहता है, जो हमने पिछले वीडियो में डिसकूस किये, तो वो क्या करता है, वो profit सारा अपने जेब में डाल लेता है, उसकी जगा हम क्या करें, उसकी जगा हम association बना दें लोगों का, association of people, they would work together, साथ में काम करेंगे से भी लोग, अब जब साथ में काम करेंगे तो क्या करेंगे, यह profit कमाएंगे, no doubt काम करेंगे, तो पैसा तो कमाएंगे, दे वोड अर्न प्रॉफिट, एंड दी प्रॉफिट वोड वी डिवाइडेट अमंग देंगे, उनके बीच में क्या किया जाएगा, प्रॉफिट को बाट दिया जाएगा, तो प्रॉफिट वी डिवाइडेड अकॉर्डिंग टू दी वर्क दन, वो जितना जोग जैसा काम कर रहा है, उस हिसाब से क्या किया जाएगा, प्रॉफिट को डिवाइड कर दिया जाएगा, तो यह एक बेसिक कंसेप्शन था, किस चीज का, यह एक बेसिक कंसेप्शन था, सोशलिस्ट का, जो किस चीज में विश्वास रखते थे, कॉपरेटिफ में विश्वास रखते थे, तो कॉपरेटिफ की बात करने वाले दो थिंकर्स थे, हमारे पास दो फिलोसोफर्स थे, पहले कौन थे, रोबेट ओवन, ठीक है, रोबेट ओवन ने 1771 से 1858 तक अपना काम किया है, तो रोबेट ओवन ने क्या आइडिया दिया, उन्होंने आइडिया दिया, वहाँ पे इन्होंने पैसा भी कमाएं, इंडस्ट्री भी चलाई अपने पैसा कमागे, इंका एक यूटोपियन विजन था, मतलब इनकी एक सोच थी कि एक सोशलिस्ट सोसाइटी बनाऊंगा, जहाँ पे सारे लोग समान रहेंगे, सारे लोग क्या रहेंगे, मतलब एक्वेलिटी को इंजॉइ करेंगे, तो उस तरह की माइंडसेट के साथ में, एक सोशलिस्ट सोसाइटी बनाने के माइंडसेट के साथ में, इन्होंने यूटोपियोसे में अपना पैसा वैसा लगाया, और होँआ पनोंने कॉपरेटिव बनाई, और जहां पे कॉपरेटिव कम्यूटी जो बनाई, थ्रू कलेक्टिव इंडिविजल इनिस्टेटिव, मतलब इंडिविजल इनिस्टेटिव होना चाहिए, सारे लोग, सारे इंडिविजल साथ में कलेक्टिव रूप से काम करेंगे, कोई कंट्रोल करने वाले की दर्वत ही नहीं, ना कोई government चाहिए ना कुछ चाहिए ना को इंडिविजल चाहिए मतलब इंडिविजल प्रॉपर्टी नहीं चाहिए सारे लोग मिलके काम करेंगे society सुख संपन्न से अराम से जिएगी तो यह इनका vision था किसका Robert Owen का clear हुआ अब क्या आता वहीं पे कुछ socialist thinker जो थे उनका यह मानना था कि society तो है अब वो society में क्या है कि individuals corporate भी करेंगे individual corporation भी चाहिए लेकिन individuals के corporation को facilitate कौन करेगा facilitate करने के लिए government रख देंगे हम आया समझ में आप देखो एक चीज धियान रखना यह वाला point Lewis blank ने यह idea दिया यह idea आपको आगे जो Russian revolution पढ़ेंगे ना मैं आपको चिम्टी तो खोड़ नहीं सकते हो यहां से ताकि आपको धियान रहे कि हम याद दिला दूँग अच्छे चिम्टी खोड़ी तो याद करो तो अभी ऐसे दियान रखना कि Lewis blank का जो idea है क्या कि socialist society बनाने में किसकी मदद ली जाना चाहिए आपको government की मदद ली जाना चाहिए यही चीज हम रश्या में देखेंगे आगे याद रखना इस point को clear है तो he support government मतलब Lewis blank का जो idea है he supported government encouraged cooperative ठीके supported आया यहां पर तो उन्होंने क् support किया government encouraged cooperative मतलब cooperative होना चाहिए no doubt यही cooperative association of people working together सारे लोग साथ में काम करें तो इन सारे लोगों को साथ में काम करवाने के लिए कौन काम करना चाहिए government होना चाहिए तो Lewis blank ने Robert Evans से एक कदम आगे चलेगा क्या सकते कि उन्होंने बोला कि cooperatives होंगे लेकिन government sponsored होंगे आफिर क्या सकते government encouraged cooperatives होंगे to replace capitalist enterprise मतलब जो भी private industries है private property है उसे हटाना है no doubt वो तो अपने दुश्मन है लेकिन उन्होंने हटाने के लिए government की मदद ली जाना चाहिए और उसक से 1882 उस बीच में रहे यह तो मैंने आपको भी बताया ना कि socialism को हर philosopher ने हर socialist thinker ने अपने अपने हिसाब से इंटरप्रेट करके दिया है ठीक है अपने हिसाब से एक नया idea add up किया उन्होंने socialism में तो government should be there to facilitate cooperatives यहाँ पे इन्होंने यहाँ पे collective individual initiative की बात की जारी थी यहाँ आप इन्होंने बीच में डाल दिया government को कि government होना चाहिए तो यह Lewis blank का idea था आया समझ में अब जड़ा एक छोटी से recall करो हमने socialism का idea देखा पिछले वीडियो में फिर हमने देखा कि idea के propounders कौन थे तो propounders में जैसे हमने चार नाम पढ़े थे Robert Owen discuss किया Lewis blank discuss कि हमने समझाए कि यह क्या चाहते थे किस तरह से society चाहते थे तो जो एक सवाल के साथ चोड़े गए थे हम पिछले वीडियो में आपको क्या सवाल था सवाल यही था ना कि how would a society socialist society operate what would be the basis of the society society का basis क्या रहेगा socialist society कैसे काम करेगी तो basis यही था क्या basis था कि उन्ह सब्सक्राइब करो ठीक है यहाँ पर इन्होंने बोलतिया government encourage cooperatives रहेंगे तो government regulate करने के लिए रहेंगी चीजों को अब देखते और add up क्या हुआ इस ideology में इस ideology को और ठोस किसने बनाया तो the one and only Karl Marx तो Karl Marx के बारे हम नेक्स वीडियो में discuss करेंगे Karl Marx ने क्या contribute किया कैसे किया व magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं magnetbrains.com पर class 4th से class 12th तक सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics एक arranged format में available हैं जिने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं और download कर सकते हैं feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं next video में thank you, thank you very much Hello everybody, this is दिग्रास सिंग राजपूत, welcome to magnetbrains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम discuss करेंगे ideas of Karl Marx and Frederick Ingalls. पिछले वीडियो में मैंने आपको कुछ socialist thinkers के ideas बताये थे, कौन थे वो socialist thinkers? तो Robert Owen और Lewis Blank. इनके ideas मैंने discuss किये थे, मैंने आपको बताया था क इन लोगों का socialist society को बनाने का perspective क्या था? कॉपरेटिव्स होना चाहिए. ठीक है? Robert Owen ने भी और Lewis Blank ने भी. दोनों ने कॉपरेटिव की बात करी. ठीक? एक ने बोला individual initiative पे कॉपरेटिव बनना चाहिए. दूसरे ने बोला कि government क्या करना चाहिए? government के दोबारा facilitate करना चाहिए तो यहां पे फिर add up होता है. अब कौन add up करते हैं? काल माक्स और फेडरिक इंगल्स. यह दोनों मिलके कुछ add up करते हैं. और यह जो add up करते हैं वह ऐसा add up करते थे कि revolution आ जाता है. कहां आता है revolution? revolution आता है Russia में. ठीक है? तो Russian revolution का जो कह सकते हैं foundation जो था. तो वो कहीने कही काल काल माक्स को contribute किया जाता है. फेडरिक इंगल्स को contribute किया जाता है. मझे की बात किया है? दोनों दोस्त थे. दोनों की दोस्ती कैसे होती है? काल माक्स जर्मनी से थे. जर्मनी में उन्होंने अपना काम जो भी था पढ़ाई बढ़ाई करी. फिर वो कहां चले गए? फिर वो सोशलिजम के आइडिया में इन्होंने क्या अड़किया? वो हम पढ़ते हैं. देखो, they added some more arguments in the idea of सोशलिजम. क्या अड़किया? उनका यह मानना था कि इंडस्ट्रियल सुसाइटी जो होती है. तो इंडस्ट्रियल सुसाइटी है capitalist होती है. मतलब कि इंडस्ट्रियल इंडस्ट्री को capitalist कंसीडर करते थे Karl Marx. यह argued that the owners invested capital in factories and profit was produced by workers. मतलब owners क्या करते है? फैक्ट्री में एक बार पैसा लगा देते हैं बस. क्योंने क्या कर दिया? प्लांट प्लांट सब सेट अप कर दिया है. फैक्ट्री में सारी मेशिनरी लगा दिया है. अब क्या है? कि जो profit आना है तो profit owner की वज़े से नहीं आ रहा है. यह Karl Marx कमानना था. प्रॉफिट तो workers विचारे काम करना है, दिनराद वो products को produce कर रहे हैं. उनके द्वारा जो production होता है, उस production को बेचकर आप profit पैसा कमाते हैं. ठीक है? तो Karl Marx जी बोलते थे कि capitalist जो हमने discuss किया पहले भी, कि capitalist society में owners ने क्या किया? पैसा लगाया सिर्फ, उन्होंने पैसा लगा दिया है, और फेक्टरी में जितने ही profit जो produce हो रहा है, वो workers के दवारा produce हो रहा है, लेकिन, लेकिन बड़ती profit goes into the hand of owner. लेकिन जो profit जो कि प्रॉफिट प्रॉफिट ब्रॉफिर्चिया तो वर्कर्स ने जो प्र condition में रहते हैं कभी ऊपर नहीं आपते क्यों क्योंकि profit produce बेशक वही कर रहें काम करके लेकिन profit जाता तो owner के पास में तो इस sense में कालमाक से बोलते हैं कि गलत है सरा सर गलत है capitalist society industrial society क्या है capitalism वाली ideology लेके चलती कि सारा पैसा एक आदमी के पास है जिसने एक बार पैसा लगा दिया इंडस्ट्री लगा दिये तो सेंस में क्या यह गलत है ठीक है main motive personal gain not the welfare of workers और यह यह भी बोलते हैं कि जो owners owners के पास में जब पूरा पैसा गया है तो ऐसा भी नहीं कि owners पैसा बाट रहें profit का उस समय की डाल लेते थे वरकर्स की condition कभी सुधरती नहीं थी क्यों क्योंकि owners का मोटी भी profit earn करना रहता था ठीक है वरकर्स से उन्हें कुछ लेना देना नहीं था वेलफेर वरकर उनके objective में नहीं था कहीं न कहीं तो इस चीज को काल मार्क्स गलत बताते हैं बोलते हैं इंडस्ट्रियल सोसाइटी capitalist है अब इससे उपर आने का solution भी देते काल मार्क्स देखो यह तो उन्होंने क्या बताया है कि यह सारी चीज़ें जो आप कर रहे हो यह एक socialist society की डिमांड है कि आपको socialist society क्यों बरना चीए क्योंकि capitalist society इस तरीके से खून चूस रही है वरकर्स का ठीक है लेकिन आप बनाओगे क्या फिर तो वह बोलते हैं और मार्क्स बिलीव देट वरकर्स आर रिक्वाइड तो फ्री देंसल्फ फ्रम केपिटलिस्ट यहां पर आइड कर लेना मार्स बिलीव देट वरकर्स आर रिक्वाइड यहां एड कर लीजा देट वरकर्स आर रिक्वाइड तो फ्री देंसल्फ फ्रम to overthrow the capitalist society जो capitalism का idea है उसे हटाना होगा private property को हटाना होगा कौन हटाएगा? workers ही हटाएंगे workers should took over the property workers को उन सारी property के उपर कबजा कर लेना चीए capitalist society के उपर कबजा कर लेना चीए private properties के उपर कबजा कर लेना चीए एक बार जब आप कबजा कर लोगे तो फिर क्या है सारा वरकस के अंडर में आ गया और फिर उसके बाद ने वो आप अपने हिसाब से एक socialist society establish करेंगे कैसे तो यह वही बताया By overthrowing, rule of private property and controlling the property socially ठीक, मतलब वो private property को overthrow कर दें और सारी property जो भी है society में जोने socially control करें सामाजिक रूप से control करना स्टार्ट कर दें और इस sense में क्या होगा इस sense में जो ultimately society बनेगी तो वो communist society बनेगी अभी देखो एक अंदर की बात बताता हूं अंदर की बात मतलब chapter की बीच में जो छुपी वी बात है वो बदाता हूं यहां पर हम क्या देख रहे हैं यहां पर कालमाक्स कैसी बात कर रहें कालमाक्स बात कर रहें communist society बनाने की मतलब आप communist society कब बनेगी जब workers सारी चीजों को took over कर लेंगे capitalist जितने भी हैं सारे लोग हट जाएंगे रास्ते में से सारा सब कुछ workers के कंट्रोल में होगा ठीक है अब जब हम रश्यन revolution पढ़ेंगे न तो उसमें क्या होगा उसमें बीच की लिंक आती है रश्यन revolution मतलब क्या है कि capitalist society से communist society के बनने की बीच की कहानी है socialist society ठीक इस तरह से जैसे यह capitalist है ठीक है और यह communist है तो यह communist बनाना है कलमाकस न ऐडिया दिया है ठीक है अब यहां से यहां तक जाना है आपको तो बीच में आपको किसकी मदद लेना होंगी वह कौन होगा गवर्मेंट होगी तो government जो बीच में support करेगी तो गवर्मेंट सोचलिजम के फूल ले जाएगी आपको सोचलिजम को का रास्ता होगा हमने देखा था कि कोपरेटिव सुड़ बी एंकरेज़ बाई government तो महाँ पे government कहीं न कि एक role play कर रही है तो वही चीज हम देखेंगे कि रश्या में भी होता है क्या कि रश्या में बीच में agent की तरह कौन आता है बिच में इजिंट की तरह government काम करती है और वह government socialism के रास्ते religious society बनाने की कोशिश करेगी communist society जो Karl Marx ने idea गोघंठ आप करोडिए से चुले अर gwाब सरी को सब्सक्राइब करें सौशल लेवल कोज इंब कंट्रोल करें Bluetooth कारल मार्क्स एंग्स इंगल के यह आपको मैंने बताया तो हमने क्या-क्या पढ़ चुके हैं, हमने पढ़ चुके हैं कि ideological base क्या था, किस तरह से जो propounders थे, उन लोगोंने क्या idea दिया, काल माक्स ने, रॉबर्ट ओविन ने, लुईस ब्लैंक ने, फेडरिक एंगल ने क्या contribute किया, socialism ideology को evolve होने में, कैसे उन्होंने socialism ideology को construct किया है, वो सारा सब कुछ बता दिया, अब idea तो आ गया, अब यह idea का support कैसे बढ़ा, ठीक है, मतलब यह जो हमने idea discuss किया, इस idea का support कैसे बढ़ते चलेगा है, कहां पर support कैसे बढ़ते चलेगा है, ये योरोप में, रशिया में, ये सारी चीज़े पढ़ेंगे, हम next video में, ठीक है, इस chapter के notes, आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर, बहुत आसानी से download कर सकते हैं, magnetbrains.com पर class 4th से class 12th तक, सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics, एक arranged format में available हैं, जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और download कर सकते हैं, feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं, नेक्श वीडियो में, thank you, thank you very much. Hello everybody, this is दिग्रास सेंग, राजपूद, welcome to magnetbrains. पिछले वीडियो में हमने क्या discuss किया था, पिछले वीडियो में हमने discuss किया था, ideas of Karl Marx और Frederick Engels. ठीकें, मैंने आपको क्या बताया था, उन ideas के थूरू मैंने आपको बताया था, कि उनकी क्या सोच थी, वो कैसे एक socialist society चाहते थे, यहां तक चीज़ें हम पढ़ चुके थे, अब ही अब हमें देखना है कि socialism के लिए idea तो मिल गया है, लेकिन उस idea से support कैसे gain किया, ठीकें, तो हम अब जो हमारा topic होने वाला है वो यह पढ़ेंगे, support for socialism, clear है, तो इस video का जो content है, वो support for socialism है, इस video को देखने के बाद में आपको इस समझ में आ जाएगा अच्छा, socialism ने कैसे अपनी जड़े मजबूत करी यूरोप में, सिर्फ रशिया में नहीं, पूरे यूरोप में कैसे जड़े मजबूत करी, क्या course रहा और यह सारी चीज़े, start करते हैं, देखिया सबसे पहली चीज़ क्या है, 1870s socialist ideas spread throughout the Europe, ठीके, 1870 आते आते क्या हुआ, कि जो socialist ideas थे, जैसे हमने discuss किये, अलग-अलग philosophers ने, अलग-अलग political scientists ने, जैसे Karl Marx, Robert Irwin इन पढ़ा था हमने, इन लोगों की जो ideas थे, इन लोगों ने जो socialist ideas दिये थे, उन ideas का spread अगर देखें, ठीके, पूरे Europe में यह ideas fell चुके थे, अब पूरे Europe में जब ideas fell चुके थे, तो उसके चलते क्या है कि अलग-अलग organizations बनना start हो जाती छोटे level पे, फिर क्या है कि जितने भी socialist organization थे, सब लोगों ने मिलके एक बड़ा organization बनाया, this led to the formation of international body, मतलब एक international body बनाई गई जो किस चीज को propound करती, जो किस चीज को support करती है, जो socialism का idea को support करती थी, तो वो जो international body बनी थी, उस body का नाम था second international, देखो, second international क्यों कह रहे है यहां पे, सोचो, second international कहने के पिछे कारण है, क्योंकि world का setup क्या था, capitalist ideology को लेकर था, ठीक है, अब आप क्या कर रहे हो, उसके against में कुछ ख़़ा कर रहे हो, तो वो आपका second international हो गया है, मतलब एक international system जो चला आ रहा है, तो हम उसको क्या कर रहे है, counter करने के लिए उसके against में एक दूसरा international setup ख़़ा कर रहे है, जो socialism ideology से govern होगा, और उस setup का नाम क्या दिया गया है, second international, clear है, अब आगे देखते हैं, similar associations were being formed everywhere in the world, तो इसी तरह से क्या है, अब यह तो एक international organization होगी, second international, तो अब क्या है, इसी line पे और भी बहुत सारी organizations बनना start होती है, अलग-अलग country में, खास करके Europe के अगर बात करें, तो Europe की अलग-अलग countries में अलग-अलग organizations बन रही थी, जैसे हम देखें Germany, England, France, हर जगा छोटी-छोटी organizations, बड़ी-बड़ी organizations बन रही थी, जो socialism के idea को support करती थी, अपने हाँ, जो common masses थी, उन्हें socialism की तरफ attract कर रही थी, तो जैसे Germany में जो organizations बनी थी, they were working closely with Social Democratic Party, ठीक है, SPD कहा जाता है, अब यह थोड़ा सा, जो कहते हैं कि short form में लिख रहा हैं तो उसमें क्या है, ऐसा होना चाहिए था SDP, लेकिन वह SPD है, तो वह गलत नहीं लिखा है, clear है, SPD Party थी, अब देखो यहां पर क्या होता है, तो Social Democratic Party बनाए गई कहां पर, जो मतलब Germany में यह Party थी, उस Party के साथ में दूसरी organization, जो socialist organizations बन रही थी, वह मिलके काम करती थी, यह उनका flag है, ठीक है, फिर हम देखते हैं कि England में क्या हुआ, तो England में Labour Party थी 1905 में, तो सारी organizations जितनी भी थी, जो socialism के idea को support करती थी, वह organization Labour Party के साथ मिलके काम कर रही थी, ठीक है, तो अब आप क्या देख रहे हैं कि यह organizations बन रही है ना, socialism के support के लिए, यह organizations कहां घुसरी है, politics में जा रही हैं, मतलब political parties हैं ना यह, तो political parties के थुरूँ वह क्या करने की कोशिश करेगी, power gain करने की कोशिश करेगी, वह power में आना की कोशिश करेगी, clear, France में जैसे हम देखें, तो France में भी क्या है, socialist party थी तो यह मिलके काम कर रही थी, सारे organizations के साथ में, या फिर कह लिजे, सारे organizations इसके साथ मिलके काम कर रहे थे, ताकि वह एक संघर्ज कर रहे थे, हम politics में जाएंगे, mainstream में जाएंगे, तो हम हमारी ideology के हिसाब से चीजों को क्या कर लेंगे, socialist ideology के हिसाब से चीजों को govern करेंगे, आया समझने, तो यह हमने आपको उता है, support for socialism की किस तरह से socialism ideology का जो support है, वो धीरे-धीरे बढ़ता चले गया, अलग-अलग parties थी, वो धेहन रखना जिसे Germany में कौनसी party थी, England में कौनसी party थी, France में कौनसी party थी, जो international body बनाई गई थी उसका नाम क्या था? Second International, अब इन्होंने parties तो बना ली, इन parties के बनाने के बाद में क्या किया गया? सबने parties बना ली अलग-अलग देशों में, इन parties का हुआ क्या फिर? तो देखो, these socialist associations fight for better living of working conditions, अब देखो क्या है? यह party जो बनी है तो हर party का एक agenda रहता, जैसे मैंने आपको बताया था, election manifesto होता है, civics में बढ़ा था हमने, तो उसी तरह से क्या है कि जो भी political parties बन रही ही, तो वह कुछ ना कुछ अपनी एक ideology लेके चलेगी ना, एक core ideology लेके चलेगी कि अच्छा, हम क्या चाहते हैं? जैसे हम हमारे country के context में भी देखें, तो BJP कुछ चाहती है तो वह अपनी ideology को present करेगी, Congress कुछ चाहती है तो वह अपनी ideology को present करेगी, आया समझ में, उसी तरह से क्या है कि जो parties बनी थी, जितनी भी socialist associations बन रहे थे, तो इन socialist associations का core aim क्या रहता था, मकसद क्या रहता था, मकसद समझाते हैं आपको, ठीक है, they fight for the better living and working condition, किसकी workers की, उनके party members की, कि हमारे जो workers हैं, उनकी living conditions सही होना चीए, आप एक अच्छा setup दो उन्हें जहां पर काम करें तो उन्हें इसा लगना नहीं चीए, कि उन्हें exploit किया जा रहा, ठीक है, better working conditions, तो उसके आद में क्या है, they set up funds to, यह सी समझ नहीं, they set up funds to help members, अब उनके जो members हैं, देखो, सारे लोग गरीब है, मतलब कह सकते हैं, सारे लोग गरीब in the sense, कि जो major chunk था in associations का, जो major membership थी, तो वो कहां से आती थी, तो जब lower status से आती थी, पैसों के अधिकतर कमी रहती थी, तो पार्टी के सारे लोग मिलके क्या करते थे, थोड़ा थोड़ा पैसा मिला के बड़ा पूल इखटा कर लेते थे, अब इस बड़े funds से क्या करते थे, वो अपने members की मदद करते थे, मतलब hardship रहती थी जब अकरमान लोग किसी प्रकार का कोई recession आ रहा है, किसी को पैसे की जरुवत है तो उस समय पर मदद कर दिया करते थे इस तरह से, अब क्या किया उन्होंने, यह जो पार्टी थी थी तो उनका एको रेजंडा रहता था था, वर्किंग आर्स में क्या होना चाहिए, कमी होना चाहिए, तो इस mindset के साथ में, इस ideology के साथ में सारी चीज़ें की गई थी, आया समझ में, तो यह core agenda था किसका, यह core agenda था, socialist associations जो बन रही थी रश्या में, अब देखो क्या है, तो क्या यह अपने agenda को fulfill कर पाई, नहीं, अपने agenda को fulfill नहीं कर पाई है, ठीक है, तो कब तक नहीं कर पाई है, however till 1914, 1914 के पहले तक कभी भी government नहीं बनी है, socialist parties की, socialist parties बनी है, लेकिन वो parties election में contest करती तो उन्हें उतना support नहीं मिल पाता, 1914 के बाद से चीजें बदलेगी, कैसे बदलेगी वो मैं आपको बताऊंगा, First World War के उससे, आगे बताएंगे, ठीक है, तो however till 1914, socialist never succeeded in forming a government in Europe, कभी government नहीं बना पाए, अब जब वो कभी government नहीं बना पाए, तो क्या वो अपने ideology के उपर law बना पाएंगे, law तो नहीं बना पाएंगे, लेकिन देखो, government नहीं बनी है, party election में तो contest करती थी, कुछ तो जीती थी, कुछ तो अगर जीती थी seats, तो क्या होगा कि उसका एक important role होगा legislation process में, यही मैंने नीचे लिखा है, but their ideas did shaped the legislation, majority party होगी उसको government बन जाएगी, लेकिन जितनी seats रहे गई हैं, जैसे माली यह 100 seats में 60 seats किसी conservative party को मिल गई है, अब अगर 30 seats भी इन socialist parties को मिल रही है, तो कहीं न कहीं वो एक pressure तो create कर सकते हैं, एक opposition तो create कर सकते हैं, जैसे हम Indian context में अगर देखें तो क्या है, कि parliament में BJP की government है, लेकिन दूसरी parties की भी तो seats हैं, दूसरी party के भी तो member of parliament हैं, वो लोग क्या करते हैं, वो लोग pressure create कर सकते हैं, so in that way they are influencing the decision making process, they are influencing the legislation, जो भी law बनेगा तो उस law में opposition क्या करेगा, pressure बना के अपनी बात रख सकता है, तो यही चीज यहांबे बताए गई है, कि क्या है, जो यह socialist associations थी, इन्होंने direct government तो नहीं बनाई है 1914 तक, लेकिन कहीं न कहीं, but their idea did shape the legislation in the parliament of their respective countries, ठीकें, under the government run by conservatives, liberals and radicals, तो बेशक government किसकी थी, conservative की, liberals की, radicals की, तो उनकी government के अंदर भी क्या है, उनकी government के अंदर भी socialist ideology वाली जो association थी, socialism ideology वाली जो associations थी, वो कही ना कहीं चीजों को influence कर पा रही थी, आया समझ में, तो यह सारा सब कुछ पढ़ा हमने और इसी तरह से क्या है, कि support जो है socialism का वो बढ़ता चले गया, तो अब जरा मैं आपको एक चीज़ बताता हूं, कि हमने जो chapter का एक part था socialism in Europe, मैंने आपको बताया socialism का idea क्या है, उस समय society का structure क्या था, society का structure क्या था, फिर जरूरत क्यूं पढ़ी कि एक ऐसा idea हो, क्योंकि capitalist नेचर जो था society का वो exploit कर रहा था, अलग-अलग thinkers ने अपना contribution दिया, thinkers के contribution के बाद में किस तरह से support जो है वो बढ़ता चले गया, तो socialism, ideology आपको clear हो गया, यह एक front clear हो गया है, अब next video में हम क्या करने वाले हैं, next video से हम Russian revolution स्टार्ट करेंगे, तो Russian revolution को next video से हम स्टार्ट करेंगे, में देखेंगे कि रशिया में किस तरह से चीज़े इवाल्व होती है, अब आपको एक front clear है, ideology को धियान रखना है, ideology से हम Russian revolution को आगे बढ़ाएंगे, clear हैं, चलिए, इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से राउनलोड कर सकते है, magnetbrains.com पर class 4th से class 12 तक, सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics एक arranged format में अविलेबल हैं, जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते, feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते नेक्स वीडियो में, thank you, thank you very much. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे The Russian Revolution, पिछले वीडियो तक हम लोगों ने chapter का जो एक पार्ट है हमारा, कौन सा वाला? Socialism in Europe, ठीक है, Socialism in Europe complete कर चुके है, अब क्या करेंगे हम? The Russian Revolution, ये वाला पार्ट अब हम स्टार्ट करने वाले हैं, तो देखिए, एक चीज़ में आपको बताता हूँ, कि Socialism in Europe पढ़ने का हमारा perspective क्या था? वो आपको एक ideological mindset प्रोवाइड कर देगा, कि अच्छा क्या scenario था? ठीक है? तो मैंने आपको सारी चीज़े बता दिये, अब हमारा second part स्टार्ट हो रहा है, The Russian Revolution, Russian Revolution है क्या? पहले सबसे पहली बात करते है, Russia कहा है? देखो, आज का जो Russia है, और Russian Revolution के टाइम का जो Russia है, दोनों म वो अपना रूल चला रहे थे और एक Russian Empire था क्या सकते है, ठीक है? जो राजा का पूरा का पूरा सामराज्य था, आज क्या है? आज तो modern state है, मतलब country है, लेकिन उस समय पूरा का पूरा सामराज्य था, तो ये देखिए, ये मतलब इदर पूरा ये योरोप का पार्ट है, य इसे वाला पार्ट आ जाता है, जो Middle East, Central Asia की कुछ country जे वो आ जाती है, इदर आगे Europe है, तो अब दिश से देखेंगे, आप तो ये पूरा एडिया जो था ये ग्रीन कलर में आपको जो दिख रहा है, ये Russian Empire है, उस समय का इतना बड़ा Russian Empire था, ठीक है, ये Asia है, इदर Europe है, आ Map प्रेक्टिस बहुत जरूरी है, Map को लेकर बेठा करो जब पढ़ते हो तो आपको समझ में आईगी चीजे कहां पे क्या है, ऐसे हवा में, इमेजिन नहीं करना है, किदर कौन सा स्टेट है, उसको मैप पे आपको क्या करना चीए, समझ लेना चीए, इमेजिन कर लेना अब Russian Revolution में होता क्या है, ये जो रशिया था, ये जो रशियन एम्पायर था, किसके अंडर मेंदर मोनार्क, राजा थे, सार निकोलस टू, ठीक है, सार निकोलस टू के अंदर में जो पूरा का पूरा Russian Empire था, क्या होता है, तो इस Russian Empire में एक revolution आता है, क्रांती आती है, अब क् तक रश्या में मोनार्की चलिया थी उस मोनार्की को क्या करना पड़ता है हटना पड़ता है अपनी जगह से मोनार्क को अपनी जगह से हटना पड़ता है मोनार्की खतम हो जाती है यह होता है February 1917 में और फिर क्या होता है फिर होता है Socialist took over the government in Russia through the October Revolution of 1917 अब देखो यहापे का है कि पहली यही पुरा Russian Revolution है Russian Revolution में दो major incidents है ठीक है दो major incidents कौन कौन से है कि जो मोनार्की रहती हो हटती है 1917 February Revolution से फिर October Revolution से क्या होता है कि यहाप एक government established हो जाती है February Revolution के बाद में अब February Revolution के बाद में जब गवर्मेंट इस्टैब्लिश होई थी न यह government तो उस government को भी कौन took over कर लेता है socialist socialist क्या है मैंने अभी आपको बताया था जैसे मैंने बताया था कार्ल मार्क्स रोबर्ट ओवन और यह सारे लोगों ने आइडियाज दिये थे तो मैंने बताया था न रोबर्ट ओवन तो गवर्मेंट को भी support नहीं करते थे वो बलते थे कि collective individual effort से क्या करो आप एक cooperative बना लो तो वैसी यह जो socialist रहते तो गवर्मेंट को भी took over कर लेते है गवर्मेंट को भी हटा देते है जो provisional government बनी थी कब February 1917 के बाद में तो मैं आपको समझाओंगा अभी एक-एक incidence हम पढ़ेंगे February का भी October का भी तब और चीज़ से clear होते जाएगी ठीक है तो socialist क्या करते है socialist जो लोग रहते तो वो जो 1917 February revolution के आद में government बनी थी उस government को भी took over कर लेते हैं कब October revolution के थूँ और यही सारा Russian revolution है बस और कुछ नहीं है अगर किसी ने chapter बिल्कुल नहीं पढ़ा है और उसे एक idea चाहिए कि chapter में है क्या तो वो यही कि रशिया में जो मोनार्की थी ठीक है चैप्टर मतलब इंदसेंस यहाला पार्ट बता रहो Russian revolution वाला तो Russian revolution वाला पूरी कहानी यहीं है कि रशिया में जो मोनार्की थी वो मोनार्की को क्या किया जाता है हटाया जाता है February revolution में और February revolution के बाद में जो government मनती उस government को भी हटा द वाली है अब हम पढ़ेंगे क्या अब हम पढ़ने यही वाले रेशिन में कि हाउ डिट आल दिस हैपन यह सब हुआ तो हुआ कैसे दूसरी चीज वाट वर्दी शोचल एंड पॉलेटिकल कंडिशन्स इन रश्या और जब यह सारा सब कुछ हो रहा था तो यह होने के लिए ग क्लियर है तो अब नेक्स वीडियो से हम क्या करने आले हैं नेक्स वीडियो से हम वन बाय वन एक एक टॉपिक को लेते चलेंगे समझते चलेंगे पहले रश्यान एंपायर को समझते हैं कि जो रश्या है तो रश्या का यह जो रश्यान एंपायर रश्यान एंपायर कैसा थ वो अंकल की फोटो देखेंगे सार निकोलस की यह साही चीज़े हम नेक्ट वीडियो में देखने वाले हैं इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ओफिशल वेबसाइट मैगनेट्रेंस.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं मैगनेट्रेंस.com पर क्लास 4 से क्लास 12 तक सभी सबजेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंट फॉर्माट में अविलेबल हैं जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं फिल फ्री तो विजित आर ओफिशल वेबसाइट मैगनेट्बेंस.com थेंक्यू, थेंक्यू, थेंक्यू वेइमच्यू इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे थी रश्यन एंपायर इन 1914 पिछले वीडियो में मैंने आपको basic crux बता दिया था कि रश्यन revolution है क्या? सारी चीज़ उसमें clear होगी थी कि रश्यन revolution में क्या क्या होने बाला है? February revolution, October revolution, कैसे मोनार्की नीचे आई थी? वो सारी चीज़ें. बस, यही पूरा रश्यन revolution है. तो अब हम क्या करते हैं? अब हम one by one एक-एक topic को लेते चलते हैं. एक-एक topic से समझेंगे कि रश्यन society कैसी थी? क्या था रश्या में? क्यूं revolution आया? क्या जरुवत थी revolution की? यही सारी चीज़ें. क्लियर है? स्टार्ट करते हैं देखो. तो सबसे पहले अगर बात की जाएं, तो आपको पता है कि रश्यन empire जो था, तो it was a monarchical form of government कह सकते हैं. कि वहाँ पे monarch जो थे वो, government थी नहीं एक तरह सकते हैं. तो एक monarchी चल रही थी, जहाँ पर एक राजा थे, राजा ये थे. ठीके hereditary rule था, इनके पिता जी, फिर उनके बच्चे इस तरह से rule करते चले आ रहे थे. clear? तो सार निकोलस 2 emperor थे रश्या के, रश्यन empire के कहोंगा तो ज़्यादा सहीं रहेगा. रश्यन empire के जो ruler थे सार निकोलस 2, वो क्या थे? पूरी रश्या और रश्या के सांसात में जो रश् countries थी. और भी countries कौन कौन सी थी? तो और भी countries में जैसे present day Finland, Lativia, Lutinia, Estonia, parts of Poland, Ukraine, Belarus, Georgia, Armenia, और अजर्बेजान. ठीक है? यह सारे countries के नाम है जो आज दिखती है हमें. आज कहां दिखती है तो आप लोग world map लेकर बैठे हो ना? वोल्ड मैप निकालो जरा. वोल्ड मैप में जैस Finland, ठीक है present day Finland हो गया. फिर उसके आद में जो जितनी भी दूसरी Lativia, Luthenia, ठीक है Belarus, Ukraine, यहां Ukraine है कहीं. तो यह सारी countries पर Central Asia है गया जो पार है अजर्बेजान और यह जो हमने पढ़ा था तो वो यहां पर आती है और जो रशिया है तो पूरा यह रशिया आ गया. तो इस तर पूरा इंपायर पर रूल कौन कर रहा था इस पूरे के पूरे रशियन एंपायर पर रूल करने वाला इंसान था यह आदमी. तो यही बतारों में रशियन एंपायर in 1914 चोटा सा टापिक है लेकि उसको समझना जरूरी है कि रशियन एंपायर था किया एक्स्टेंट थी. अ अलग-अलग रिलीजन जरूर थे, majority religion को सा, जिसे हम इंडिया को देखते हैं, तो इंडिया भी कितना diverse country, heterogeneity हमारे हैं, we celebrate that heterogeneity, अलग-अलग religion है, अलग-अलग caste के लोग हैं, अलग-अलग language बोलने वाले लोग है, तो उस तरह से रशिया की भी कहानी थी, क्या? कि रशिया कि Russian Orthodox Christianity के अच्छा अधिकतर आप सोचते होंगे कभी कोई से मतलब Christianity का आगे कभी कोई से prefix लग जाता है तो कुछ नहीं है simple जी चीजे क्या होता है कि हम presume क्या करता है Christianity मतलब एक religion लेकिन ऐसा नहीं है जैसे हर religion में रहता है और वैसि अगर आप इसलाम को देखोगे तो इसमें भी अलग-अलग सेक्ट होते हैं ठीकिये अलग-अलग पंथ होते हैं Hinduism को देखोगे उसमें भी अलग-अलग-पंथ है कोई कुछ अपने आपको कोईने सा हिंदू बताता है कोईने इसा हिंदू पता था फिर यह जो empire था पूरा Russian empire, empire also included Catholics, Catholics भी थे empire में, ठीक है, Protestants भी थे, Muslims भी थे, Buddhist भी थे, तो यह सारे लोग थे, Catholics, Protestants, फिर वही Christianity में क्या हो जाता है, bifurcation हो जाता है, Muslims, Buddhist, तो हम क्या देख रहे हैं कि religious ground पे यहां पे क्या है, बहुत diversity है, तो यह था basic structure Russian empire का, clear है, मैंने आपको Russian empire भी दिखा दिया, कि उस समें पे Russian empire जो था, उस समें पे यह पूरा Russian empire था, इसमें कौन कौन सी country आज की प्रेजेंटे country आती है, तो हम कह सकते हैं, क्या conclude करना है, इस सार सार Nicholas 2 थे, तो उनके अंडर में एक बहुत बड़ा empire था, उस बहुत बड़े empire की command थी, और उस बहुत बड़े empire में diversity भी थी, ठीक है, यह सारा सब कुछ मैंने आपको बता दिया, अब अगर एक बार इस कहानी को हम पीछे से ले जाके आगे तक connect करते हैं, कि हमने socialism in Europe देखा ठीक है, अब socialism in Europe देखा तो हमने वहाँ पे basic crux क्या देखे था, यह इसलिए बता रहो क्योंकि आगे वाले वीडियो से आपको इसको connect करना है, हमने उस वीडियो में मतलब जो पूरा एक part देखा था यह वाला, socialism in Europe, तो इस part में हमने क्या सीखा था, कि जो conditions थी, किसकी conditions, workers क या फिर lower strategy, वो कहीना कहीं किस चीज़ को support कर रही थी, वो कहीना कहीं support कर रही थी, socialism ideology को, ठीक है, उस condition के चलते ही क्या है कि support जो था socialism ideology का वो बढ़ता जा रहा था, अब हम क्या देख रहे हैं, Russian revolution देख रहे हैं, तो वही चीज़ हम यहाँ पर भी देखेंगे, कि Russia में social economic condition क क्या रही होगी, तो Russian economy कैसी रही होगी, Russian society कैसी रही होगी, वो सारी चीज़े बताएगी कि Russia revolution लाने के लिए सही जगा है या नहीं है, आया समझ में, तो main क्या है, यह तो हमने एक structure देखा, कि Russian revolution क्या था, Russian empire कैसा था, अब हम देखेंगे कि Russia में अगर revolution आएगा, तो उसके पिले क्या वहाँ पर एक background भी ready है, नहीं है, एक fertile ground भी तो होना चाहिए, जहाँ पर आप खेती कर सको, उसी तरह से आपको अगर revolution लाना है, तो क्या Russia की economic conditions, क्या Russia की social conditions, ऐसी हैं कि जहाँ पर socialism, ideology को cultivate किया जा सके, यही सारी चीज़े हम क्या करेंगे, अब आने वाले parts में discuss क जारने वाले हैं, Russian economy को देखेंगे हम next video में, फिर Russian society को देखेंगे, और I hope आप Russian economy और society को समझ जाओगे, तो chapter समझ जाओगे कि अच्छा Russia क्यों feasible था कि यहां पर revolution आना चाहिए, clear है, इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते है, magnetbrains.com पर class 4th से class 12 त बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और download कर सकते हैं, feel free to visit our official website magnetbrains.com, मिलते हैं next video में, thank you, thank you very much, hello everybody, this is दिगरास सिंग राजपूत, welcome to magnetbrains, इस video में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस video में हम पढ़ेंगे Russian economy के बारे में, Russian economy क्या है, क्यों पढ़ेंगे, चलो मैं सम जाता हूं, देखो पिछले वीडियो तक हम लोगों ने Russian Empire को समझा, हमने देखा कि अच्छा Russian Revolution में क्या क्या हुआ था, अब जो भी हुआ था तो उसके पीछे में background पढ़ना भी जरूरी है, एक background भी तो समझ में आना चाहिए, क्यों हुआ है, clear है, तो अब हम वही इस video के पढ़ने वाले हैं, जैसे मैं आपको बता देता हूं कि हम पिछले वीडियो में क्या बताया था आपको, हमने पिछले वीडियो में ये बताया था, कि जो socialism की ideology यूरोप में फैली तो उसके लिए ground था यूरोप में, तो वैसे अगर रश्या में Russian Revolution आता है, which was being triggered by the socialist ideology, तो र चलो revolution लाते हैं, revolution आ गया, उसके पीछे कारण रहा होगा, पूरा का पूरा background रहा होगा, तो वह background आपको इन दो, मतलब इन topics के सुरू clear हो जाएगा, Russian economy और Russian society, तो जो आपको topic दिया है book में, economy and society, उसे दो पारट में split कर लेते हैं, economy, economy एक वीडियो में पढ़ लेंगे, society, society एक वीडियो में पढ़ लेंगे, ठीक है, इस पर direct question भी ऐसे आता है, कि explain the conditions which led to the revolution, economic conditions, explain the societal conditions which led to the Russian revolution, या फिर what was the condition of Russian economy and society which led to the Russian revolution, तो आपको यह धिहान रहना है कि economic और social condition ने revolution लाने में बहुत important role play करा था, अब हम वही पढ़ेंगे तो, economy क्या थी और societal conditions क्या थी, clear है, तो start क अब लिए agriculturalist economy, Russian economy की बात कर रहे हैं, Russian economy जो थी तो वो agriculturalist economy थी, क्या समझ में आए आपको इससे, इससे simple सी चीज़ यह समझ में आती है, कि रशिया में अधिकतार लोग किस sector में engaged थे, agriculture sector में, जैसे हम देखें 85% population was engaged in the agriculture sector and this proportion was much more as compared to the western Europe countries, ठीक है, western Europe countries मतलब क्या है, कि अगर तो no doubt, यहाँ पे भी लोग क्या थे, यहाँ पे भी लोग agriculture sector में engaged थे, ठीक है, लेकिन यहाँ पे जो proportion था population का, 30% सा 40% तक लोग engaged थे, लेकिन वही आप रशिया में देखते हूँ, तो रशिया में कितने लोग engaged है, 85% लोग engaged है, तो इस संस में क्या है, इस संस में एक बहु प्रड्यूस करता है, ठीक है, फुट ग्रीन वगरा जो है, खुब प्रड्यूस होता है, उसके लिए एक फेक्टर यह भी कि जमीन जादा है, लेकिन उस समय पे, majority of the population was engaged in agriculture sector, ठीक, उस समय पे आप कोई software engineer तो बनते नहीं थे, कि उनके पास दूसरा occupation भी रहे, सारे लोग अ कि market as well as for their own needs, अब जब इतने सारे लोग engaged हैं, तो market के लिए भी खूब produce करेंगे, और अपनी personal needs के लिए भी खूब produce करेंगे, मतलब खूब खाएंगे पियेंगे वो खुद भी, और दूसरे देशों को भी क्या करेंगे, बीचेंगे, तो इस sense में क्या हो रहा है, इस sense में Russian economy जो है, तो agricultural economy है, core agricultural economy है, जहां पे agriculture sector से उनके पास पैसा भी आता था, और अधिकतर लोग agriculture sector में engaged भी थे, अब देखो कहा है, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन आप बोलोगे कि industrial revolution यूरोप में आ चुका था, तो इसका कही ना कही impact रशिया पे तो रहा होगा, अब रशिय यह सारी चीज़े industries की बढ़रत रहेगी, तो industries का क्या scene था, तो अगर देखते industries का scenario तो वो ऐसा था कि industries were found in pockets, इसका मतलब क्या है, कि इससे industries को इस तरह से pocket में से निकाल लिया जाता था, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है, this is just an art of writing, एक लिखने का तरीका है बस, कि industries were found in pocket, मतल industries were found in pockets, मतलब industries कम थी, कम थी मतलब कि कुछ ही areas थे जैसे Petersburg और Moscow, Petersburg और Moscow को समझते हम कहां पे यह, तो यह देखिए, यह है Moscow, clear, और यह है Saint Petersburg, तो यह areas जो है, यह leading industrial areas थे, यहाँ पे कुछ industries पाई जाती थी, ज्यादा industries थी भी नहीं रशिया में, अब यहाँ पे जब कुछ industries प but most of the production was carried by craftsmen, अब craftsmen कौन है, craftsmen मतलब क्या है कि जो छोटे-छोटे कह सकते है कि कार खाने होते हैं आपने देखा होगा, कि जहाँ पे छोटे level पे production हो रहा है, तो अधिकतर production इस तरह से होता था, जैसे अगर आप 10th class में जाएंगे नहीं जब, तो आप और पढ़ेंगे इस sector जादा मजबूत था, छोटे level पे काम जादा होता था, वही चीज यहां पे भी हो रही है कि, major industrial area, Peterburgs, Moscow ये थे, no doubt, लेकिन अभी भी जो major production हो रहा था, तो it was being carried out by craftsmen, अपने-पने कार खानों में छोटे-छोटे level पे produce करते थे, और वो पूरी country के लिए produce कर लिया करते थे ठीक, फिर क्या होता है 1890s, देखो, अब 1890s के साथ में क्या होता है, railways का expansion start होता है, railways expanded, ठीक है, कहाँ पे रशिया में पढ़ रहा है तो रशिया में railways expand होती है, अब railways के expansion के साथ में ही क्या होता है, railways के expansion के साथ में foreign investment increased, अब देखो क्या है, foreign investment का concept समझाता हूँ, कि मतल इन ने प्लांट सेट अप करेगी तो यह क्या कर रही है फॉरें इंडेस्ट्मेंट लेकर आ रही है अब इंडिया में क्यों आएगी अगर इंडिया में सारी फैसलिटीज मिलेगी मार्केट मिलेगा ठीक है तो अब जब रश्या में क्या होने लगा है रेल्वेस अच्छा है वहाँ पर इंडेस्ट्रीज लगाना ठीक रहेगा है मतलब घाटे का सौधा नहीं होगा तो उस संस में क्या होता था कि जो रेल्वेस का एक्सपैंशन स्टार्ट होता एटीन एंटीज के बाद मरशिया में तो उसके बाद में फॉरें इंवेस्ट्मेंट आना साथ में कैसे स्टार्ट हो का आगा समझ में रेल वेएक्स्पैंडेड इसका मतलब क्या है कि अब लोग फॉरें इंवेश्ट्मेंट लगाएंगे तो इंडस्ट्रीज भी बढ़ेगी अब जब इंडस्ट्रीज बढ़ना इस्टार्ट होती है तो उससे उसका इंपड़ेक चार गुना बढ़ गया तो यह सारी चीज़े हुई यह आप देख रहे हैं कि इंडस्ट्री बढ़ रही है अब क्या होता है let us see something about these growing industries अब जो इंडस्ट्री बढ़ रही है तो इन growing industries के बारे में देखते हैं क्या सोचा होगा आपने कि इंडस्ट्री बढ़ी है तो सब कुछ इतना लोगों के पास पैसा आजाएगा लोग फरारी में घूमना स्टार्ट कर देंगे यह सारी चीज़ों होंगी नहीं ऐसा नहीं हुआ था industries बढ़ी no doubt prosperity आई होगी economy बढ़ी होगी लेकिन उसके कुछ negative impacts भी रहे क्या वो मैं समझाता हूं आपको most industries were private property of industrialist अब जो industries लग रही थी तो कौन लगा रहा था industries वही वाली बात है इसके पास पैसा होगा वह इंडस्ट्री लगा लेगा तो यहां पर private property थी इंडस्ट्री ठीक है जो private industrialist owners थे उन लोगों ने जगा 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 जाके अपनी industries लगाना start कर दी है अब industrial owners ने इंडस industries लगना start हुई थी, coal ठीक है मतलब coal production start हुआ तो iron and steel production start हुआ था तो यह industrialist जो private industrialist थे जो owners थे उनका एक ही motive होता था क्या profit maximization अब इस चीज को जड़ा connect करो पीछे से, कहां से connect करो गया आप Karl Marx की ideology के साथ में, क्या बोला था Karl Marx ने कि जो industrial owners होते है जो capitalist society होती है वहां पे basic objective क आता है उनका profit maximization, profit को maximize करना उनका basic objective होता है, तो profit maximization was their basic objective और उसके चलते क्या होता है, उसके चलते वो workers से ज्यादा काम करवाते तो यह सारी चीजे होती थी, workers को बहुत ज्यादा परिशानियों को सामना करना पड़ता था, अब आप सोचोगी कि क्या government कुछ नहीं कर रही को, लेकिन government work to ensure minimum wages and limited hours of work, ठीक है, मतलब government ने काम किया कि यह दिया जाए लोगों को, क्या minimum wages दी जाए कम से कम, और working hours जो रहें, तो limited hours of work रहें, यह सारी चीजे करने के लिए government ने सोचा, लेकिन क्या होता था, लेकिन often these rules were broken, तो जो factory inspectors वगएर रहते थे, तो वो इन rules को पोड़ा जाता था, ज्यादा लंबे समय तक काम करवाया जाता था, कम wages दी जाती थी, सारी चीजों होती थी, अब जैसे आप यह कुछ फोटोग्राफ में देख सकते हो, कि जो industry में काम कर रहे हैं, महलाई भी होती थी, अभी हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है पुरुष भी ह होते थे, महलाई भी होते, तो यह सारी लोग जब काम करते थे, यह सारी लोग जब काम करते थे, तो उसके चलते क्या था, उसके चलते इन लोगों को बहुत hardship का सामना करना पड़ता था, क्योंकि आज की तरह नहीं कि आज आज आपको multinational companies मिलेगी, जो अपने employees का पूरा ध उन regulation को भी क्या कर दिया करते थे, तोड़ दिया करते थे, आगया समझ में यह तक, फिर आगे देखते हम, तो कैसे तोड़ते थे, तो long working hours up to 10 hours, ठीक है, 16 hours तक चले जाता था था, ठीक, यहाँ पर लिखना भूल गया, 16 hours, 10 hours, ठीक, तो इस तरह से क्या होता कि long working hours होते थे, आइडेली क्या देखते हैं, आज, आज के समय में कितना ideal working hour होता है, लोग 8 घंटे काम करवाते हैं, लेकिन उस समय 16-16 घंटे, सीधे double, 14 घंटे, 16 घंटे अगर काम करवा होगे आपके चीज़े, तो वो क्या होगा, वो एक तरीके से, अगर हम समझें उस चीज़ को, तो व एक तरह से क्या है, वो एक तरह से exploitation है workers का, ठीक है, काल मार्क्स के ideology के साथ relate करते चलना, सीधी चीज़े, कि profit maximization जिसके चलते workers को exploit किया जाता है, जो welfarement of worker की बात होती, वो नहीं सोची जाती है, workers were accommodated in rooms, dormitories, etc, ठीक है, अब इस चीज़ को समझो क्या है, कि ऐसे नहीं कि बह बहुत जादा सफर करना पड़ता था, workers को कैसे सफर करना पड़ता था, तो rooms तो बहुत कम मिलते थे, अधिक तरह से dormitories वगेरा बना दी जाती थी, जहां सिर्फ सोने का वो रहता था, कि एक worker सो सकता है, कि करके से workers सारे सो जाते थे, उठते थे, काम करते थे, तो इस तरह स सोच रहोंगे कि काम कर क्यों रहा है थे तो सर, जब इनकी condition खराब थे, फिर क्यों काम कर रहे थे, बिलकुल सभावी के question आना, लेकिन दूसरा कुछ option भी तो नहीं था, उनके पास, दूसरा option भी नहीं था, अब जीवन यापन करना है तो कम से कम खाने के लिए, कहीं से खा और poor houses, तो बहुत सारी लोग इस तरह से गरीवी में जी रहे हैं, ठीके, charitable kitchens जो चलते थे, वहाँ खाना खाते थे, तो living condition बहुत ज़्यादा क्या थी, miserable थी, तो इसके आदमें, workers sleeping in bunkers in dormitory, in pre-revolutionary Russia, they slept in shifts and could not keep their families with them, तो जो जो workers in industries में काम करने आते थे, तो उनको shift में सोन जाएंगे, इसे shift में सोना पड़ता था, families को अपने साथ नहीं रख सकते थे, छोटी जगा होती थी, limited जगा होती थी, कोई facilities नहीं होती थी, आगे और हम बुरी condition के बारे में पढ़ेंगे हम, ठीके, तो इस तरह से हम देखेंगे कि Russian economy में, no doubt agricultural economy थी, industries भी बढ़ना स्टार् condition थी workers की, वो बहुत जादा miserable थी, तो इस संस में मैंने आपको economy वाला part बता दिया, आप हम क्या करेंगे, society को भी समझेंगे कि society का composition कैसा था, तो next video में हम वही पढ़ने वाले हैं, इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं, magnetbrains.com पर class 4th से class 12th तक सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics, एक arranged format में available हैं, जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हों, download कर सकते हैं, feel free to visit our official website magnetbrains.com, मिलते हैं next video में, thank you, thank you very much, hello everybody, this is दिग्रास सिंग राजपूत, welcome to magnetbrains, इस video में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस video में हम अगला part जो है हमारा Russian society, पिछले वीडियो में मैंने आपको Russian economy के बारे में बताया, कि क्या economic composition था, किस sector में कितने लोग काम करते थे, और उनकी condition क्या थी, हमने जो पिछला सब कुछ पढ़ा है, तो उससे आप एक चीज़ तो सीख गए होंगे, कि workers जो थे, वो क्या थे, workers एक तरह से हैं, कि बहुत miserable life जी रहे थे, और अब उस miserable life के चलते क्या है, कि वो demand कर सकते हैं revolution के लिए, क्यों, क्योंकि कारल मार्क्स के ideology के हिसाब से, जो जो उनने बोला था, सब कुछ fit हो रहा था, exploitative nature था, capitalist, industrial owners का, workers सफर कर रहे थे, तो वो बिलकुल socialism के ideology, अगर कोई उनके बारे मे बात करता है, उनके भले के लिए बात करता है, तो उस थरफ attract होंगे ही होंगे, ठीक है, अब society देखते हैं कि society कैसे appropriate थी, socialism, ideology को adopt करने के लिए, clear है, start करते हैं, workers migrated from village and settled in cities, अब workers को क्या होता था, कि अगर गाउं में जैसे, गाउं में से क्यों migrate हो रहा है, वो भी में बताता इसके लिए भी समझातों किया है, कि वरकर्स जब गाउं से आये, ठीक है, गाउं से एक वरकर आया, वो city में settled हो गया, फिर उसको क्या होता था, कि ऐसा भी नहीं कि सारे वरकर्स को equally treat किया जाता था, क्यों नहीं किया जाता था, क्योंकि वरकर्स में division कैसे कर दिया गया था वरकर्स में division ऐसे कर दिया गया था, कि वहां की जो society थी हुए, consider करती थी कि जो metal वरकर्स है, metal वरकर्स मतलब iron and steel की industry में काम करते हैं, ठीक, तो metal वरकर्स consider themselves as aristocrates among other workers, aristocrate मतलब क्या होता जो राजा महराजा ruling class जो है, ठीक है, तो ये metal वरकर्स अपने आपको क्या मानते थे, वो दूसरे वरकर्स के compare region में, जैसे कोई worker है, जो क्या कर रहा है, वुडर industry में काम कर रहा है, ठीक है कोई worker है, जो क्या कर रहा है, textile industry में काम कर रहा है, तो इन वरकर्स से अपने आपको उपर कौन समझता था, metal workers, क्यों समझते थे भई, ठीक है, तो simple सी चीज थे, अपने आपको aristocrate consider, या फिर अपने आपको इन लोगों से उपर इसलिए consider करते थे, क्योंकि इन लोगों का काम थ्रह सा skills मांगता था, ठीक है, metal industries में आपको काम करना है, तो आपको काम करते आना चाहिए, और उसकी demand जादा रहती थी, तो इस तरह से हम क्या देखना है, कि workers migrate कर गए, और cities में आने के बाद में, वो उनकी skills के basis पर क्या कर दिया गया है, उनने डिवाइड कर दिया गया, तो workers ऐसा नहीं कि सारे workers एक जैसे कोई अपने आपको उपर consider करता था, कोई अपने आपको नीचे consider करता था, जैसे हमने देखा metal workers की condition में, फिर क्या होता है, कि अब women भी आई होगी, महलाएं भी आई होगी, तो महलाएं भी आई थी बेशक, ठीके, women made up 31% of the factory labor force by 1914, 1914 आते आते जो पूरी factory में जितनी भी total workforce थी, जितने भी लोग काम करने वाले थे, तो आप देख सकते हैं, लगबग 33% हो गया, ठीके, क्योंकि 31% जो महलाएं थी, मतलब जो पूरी workforce थी, उसमें 31% कौन थी, महलाएं थी, महलाएं काम करती थी इंडस्ट्री में, लेकिन यहाँ पे एक problem क्या थी, but they were paid less than men, ठीके, जो payment दी जाती थी किसे, female gender को, female gender को जो payment दी जाती थी, वो male gender से कम दी जाती थी, अब कम क्यों देते थे, क्यों discrimination होता था इनके साथ म मतलब क्या है कि एक mindset ऐसा रहता है कि नहीं, male are, देखो, stereotype नहीं करना है, आपको, मैं सिर्फ समझाने के लिए बता रहूँ, ऐसा सोचा जाता था क्या, कि male जो हो ज्यादा superior है, female से, तो इसके चलते क्या है, कि यह consider किया जाता था, कि इनको काम करवा रहा है, हम तो पैसे भी कम देंगे, और यही work, या फिर कह सकते है, wage disparity जो है, तो यह wage disparity आज भी देखने को मिलती है, कैसे देखने को मिलती है, wage disparity कि आज भी कहीं कि industries में ऐसा होता है, कि female को क्या दिया जाता है, कम पे किया जाता है, तो वो कारण उसका simple सा यह कि patriarchal सोच होती है, एक ऐसा mindset बन जाता ह कि हाँ, जो male है वो जादा आगे होते है, जादा उपर होते है, female से skill उने पैसे भी जादा दिया जाना चाहिए, और female कम होती है, male से नीशे होती है, इस कारण से उने पैसा कम दिया जाना चाहिए, तो यह सिर्फ mindset है, मैं support नहीं करता हूँ इस चीज को, ठीके, तो यह हो ग तो workers में no doubt division है, मानते हो इस चीज को agree करतो मेरे साथ, तो Russian society में क्या था, workers का division था, अब workers का division होने के बावजूद भी क्या था, no doubt division were there, but workers did unite to strike work, strike work क्या है, लेकिन जब बात आती थी धरने की, ठीक है, बात धरने की आती थी, कि हमें प्रदर्शन करना है, हमें क्या करना है, तो उस समय पर सारे workers एक साथ इखटे हो जाते थे, जैसे मैं आपको example देता हूँ, 9th A और 9th B जो है, तो आप 9th A और 9th B के बीच में टशल चलती रहती है, 9th A बोलती है कि नहीं हम आगे निकल जाएंगे, 9th B बोलती हम आगे निकल जाएंगे, तो इस बीच में आपस में दोनों की बनती भी नहीं होगी, 9th A 9th B के लेकिन क्या होता है, किसी volleyball competition हो रहा है आपकी school में, तो अब क्या है कि आपका 9th A 10th के बीच में competition होना, तो अब क्या होगा कि आपके बीच में division है, 9th A 9th B के बीच में division है, लेकि no doubt, अगर बात आती है किसी और से लड़ने की, मतल लेकिन ये division क्या होता, इस division के बावजूद भी, अगर strike करने की बात आती थी, अब strike क्योंकि ये industrial owner के against में करेंगे, तो उस समय पर सारे लोग एक साथ हो जाते थे, तो at times unity was being seen among them, देखने को मिलता था समय समय पर कि हाँ, सारे workers unite हो जाते थे, आया समझे है, वो बताना चाह चलो, अब आगे क्या देखते हैं, against the employer, strike किसके against करेंगे, तो strike करने के लिए जब united होते थे, they used to get united against the employer on the dismissal of their demand or work conditions, ठीके, अगर employer क्या करता, उनकी demand नहीं मानता था, उनकी work conditions इंप्रूव नहीं होती थी, तो इन सारी चीजों के लिए क्या करते थे, इन सारी चीजों के ल 26 से 1897 के बीच में, तो वहाँ पर हमने देखने को मिला कि सारे workers एक सांथ united हो गए, फिर metal industries में strike हो थी during 1902, तो वहाँ पर भी सारे लोग इखटे हो गए, तो इस तरह से, basically अगर आप देखोगे, आप Russian society को समझोगे, किस time period में, Russian society को आप समझते हो, late 19th century में, मतलब 19th century complete होन जाते थे, women का भी participation था, उनको पैसे कम दिये जाते थे, उनका division होता था, किस के against में, employers के against, मतलब जो उनके मालिक होते हैं, अगर उनकी demand नहीं मानते थे, या फिर उने कम wages देते थे, उनकी working conditions को improve नहीं करते थे, तो ठीक है, तो यह हमने देखा, यह city वाली बात होगी, कि Russian society city में कैसी थी, अब अगर हम देखते, Russian society in countryside, कि Russian society जो rural area था, जो गाउं थे, तो गाउं में कैसे थी, अभी पहले पिछली slide का आपको वह समझा देता हूं, कि गाउं से लोग क्यों migrate कर गए होंगे, गाउं से लोगों का migrate करने का simple सा कारण यह था, कि जैसे most of the properties were owned by nobility, the crown and the Orthodox Church, तो जो अपर स्ट्रेटा है society का, तो प्रॉपर्टी ओन उनने करके रखी थी, जाधा तर, अब पीजन्स के वाद में छोटी-छोटी प्रॉपर्टी होती थी, उरो ने सोचा कि यहां से छोड़के हम काँ जाते हैं, शेहरों में चलतो, फेक्ट्री में काम करेंगे, यह खेती किसान ही करेंगे, तो पीजन्स कल्टिवेटेड मोस्ट ओफ दी लेंड, लेकिन वट वही वाली बात, बट मोस्ट ओफ दी प्रॉपर्टी वर ओन बाए नोबलिटी, दी क्राउन एंड और ओर्थोडोक्स चर्च, तो अधिकतर जो प्रॉपर्टी थी, उस प्रॉप अपर स्टेट्स जो थे, जो अपर स्टाइटा है, वो लोग जादा प्रॉपर्टी को अपने अंडर में लेके बेटे थे, यूरोप में भी, तो अब यूरोप में भी यही सीन चल रहा था पूरा, तो इसके चलते क्या होता था कि पीजन्स, वही मैंने आपको बताई, बह पीजन्स और पीजन्स कि बेशन्स इनखा कि स्केल वेशन्स Bengalгорulations में लेकिन यहां पर ऐसा नहीं था, यहांपे पीजन्स भी धिवाइडेंग थे, बनादार मार्कर्स थ 날 ही थे, पीजन्स भी धिवाइडेंग थे, पीजन्स किस बेशे इसस प्शन्स कि तरह कारते थे, क अ और दूसरे की फील्ड पर जाके काम करना लेबर की तरह और कुछ पीजन्स जो थे तो इनके पाथ थोड़ी बहुत जमीन थी तो अपनी खुद की खेती करते थे तो इस संस में क्या है इस संस में जैसे हमने देखा इंडस्ट्री में वर्कर्स डिवाइड़ थे उसी तरह से में पीजन्स भी डिवाइड़ थे कुछ पीजन्स के अपनी खुद की खेती होती थी तो वह थोड़े ऊपर अपने आपको कंसीडर करते थे कुछ पीजन्स किसी और क्या एज लेबर काम करते थे तो अपने आपको नीचे कंसीडर करते थे तो इस तरह से कौन अब इस चीज को समझो, पहले मैं आपको समझा देता हूं, क्या होता है, कि रुशिया में अगर हम देखें, तो पीजेंट हैं, पीजेंट किसके साथ मिलके काम करते थे नॉबेलिटी के साथ में, नॉबेलिटी मतलब कौन है, कि वो सारे अमीर लोग सोसाइटी के है, जिन ल लोग हो गए कौन वो लोग हो गए nobility तो अब रश्या में क्या होते थे कि जो पीजन्स थे रश्यान पीजन्स लिखनों को मिल गया था कि उनकी रिस्पेक्ट कर दिया करते थे क्यों क्योंकि हमने अगर आपको ध्यान हो तो अब एस येस मेरा भी वगयरा पड़ा था तो नोबेलिटी ने भी किसका साथ दिया था पीजन्स वगयरा का थार्ड स्टेट का साथ दिया था तो वहां पे मतलब नोबेलिटी कहीं कहीं साथ देती थी तो वहां के पीजन्स क्या करते थे रिस्पेक्ट करते थे किसकी रिस्पेक्ट करते थे वहां के पीजन्स रिस्पेक्ट करते थे वहां के नोबल्स की लेकिन रश्या में ऐसा नहीं था रश्या में ऐसा क्यों नहीं था सवाल य अब देखो क्या है, सारी property यहां पर किस ने ओन करके रखी थी, सारी property रशिया में जादा तर यह मैंने बता है, owned by nobility, the crown and the orthodox church, और Russian peasants के पास बहुत कम property होती थी, तो Russian peasants चाहते थे क्या, Russian peasants wanted the land of nobles, वो चाहते थे कि nobles की land छुड़ा लो बस, और कुछ मत करो, nobles एक बार land लेने के हम तो क्या हो जाएगा, सारे लोगों की परिशानी खतम हो जाएगी, और उसी के साथ साथ में nobles होते थे, तो nobles जादा किस से जुड़े हुए थे, nobles जादा जुड़े होते राजा के साथ में, और राजा अत्याचारी, कौन था सार निकोलस टू, तो उसके चलते क्या है कि लोग पसंद नहीं करते थे, किसे? nobles को, यहाँ के peasants इसलिए यह statement लिखा, peasants had no respect for nobilities, unlike it was observed during French Revolution in Britannia, clear है? तो अब यहाँ पर ऐसा question बन सकते थे, in-depth question यह बन सकता है, मैंने आपको broad out time तो बता दी कि question यह बनेगा, Russian society, Russian economy को explain करने को पुछा जाएगा, लेकिन अ लिखना है क्यों क्योंकि वहाँ के जो peasants थे, France के, वो इसलिए respect करते थे, वहाँ के nobles की, क्योंकि वहाँ के nobles ने उनकी लड़ाई में, उनकी मदद करी, यह सब यह सब यहाँ हमने देखा, और उसी के साथ दूसरी चीज क्या है, कि Russia के peasants इसलिए नहीं करते थे, because Russian peasants wanted the land of nobles, ठीक है, और nobles जो थे, वह ज्यादा राजा के साथ में जुड़ा हुए थे, तो इन सारी चीजों के चलते, peasants और nobles में कभी बनती नहीं थी, clear है, यह हो गया, अब देखो, यहाँ पे क्या है, Russian peasants were different from other European peasants, एक और चीज यहाँ पे आ गई, कि European peasants और, जो other European peasants, मतलब France, Germany, यहाँ के peasants को अगर आप देखोगे, तो उनके comparison में, Russia के जो peasants है, वो अलग थे, अलग कैसे थे, उनके चार आँखे थी क्या, नहीं, चार आँखे नहीं थी, अलग essence में थे, they worked by pulling their land together, and then, and then dividing the output according to the needs of individual, जैसे हमने क्या पढ़ा था, Karl Marx के ideology पे फिर से चले जाओ, Robert Owen क ideology पे फिर से चले जाओ, वो क्या बात करते हैं, cooperatives की बात करते थे, वो क्या बोलते थे, कि सारे लोग एक साथ मिलके काम करें, और अपनी जरूरतों के हिसाब से बाट लें, तो Russian peasants जो थे, तो वो naturally इस तरीके से क्या थे, naturally वो एक तरह से क्या देखने को मिलता था, जैसे ह पूरा इक साथ मिला लेते थे, सारी जमीन को एक सांथ मिला लेते थे, सारी जमीन को एक सांथ मिलाते थे, कम्यून बनाते थे, मीर, ठीक है, they work by pulling their land together, उनका जो कम्यून रहता था, जो पूरा एक सिस्टम बना लिया, उन्होंने, उसको मीर कहते है, Russian language में, तो वो पूरा ए खटा करते थे फिर एक साथ खेती करते थे and then dividing the output according to the needs of individual और फिर जितना भी produce होता था उसे हर individual की need के हिसाब से क्या कर लिया जाता था तो यह सिस्टम रहता था किसका यह सिस्टम रहता था रश्या में जो पीजन्स थे उनका काम करने का और इस तरह से यूरोप के दूसरे पी फोटोन पीजन्स जो है वह क्या है इस सेंस में रश्यान पीजन्स अलग होने किस से अलग होने थे थे एसस में रश्याइन पीजन्स एक प्रशोब्ति एक सब्रेगराप नहीं होतेता Chief अब शूप्षस से किस बने हों किन और था फॉट Am society पूरी पड़ी, Russian economy पूरी पड़ी, हमने Russian economy में ये देखा कि किस तरह से जो workers थी, उनकी condition बहुत जादा miserable थी, क्या-क्या composition था, ठीक, फिर Russian society पे हमने देखा, तो किस तरह से society में division था, no doubt, division था workers के बीच में, division था peasants के बीच में भी, उनका जो काम करने का तरीका था, कम्यून में, मीर में काम करने का तरीका जो था, तो वो अलग था, clear है, तो ये सारा सब कुछ हमने पड़ा, अब इतना सारा सब कुछ पढ़ने के बाद में, Russian society को, Russian economy को पढ़ने के बाद में, I hope आपको एक basic, मतलब आप क्या कर पारे हो, dots को connect कर पारे हो अब, कि Russian society was favorable, या फिर Russian society was aligned with the idea of Karl Marx, Robert Irwin, socialism का जो idea है, तो उस idea के साथ में aligned थी Russian society, workers के sense में भी देख लो आप, ठीके, peasants के sense में भी देख लो आप, यहाँ पे जो conditions डेवलप हो रही थी, वो भी revolution के लिए fertile ground provide कर रही थी, कि परिशानी थी लोगों को, ठीके, तो इन सारी चीजों के चलते क्या आप, धीरे से socialism के ideology जो है, वो रशिया में popular होते चले ही आएगी, तो अब हम next video में यही पढ़ेंगे, कि किस तरह से socialism के ideology, रशिया में जो है वो popular होते चलेगी, आया समझ में यहाँ तक ठीक है, इस chapter के notes आप हमारी official website, magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, magnetbrains.com पर class 4th से class 12th तक, सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के sub-topics, एक arranged format में available हैं, जिने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हों, डाउनलोड कर सकते हैं, feel free to visit our official website, magnetbrains.com, मिलते हैं next video में, thank you, thank you very much. Hello everybody, this is DIGRAS SINGH RAJPOOTH, welcome to Magnet Brains. इस video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस video में हम पढ़ेंगे socialism in Russia, क्यों पढ़ेंगे? आईए समझाता हूँ. पिछले वीडियो तक मैंने आपको क्या बताया है? पिछले वीडियो तक मैंने आपको समझाया है कि किस तरह से जो रश्या की socio-economic condition थी, मतलब रश्या की economy और रश्या की जो social condition थी, they were creating a favorable ground for revolution. Revolution कैसे आएगा? पैरों से चलके? नहीं. Revolution आएगा किसी ideology की basis पे. Socialism ideology थी, तो अब हमने देखा कि वहाँ की जो economy, वहाँ की जो society थी, they were supporting socialism ideology. ठीक है, socialism की जो ideology थी, उसे support कर रहे थे. तो अब हम यही देखते हैं कि socialism रश्या में किस तरह से expand होती है. ठीक है? स्टार्ट करते हैं. ठीक है? बिफोर 1914, all political parties were illegal in Russia. क्यों? समझाता हूँ मैं आपको. इस समय तक 1914 के पहले तक क्या चल रहा है? कौन rule कर रहा है? rule कर रहा है वो uncle Sir Nicholas II. ठीक है? Emperor rule कर रहा है, मोनार्की चल रही है यहाँ पे. अब राजा जैसे चाहेंगे वैसा होगा. तो राजा ने बोलकर रख दिया था कोई भी political party नहीं बनाएगा मेरे अगेंस्ट में. क्यों? क्योंकि राजा को डर लगता था, political parties बनेगी, revolution आ जाएगा, हटा के फेक देंगे हम एक जगा. तो उस सेंस में राजा ने हमेशा यह बोला कि कोई भी political party नहीं बनेगी. मतलब, political parties were illegal in Russia. अब क्या होता है? कि Russian Social Democratic Workers Party, Russian Social Democratic Labour Party भी लिखा जाता इसे. तो यह party बनाई गई थी, कब founded in 1898. अब आप भी इस तरह से सिर्क वजा रहे होंगे अपना, ठीक है? और सोच रहे होंगे कैसे, illegal था फिर party कैसे बना ली? तो भाई यह बहुत सारी चीज़ां illegal होती है, illegal होती लेकिन हो रहे ही है न वो, तो वो कैसे होती है? secretly होती, illegal तरीके से होती है, तो वही चीज़ यहां पर होई. Due to government policies, it operated secretly as an illegal organization. तो पार्टी तो बन गई थी, पार्टी कप बन गई थी, 1898 में ही बन गई थी, इस अलाव कप किया है, 1914 में लेकिन इतने सालों तक चुप-चाप, चोरी-चुपे क्या करती थी, illegal तरह से काम करती थी पार्टी, कौन सी? Russian Social Democratic Workers Party, इस पार्टी को ध्यान रखना, यहां पर workers की तरह labor भी आ जाता है, यह labor की तरह भी use किया जाता है, मतलब labor word use कर लेते हैं, आपकी book में workers लिगा तो हम workers पढ़ रहे हैं, तो यह जो पार्टी थी, इस पार्टी को ध्यान रखना है, क्योंकि आगे इसमें split होने वाला, जो हम पढ़ेंगे अभी, clear next video में, तो अब देखो क्या होता है, इस तरह से एक party बनाई गई है, जो क्या काम करती थी, दिखती बात है, जो socialism ideology को support करती थी, यह जो party का काम था, इस party का काम था, workers के बीच में, city जो थी, तो जो कह सकते हैं, जो urban areas है, वहाँ पे यह party का काम ते newspapers print करती थी, लोगों को aware करती थी, socialist ideology के बारे में, तो इस तरह से सारा काम करती थी, यह party, अभी क्या होता है, कि कुछ Russian socialist जो थे, वो लोग Russian peasants को लेके कुछ सोचते थे, क्या सोचते थे, तो कुछ Russian socialist का, तो को समझते चलना है, यहाँ पे, Russian socialist मैंने बोला है, मतलब, वो सार Russians जो socialism के ideology को support करते हैं, अभी इन में division हो जाएगा, ध्यान रखना, तो कुछ Russian socialist जो थे, वो क्या बोलते थे कि Russian peasants are natural socialist, पिछले वीडियो को recall करो, मैंने बताया थे ना कि वो Russian peasants को naturally socialist क्यों मानते हैं, वो natural socialist क्यों मानते हैं, तो उसके पीछे कारण है, क्या, because of their custom of dividing land periodically, तो Russian peasants मैंने बताया था कि सारे peasants अपनी land को एक साथ पुल कर लेते थे, फिर जो produce होता था उसे divide कर लेते थे, तो यह उनका custom था, अब यह custom किस ideology के साथ में match हो रहा है, यह custom socialism की ideology के साथ में match हो रहा है न, तो उस sense में कुछ जो Russian socialist थे, उन लोगों का सोचना था, कि Russian peasants का है, य आया समझ में, therefore it was believed that peasants would be the main force of revolution, तो ऐसा माना भी जाता था कि अगर revolution आएगा, तो peasants इलाएंगे, क्योंकि peasants के अंदर वो characteristics देखने को मिल रही है, कौन सी characteristics देखने को मिल रही है, peasants के अंदर characteristics देखने को मिल रही है, naturally socialist बनने की, आया समझ में, तो यह argument थी कुछ Russian socialist की, आ होता है कि even आपको बता है जो Russian Social Democratic Workers Party है, यह जो पार्टी है तो इसका काम कहाँ पे था, countryside, rural areas को नहीं, urban areas में ज्यादा काम था, और peasants ने भी अपनी एक socialist party बना ली थी, लोगों ने उन्हें पंप कर दिया कि यहां, तुम तो naturally socialist हो, revolution तुम ही लेके आओगे, peasants को बोला गया, तो peasants ने अपनी एक अलग political party बनाई, formation of socialist revolutionary party in 1900 by peasants, यह भी secretly काम करेगी, ठीक है, 1914 के पहले सारी parties illegal थी, illegal होने के बावजूद, लेकिन सारी parties जो बन रही थी तो secretly illegal तरह से ही काम कर रही थी, clear है, तो यहां पे क्या होता, formation of socialist revolutionary party, यह किस ने बनाई यह, peasants ने बनाई है, कब ब अब देखो क्या है, मैंने जो बोला ना कि इस argument को किसी ने counter करा, Lenin ने counter करा था, तो क्यों किया था, अब देखो, social democrats आ गया है, social democrats मतलब क्या है, दो लोग है, social democrats disagreed with socialist revolutionaries, socialist revolutionaries मतलब peasants के लिए यूज किया गया, जो peasants वाला group था, जो जादा violence में जादा विश्वास रखते थे, ठीक है, तो social, socialist revolutionaries क्या बोलते थे, कि peasants are naturally socialist revolutionaries अगर आएगा, तो peasants लेके आएंगे, वो ऐसी सोच रखते थे, और इस सोच से disagree कौन होता था, इस सोच से disagree होते थे, social democrats, social democrats, social democrats मतलब जो, क्या, जैसे जो Lenin की party थी, मतलब जो Lenin का group था, उन लोगों का ऐसा सोचना था, social भीड के नहीं, हम क्या करेंगे, एक organized protest के form में change लाएंगे, तो वो Lenin वाले ideology, तो social democrats disagreed with socialist revolutionaries, आगया समझ में, तो इस social democrats क्या करते थे, disagree होते थे, socialist revolutionaries के साथ में, किस बात पे, over the fact that Russian peasants are naturally socialist, इस fact के उपर वो उन से disagree जाते थे, जैसे, हमने देखा कि, क्या बोलते थे, जो socialist revolution socialist हैं, जिसे हमने रुशियन socialist के नाम से discuss किया पिछली slide में, वो ये बोलते थे, ये naturally socialist है, peasants, लेकिन इस चीज को counter किया social democrats, उन्होंने बोला, नहीं, ये लोग naturally socialist नहीं है, क्यों नहीं है, क्योंकि Lenin felt that peasants were not one united group, Lenin का ऐसा मानना था, कि इतने भी peasants है, ये peasants one united group नहीं है, ज साथ नहीं आएंगे, ठीक, और क्या बोलते थे Lenin, some worked as a worker and employed worker, तो कुछ क्या करते थे, worker की तरह काम करते थे, and some employed workers, जो बड़े peasants होते तो अपने काम पे रख लेते, कुछ worker को, जो भी peasants होते थे, और कुछ छोटे peasants होते तो worker की तरह काम करते थे, तो इनके बीच में क्या आपस में ऐसा नहीं है, एक दूसरे से वो क्या है, एक दूसरे से गुस्सा है, या फिर एक दूसरे के अगेंस्ट है, यहाँ पे एक दूसरे के अगेंस्ट है, rich और poor क्या हो गया, opposite pole हो गया, rich एक तरफ रहेंगे, तो poor क्या रहेंगे, poor एक तरफ रहेंगे, clear, तो संस में क लेनिन का यह argument था कि peasants were not one united group और जो आप यह argument दे रहे हो किस से बोला socialist revolutionary से कि naturally socialist है, peasants, naturally socialist है, यह revolution लाएंगे, तो लेनिन न उस चीज़ को counter कि उस चीज़ को गलट है आया, बोला कि नहीं अगर revolution आता है, तो revolution peasants नहीं लाएंगे, revolution कौन लाएंगे, workers लाएंगे, peasants क्यों नहीं लाप आएंगे, क्योंकि peasants are not one united group, therefore this differentiation यह जो differentiation उनके बीच में rich poor का, कोई worker है, कोई employer है, तो this differentiation within them, within them मतलब peasants, didn't allowed peasants to be a part of socialist movement, इसी के चलते हैं, जो socialist movement, जो revolution आना है, तो वो peasants नहीं लाप आएंगे, आगा है समझ में, आप देखो क्या है, तो यहाँ से division स्टार्ट हो जाता है, कि Lenin का जो point of view था, वो थोड़ा अलग था, compare किया जाए, जो socialist revolutionaries थे, ठीक है, तो Lenin को support भी अभी हम देखते हैं, आगे जादा मिलेगा, कारणवारन सब समझाओंगा मैं आपको, यहाँ तक समझ में आ गया, यहाँ तक क्या समझना क्या था, इसमें अगर एक बार recall करें हम सारी चीजों को, तो socialism in Russia में हमने देखा किस तरह से political parties बनना स्टार्ट होती है, और इन parties के बाद में फिर हमने वहला argument समझ लिया, इस पर कोशन अगर ऐसा आता है, कि why Lenin disagreed with the fact that peasants could bring the revolution in Russia, तो वह आपको मैंने समझा दया क्योंकि Lenin का मानना था, peasants are not one united group, आ गया समझ में, यहाँ तक हमारा यहाला topic complete होता है, अब मैंने आपको जो बताया, आपको क्या कि आगे जाके split देखने को में लगा है इन ideology के बीच में, तो वही split हम समझेंगे, बॉल्शविक क्या है, मैंशविक क्या है, क्योंकि उस पे specific question भी बनता है, और socialism in Russia, जैसे socialism ideology evolve हो रही है न, तो उसमें एक important role play करती है, यह जो split होती है दोनों के बीच में, बॉल्शविक, मैंशविक, किस party में split होगी तो party भी आपको समझा देते हैं, यह जो party है न, Russian Social Democratic Workers Party, यह आगे जाके दो parts में बढ़ जाएगी, दो parts में बटेगी, वही सारी चीज़े हम next video में पढ़ने वाले हैं, इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं, magnetbrains.com पर class 4th से class 12th तक, सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics, एक arranged format में available हैं, जिने आप बहुत इसे पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, download कर सकते हैं, feel free to visit our official website magnetbrains.com, मिलते हैं next video में, thank you, thank you very much, hello everybody, this is दिगराश सिंह राजपूद, welcome to magnetbrains, इस video में क्या पढ़ने वाले हैं, इस video में हम पढ़ेंगे bolsheviks and mensheviks, क्या हैं bolsheviks और mensheviks, पिछले video को जड़ा recall करो, पिछले video मे देखाता है कि Lenin की सोच कुछ अलग थी, ठीके, अब इस अलग सोच के कारण क्या होता है, कि चीजें और बदल जाती है, कैसे बदलती है, वो में आपको समझाता हूँ, अभी ये specific video बनाने के पीछे कारण क्या है, इस पर direct question आता है, what are the difference between bolshevik and mensheviks, ठीके, explain bolshevik, explain mensheviks, अब आपको ध्यान रखना है, इस video में आपको उस question का answer मिल जाएगा, clear है, हम क्या पढ़ रहे है, मतलब broad hitting हमारी वही है, socialism in Russia, कि Russia में किस तरह से socialism धीरे धीरे अपनी जड़े फैलाता जा रहा है, parties बन गई थी, अब उन parties में कैसे split होती है, अलग-अलग, वो मैं आपको Bolshevik हो जाता है, और दूसरा हो जाता है, मेंशविक, Bolshevik क्या होता है, मेंशविक क्या होता है, तो एक बात बतातो हमें, आपको Russian language में Bolshevik का मतलब होता है majority, और मेंशविक का मतलब होता है minority, तो अब आप समझी गए होंगे, कि यह जो Bolshevik है, यह जो हमारी party थी, Russian Social Democratic Workers Party, इस party का majority part है, और यह जो है, इस party का minority part है, तो split होने के बाद में इस तरह से कुछ बढ़ जाते है, लेकिन यह Russian language में majority minority कहा जाता है, अगर समझे तो कभी-कभी मेंशविक के पास भी ज्यादा strength हुआ करती थी, कभी-कभी Bolshevik के पास भी ज्यादा strength हुआ करती थी, फिर दोनों में majority faction headed by Vladimir Lenin, ठीक है, Vladimir Lenin lead कर रहे थे, यह नाम है अंकल का, बहुत सी बार देख चुके फोटो भी और नाम भी याद हो गया होगा आपका, he believed that party should be disciplined and should control the number and quality of its member, इनका यह मानना था, simple सी चीज थी, कि जो Russian Social Democratic Workers Party है, इस party को क्या किया जाए, इस party को, मतलब ऐसा नहीं कि सब को ल साथ में कुछ, जैसे इनके opinions ही है थे कि workers should be the force of revolution, पीजन पे जादा focus नहीं करते, तो इस perspective से क्या है कि Lenin का एक अलग mindset था और उस mindset को follow करने वाले एक अलग लोग थे, और जो majority faction था, वो इनके साथ था Lenin के साथ में, ठीक है, फिर अगर देखें, इधर मेंशिविक वाला, तो आपकी book में नहीं दिया है, फिर भी मैं आपको general knowledge के लिए बता रहा हूँ था कि आप relate कर पाओ, तो जो दूसरे बचा हुआ fraction था, another fraction of the party headed by Julius Martov, यह है Julius Martov, तो यह Lenin के against में आवाज उठाते बोलते हैं कि नहीं नहीं, Lenin का ऐसा बोलना ठीक नहीं है, peasants को भी जोडो, जितने लोग जोड सकते हैं, उतने लोग जोडो, जर्मनी में जिस तरह से socialism का काम चल रहा था, बोल रहा थे कि हम जर्मनी वाली line पे काम करेंगे, ठीक है, तो he, मतलब इनके जो followers थे मैंशेविक के, Julius Martov के, तो they believed that party should be open to all, as in Germany, जर्मनी के जो हमने देखा था, German Social Workers Party जो थी तो उस party से क्या था, उस party से relate करते थे, बोलते थे कि हम वैसी party बनाना है अपने को भी, तो उसके चलते क्या है, कि अब एक wing है, The Russian Social Democratic Workers Party, अब इसका एक mindset होना चीए, अलग अलग leaders होगे, अलग अलग सोच वाले, तो उसके चलते क्या होगा, उसके चलते कहीं न कही disparity develop हो इस split happened in 1903, तो 1903 में split हो जाता है, इस party में इस Russian Social Democratic Workers Party हो उसके चलते क्या होता है, उसके चलते दो blocks बन जाते हैं, दो blocks बन जाते हैं, बोल्शविक का और मेंशविक का, ठीक यहाँ पर एस लगा देते हैं, तो बोल्शविक का एक block बन गया, एक मेंशविक का block बन गया, और बोल्शविक का lead कर रहे थे, वल्दमिर लेनिन, और जो मेंशविक party थी, मेंशविक block था, उसे lead कर रहे थे, कौन? Julius Martov, यह हो गया, हाँ तक समझ में आ गया, तो आप इसे relate करो कहा आपने पिछले वीडियो से कि socialism हम जो यूरॉप देख रहे थे, तो वहाँ पे हमने देख लिया है कि किस तरह से जो support है, socialism का, वो रशिया में भी बढ़ गया, ठीक है, मैंने अभी शायद पहले यूरॉप कह दिया, तो उसे रशिया करेक्ट कर लीजएगा, तो रशिया में भी क्या है, वो support बढ़ जाता है, clear है, तो यह सारी चीज़े हो गई है, अब हम आगे दे ग्राउंड है, वो मैं आपको आप नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ, clear है, तो इस चाप्टर के notes, आप हमारी official website, magnetbrains.com पर जाकर, बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते है, magnetbrains.com पर class 4th से class 12 तक, सभी subjects, सभी chapters, और सभी chapters के subtopics, एक arranged format में available है, जिने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते है, समझ सकते हो, डाउनलोड कर सकते है, feel free to visit our official website, magnetbrains.com, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you, thank you very much. तो अब हम देखते हैं कि पहली बार जो चिंगारी की बात की जाती है, कि पहली बार जो पहली अप्राइजिंग कब देखने को मिली थी, कि लोगों ने change की demand की हो, ठीकें, तो वही हम समझने वाले हैं इस वीडियो में पूरा, इस वीडियो को देखने के बाद में आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि जो 1905 revolution था, तो उसके लिए background क्या था, तो अगर मैं यह कहूँ कि हम यह जो turbulent time लिखा है, इस चीज़ को इस वीडियो में समझ लेते हैं कि कैसे चीज़े जो थी वो सब कुछ सही नहीं था, सब कुछ जो भी हम सोच रहे थे कि रश्या में बदलाओ आएगा तो बदलाओ के लिए जो change की जरुवत थी, बदलाओ के लिए जो ground की जरुवत थी, तो वो यहां से मिलता है आपको, ठीक है, स्टार्ट करते हैं, Russia was an autocracy, पहले एक चीज़ और समझाते हो, turbulent time मतलब क्या है, कि बहुत उपर नीचे हो रही है चीज़े, stable नहीं है, तो वो turbulent time है, तो ऐसा क्या हुआ था कि इस time को turbulent time कहा गाया, 1905 revolution के पहले की बात, या फिर कह सकते ground पढ़ते हैं, तो Russia was an autocracy, autocracy मतलब क्या होता है, autocracy मतलब यह होता है कि ऐसा system rule का, जहां पर सब कुछ एक आदमी के हिसाप से चलता है, just manner में होता है, जो ruler है वो जै अपने हिसाप से सारी चीज़े चलाना, तो Russia was an autocracy, the Tsar was not subject to parliament, Tsar Nicholas 2 जो राजा थे, he was not subject to parliament, अपने हिसाप से चीज़े करते थे, उन्हें जो ठीक लगता था वो कर लिया करते थे, Parliament के लिए वो कोई responsible नहीं होते थे, कि Parliament बनाई भी है, तो Parliament से discussion नहीं करना हुने, ठीक है, को 1% centric होने के चलते हैं, राजा autocratic होगा, राजा सब कुछ अपने हिसाप से करने लगें, clear, यह हो गया, अब मुझे बताइए आप, कि being a citizen अगर आज हमारे देश में ऐसा हो जाता है, कि सारी power एक इनसान में दी जाए, वो एक इनसान अपने हिसाप से सारा सब कुछ करे, तो क्या लोग इस से खुश थे, नहीं, लोग खुश नहीं थे, ठीक है, बिलकुल, मतलब आपने सही आंसर अपने मनी मन में दे दिया है, वो क्या है, no, liberals, social democrats, social revolutionaries, तो जितने भी अलग-अलग groups हमने पड़े हैं, कि वो चाहे, menshevik हो, bolshevik हो, कोई भी हो, उनके बीच में जो की लोग, continuously demand करते थे और, continuously demand करते थे, तो अब आपको एक ground समझ में आ गया, कि रशिया में जो भी चल रहा था, autocratic rule चल रहा था, उस rule से खुश कोई नहीं था, खुश कोई नहीं था, और उसी के साथ में क्या था, सारी लोग demand चाहते थे, मतलब change चाहते थे, change की demand कर रहे थ क्या demand थे, उनकी constitution चाहते थे, strong parliament चाहते थे, यह सारी चीजों की demand रखते थे, अब इस तरह की सोच जो थी change चाह रहे थे जो लोग, जो constitution की demand कर रहे थे, parliament की, तो यह सिर्फ liberal, social democrats या social revolutionaries नहीं थे, और भी जितने दूसरे लोग थे, वो भी support करते थे इस चीज को, they were supported by nationalists, nationalist nationalist कौन होते हैं, मैंने starting में बताया था, आपको, जो nation, nation की feeling को लेके चलते हैं, की nation एक साथ होना चाहिए, वो सारी चीजों होना चाहिए, तो एक social democratic nationalist नेशनलिस्ट भी हो सकता है, तो in general हम क्या कह रहे हैं, कि हर देश भक्त ये चाहता था, ठीक है, हर राष्ट्रवादी ये चाहते थे, तो जादेदिस्ट कौन थे, Muslim reformers in Russian empire who wanted to modernize Islam, ठीक है, तो जितने भी Muslim reformer थे रशिया में, जो रशिया की population एक section है, उसमें Muslim reformers जो थे जो इसलाम को modernize करवाना चाहते थे, जो orthodoxy चली आ रही थी Islam में, रशिया में, उसे बदलना चाहते थे, तो उसके जो, मतलब इस ideology को रखने वाले, इस तरह इस चीज़ पर काम करने वाले जो लोग थे, वो जादिदिस्ट थे, ठीक है, तो अब क्या होता है, अभी इस slide से हम क्या समझे इतना, कि राजा autocratic था, राजा से कोई खुश नहीं था, सब बदलाव चाहते थे और जो बदलाव चाह रहे थे उपर नीचे हो रहा है, तो इस समय पर बदलाव आ सकता है, ठीक है, बदलाव आ सकता है, और बदलाव के लिए हमने देखा पहला कारन तो autocratic rule बन जाएगा, कि राजा का rule बहुत autocratic है, लोग उससे खुश नहीं है, तो यह autocratic rule along with bad economic conditions, bad economic conditions क्या है ये, तो वो भी समझातों मे economic conditions क्यों खराब हो रही थी, तो ये दोनों चीजों ने मिलके क्या किया, समय को और ज्यादा turbulent बना दिया, समय को और ज्यादा fragile बना दिया, कि हाँ revolution लाने के लिए या फिर कह सकते हो, कि लोगों के अंदर जो outburst था अभी तक का, जो घुस्ता और ने जमा करके रखा था, वो बनार खटेंगे, February revolution और October revolution यही Russian revolution है, तो वह इस perspective से क्योंकि इसको control कर लिया गया था इस moment को, लेकिन February revolution और October revolution को control नहीं किया गया था, तो उस perspective से revolution उतना ज्यादा कुछ दे नहीं पाया था, लेकिन फिर भी एक significance तो रहता ना, यह जैसे आप Indian national movement पढ़ते हैं, तो revolt of 1857 से ह आजादी नहीं मिली, ठीके, हमें आजादी नहीं मिली थी, लेकिन हम फिर भी उस revolt of 1857 को क्या करते हैं, बहुत जादा प्रेस करते हैं, उस revolt को हम बहुत important मानते हैं, क्यों important मानते हैं, क्योंकि हमें पता है कि पहली बार हमने आवाज उठाई थी आए समझ में, आप जैसे क पहले match को याद रखते हो वही चीज यहां पर थी कि पहली चिंगारी मिल गई तो अब क्या होता है यह आपको मैं बतातों कि bad economic conditions क्या थी ठीक है इन दोनों चीजोंने क्या किया इन दोनों चीजोंने टाइम को और tribunal बनाया revolution के यहां से demand start होती है अब bad economic condition क्यों थी वह मैं आपको समझाता हूँ, during 1904, prices of essential goods rose, जो essential goods होते है, essential goods क्या होते है, जो आपको खाना चाहिए, food grains, वो essential है आपके जीने के लिए, तो इन सारे essential goods की price जो है, वो क्या हो रही थी, बढ़ रही थी, कब बढ़ रही थी, वो सारी चीज़े बढ़ रही थी, 1904 के बाद में, क्यों बढ़ रही थी, वो मैं आपको समझाता हूँ, जैसे क्या होता है, कभी-कभी weather के कारण, ठीके, जो जैसे, कहा लिजे कि हाँ पर agriculture economy थी, हमने basic पढ़ा था, कि prominent क्या था, agriculture sector prominent था, अब अगर मान लो मौसम खराब हो जाता है, crop failure हो जाता है, तो उसके चलते क्या होता है, उसके चलते महंगाई बढ़ेगी, तो यहाँ पर वही हो रहा था, कि 1904 के टाइम पर यहाँ पर लड़ाई भी चल रही थी, जो essential goods होते हैं, food grains वगरे यह साही चीज़े, इनकी कीमत बढ़ गई, अब इनकी जब कीमत बढ़ गई थी, लोगों की जो real wages थी, वो decrease हो गई, यह real wages वाला concept में आपको समझाता हूँ, देखो क्या होता है, कि आपको जैसे मैं 10,000 रुपे दे रहा हूँ, लेकिन 10,000 रुपे में परिवार नहीं चल पाएगा, आज से 10 साल पहले चल जाता था, क्यों, क्योंकि 10 साल पहले क्या थी, जो essential goods थे, उनकी कीमत क्या थी, कम थी, आज महंगाई भी बढ़ गई हैं, तो पैसे तो आपके वही हैं, 10,000 तब भी थे, 10,000 आज भी थे, लेकिन आज आज आपकी real wages क्या हो गई हैं, आज आज आपकी real wages कम हो गई है, आयाज से ने तो वहीं यहाँ पे हुआ, कि लोगों को पैसे मिलना कम नहीं हुए थे, लोगों को पैसे उतना ही मिल रहे थे, लेकिन क्योंकि essential goods की कीमत बढ़ गई है, अब आज आपको एक लाग उपे देते तो और आप मार्केट में जाते हो तो आप पतल अगर आपको कि 50,000 रुपे क्विंटल आपको गिहू मिलेगा तो क्या है आपको इंकम तो बहुत है आपकी लेकिन आपकी real wage क्या हो गई है कम हो गई है तो यह real wage का concept है क्योंकि महंगाई बढ़ी तो महंगाई बढ़ने के कारण जो real wages थी वो कम हो गई real wages कम कितनी हो गई by 20% अब इसके चलते क्या होता इसके चलते economic conditions जो होती है वो बिगड़ने लगती है ठीक है तो autocratic rule along with bad economic conditions लोगों को economically बहुत जादा मजबूर feel कर रहे थे लोग कमजोर feel कर रहे थे तो उसके चलते क्या है इसे कहा गया है bad economic condition इन सारी चीजों के चलते क्या है इन सारी चीजों के चलते बहुत सारी workers organization associations जो बन रहे थे तो इन associations की हमेशा क्या डिमांड रहती थी कि wages को बढ़ा जाए वर्किंग आर्स को कम किया जाए तो और उस समय में जब economic condition खराब हो रही है तो लोगों को ऐसा दिख रहा था workers को ऐसा दिख रहा था कि यार यह हमारे लिए काम कर रहे हमारे हमारे upliftment की लिए आवाज उठा रहे है तो उस सेंस में क्या है कि अब जब परेशानी है तो जब आदनी विमार होता तब डॉक्टर के पास जाता ना ऐसी थूरी नहीं चले जा तो कि चलो आज injection लगवा क्या देंक तो उसी तरह से यहाँ पर विया कि workers जो परिशान थें तो इन वरकर्स की membership बढ़ते चले गई workers membership leverage Association रोज अब इसके चलते क्या है कि worker की जो association थी उनकी पावर बढ़ रहे थी ठिके वरकर्स की जो association थी वह ढ़ Почему strong होता जा रही थी यहाँ अब क्या होता है one day when four member of assembly of Russia ठीक है अब ये assembly of Russia क्या है मतलब एक association है तो one day when four members of assembly of Russian ये पूरा है assembly of Russian workers were removed from putilov iron works ठीक है अब थोड़ा इस statement को पहले समझादों इसमें terms क्या क्या है देखो चार members थे ठीक है चार members कहां के assembly of Russian workers तो ये एक और association है जिसे हमने देखा workers के associations बढ़ते जा रही थी तो एक workers की association थी उसके चार members को remove कर दिया गया कहां से एक putilov iron works एक industry थी उस industry में से चार लोगों को हटा दिया गया निकाल दिया गया बाहर निकाल दिया गया अब देखो क्या है एक तो economic condition खराब दूसरा लोग परिशान थे ओटो क्रिटिक रूल से उपर से industries वाले और जादा क्या कर रहे है नात में धम कर रहे हैं तो इन्होंने क्या कर दिया अब देखो अब आप बोलोगे कि lane नहीं अप रहा नहीं चैता है लुग्राजा को क्यों भ banget कर रहे है क्यों आथी थी तो इनके चलते प्याए इनके चलते लोग बड़े नाَّbeep sat की बनवा दे तो इसके चलते लोगों के अंदर और जादा आउट प्रस्ट था अब क्या होता है तो जब यह चार मेंबर्स को हटाए जाता है ठीक है पुटिलोव आइरन वर्क्स में से तो उसके चलते आप लोगों ने बोला बस इनफ इस इनफ उस तरह से और टैन थाओजन वर्कर इंसेंट पिटर वर्क्स वेंट ऊन इस ट्राइक तो सेंट पिटर वर्कस में थी यह पुटिलोव आरन वर्क्स तो यहां कई दसाजार वर्कर पर निकल गए कि नई हमें काम नई करना है ठीक है इस चले गए अब यह जैसे फोटोग्राफ दिया गया त अब जब लोगgas ready ड़ैए तो इस ट्रैक पर गए होंगे इन लोगों की diment के रही होगी इन लोगों की demand रही होगी demanding reduction in the working hours मतलब strike भालों की डिमांड यह थी कि आप हमारी working hours को सबसे आठ अब किसी को बिनिकाल दे खरступ है कि 8 hours में convert कर increase in wages, हमारी wages बढ़ना चाहिए, improvement in working condition, तो यह सारी चीज़े होना चाहिए हमारे साथ, ठीक है, यह सारा changes वो demand कर रहे थे, तो I hope अब आपको यहां तक चीज़ें समझ में आ गई है, कि background क्या रहा होगा, 1905 का जो revolution आएगा, तो इस revolution में जो turbulent time की बात की गई है, तो time turbulent कैसे हो गया, आया समझ में, अब यह strike धियान रखना, इस strike से ही हम देखेंगे कि कैसे bloody Sunday वाला incidence होता है, क्योंकि वो specific question मनेगा, कि bloody bloody Sunday में क्या हुआ था, तो explain, या फिर narrate the whole story of bloody Sunday, और bloody Sunday से ही 1905 revolution को कहा गया है, मतलब bloody Sunday के incidence के बाद ही 1905 revolution आता है, तो आप वो सारी चीज़ें हम next वीडियो में पढ़ लेंगे, तो आपको क्या हो जागा, यह background clear हो गया, तीक है, background पर question आता है कि what were the conditions which created a turbulent time during the 1905, तीक, तो 1905 5K ताइम पर turbulent condition क्यों बन गई, तो autocratic rule, bad economic condition, bad economic condition क्यों थी, autocratic rule क्या था, ठीक है, और कैसे, जो लोग, लोगों की demand क्या थी, उसमें पर लोग strikes पर अगर उतर रहे थे, तो क्या demand करके ला रहे थे, ठीक है, next video में हम bloody Sunday वाला incidents पढ़ने वाले हैं, इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains. magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, magnetbrains.com पर आपको class 4th से class 12 तक, सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics, एक arranged format में अविलेबल हैं, जिनने आप बहुत आसानी से पर सकते हैं, समझ सकते हों, डाउनलोड कर सकते हैं, feel free to visit our official website magnetbrains.com, मिलते हैं next video में, thank you, thank you very much, Hello everybody, this is दिग्रास सिंग राजपूद, welcome to magnetbrains. economic conditions जो थी, वो बहुत बुरी होते जा रही थी, फिर उपर से सोने पे सुहागा क्या हो गया लोगों के लिए, कि 4 workers को remove कर दिया गया, अब workers की जो associations थी, वो मजबूत होते जा रही थी, तो उन्होंने क्या कर दिया, strike कर दी, strike में उन्होंने कुछ अपनी demands रख दी, अब इस date, जब change की demand की जा रही थी, तो लोग अलग अलग तरीके से strike कर रहे थे, तो अब procession of workers led by father gapon, ठीक है, तो क्या होता है कि जब लोग demand की, मतलब change demand कर रहे थे, कि change चाहिए, हमें change चाहिए, तो उस समय पे father gapon एक इनसान थे, यह है उनका सुन्दर सा photo, ठीक है, तो father gapon ने क् अपने साथ कुछ लोगों को इखटा किया, कुछ लोगों को इखटा किया, मतलब एक procession बनाया, एक procession याने एक जथा निकल के जा रहा था, एक group निकल के जा रहा था, तो एक procession को वो lead करते हुए, लेके गए कहां पे and reached winter palace, अब ज़रा आप सोच रहोंगे, father gapon घूमने फ इखाँगा विसमें, यह winter palace है, ठीक है, यह winter palace, तो यह procession कहां पहुच जाता है, winter palace में पहुच जाता है, अब यह winter palace में क्यों गए होंगे, राजा के सामने क्यों गए होंगे, अब राजा के सामने इसलिए नहीं गए कि राजा को बधा ही देने गए होंगे किसी चीज की, वो demand चाह रहे थे न, तो procession, demand जो हमने पिछले वीडियो में, पिछली slide में देखा था, कि देवा demanding reduction in working hours, ठीक है, working hours में क्या चाह रहे थे, reduction चाह रहे थे, और इस तरह से wages बढ़ना चाहिए, यह सारी चीजे, तो इन सारी demands को लेके father gapon, अपने procession के साथ में, अपने logo के सा में कहां पहुच जाते हैं, winter palace पहुच जाते हैं, winter palace में पहुच के वो अपनी demand प्लेस करते हैं, अब जब वो अपनी demand रखते हैं, राजा के सामने, तो राजा बड़ा अच्छा था क्या, राजा ने बोला, हाँ, बदलाओ कर देते हैं, हम तो तुम जैसा बोलो कि वैसा कर इस प्रोसेशन के उपर अटैक करवा दिया, जब इस प्रोसेशन के उपर अटैक हुआ, तो अब ये लोग तो बिचारे सीधे साधे थे, हाज जोड़के धरना निकाल रहे थे, ऐसा तो नहीं कि ये भी बंदूक हतियार लेके चलेंगे, कि आज राजा हमारी बात निमानेग से इन लोगों के उपर हमला करवाया, घृक है, और 100 वरकर से ये जो जईक होना पड़ा, अब क्या होता है कि ये जो इवेंट हुआ, बलडी संदेका, मतल्ब ये जो पुरा इवेंट हुआ, जहांपर इस प्रोसेशन के उपर हमला किया गया, फादर गैपान के उपर हमला क कर रहे हैं अब इस इंसिदेंस को आप सोच रहांगे ब्लडी संडे क्यों बोला है तो वह मैं आपको समझाता हूं ओल इस हैपेंड ऑन 22nd January 1905 1905 22nd January को हुआ यह ठीक है दे डे वाउस संडे ओई जो दिन था यह दिन संडे था अब संडे होने के कारण क्या है यह देर्फो इस वौल इपिसोड आपि इस पूरे अपिसोड को first को बिलडी संडे कहा घाया अब आपको बिलडी संडे थो समझ में आ गया इस आपने क्या लिखा bloodει संडे 1905 वण तो आप स्यप्ल टो सोच रहा होंगे कि bloody summay का इसंडे का इंसू इस 2005 का revolution क्यों कहा गाया है तो उसके पीछे कारण है देखो क्या कारण है कारण यह है सिंपल सा bloody Sunday started the series of events तो bloody Sunday के बाद में बहुत सारे events start हो जाते events ऐसा नहीं कि cultural performance चल रही है dance गाने events मतलब और ज्यादा strikes की intensity और तेज होगी लोगों ने demand को अपनी और ज्यादा तेज कर दिया अभी तक सिर्फ workers participate कर रहे थे अब दूसरे लोग भी participate करना start कर देंगे क्यों क्योंकि bloody Sunday ने लोगों को जैसे हमने देखा था आप इंडिया national movement के बारे में थोड़ा सा जानते तो जलिया वाला बाग के कारण जलिया वाला बाग जो इंसीडेंस हुआ था उसके बाद में non cooperation moment start किया गया था क्यों क्योंकि लोग जलिया वाला इंसीडेंस जो हुआ जब जनरल डायर ने बहुत सारे आजाने कर दिया आजाने क्या कर दिया कि उस प्रोसेशन के उपर हमला कर दिया तो अब क्या हो गया आप लोग और जादा है गुस्सा हो गया लोगों के अंदर और जादा क्या हो गया और फूट के बाहर आने लागा कि आप तो बदलाव चाहिए तो bloody sunday सब्सक्राइब के बाद में बहुत सारे इवेंट्स एक साथ स्टार्ट होते हैं यह जो इवेंट्स बहुत सारे स्टार्ट होते हैं तो इन्हीं इवेंट्स को क्या कहा गया गया समझ में तो 1905 revolution यह bloody sunday इंसिदेंस के बाद में जो दूसरे और इवेंट्स मतलब इस्ट्राइक्स और लोगों ने डिमांड अपनी तीज कर दी यह सारा सब कुछ हुआ उसे 1905 revolution कहा गया वाट हैपेंड इनिट क्या हुआ 1905 revolution में तो 1905 revolution में सब जगा स्ट्राइक्स होने लगी अभी हमने देखा सिर्फ सेंट पिटर्सबर्ग में जो चार मेंबर्स को अटाया था वहां से चालूई यह कहानी तो अब पूरे पूरे कंट्री में स्ट्राइक्स हो गई है ठीक है यूनिवर्सिटीज वर क्लोस डाउन अब यूनिवर मतलब लोगों को नागरिकों के अधिकार नहीं हमें अजाद ही नहीं है और इस कंडिक्शन में हम नहीं रह सकते हैं राजा के साथ में तो यूनिवर्सिटीज क्लोस हो गई हैं स्ट्राइक्स हो रही हैं पूरी कंट्री में all over the country लॉयर्स डॉक्टर्स इंजिनियर्स अं अ अब जो डिमांड थी अब वो एक वाइड मासस से आ रही थी एक कह सकते हैं कि एक बड़े ग्रुप से डिमांड आ रही थी यह फोटोग्राफ से जैसे जो बता रही कि बलडी संडे का जो इंसिडेंस था इनको यह लोग वीचार गिर गए ठीक है गोलिया चल रही है पुल समझ में आ गया कि अमने ट्रिवलेंट टाइम समझा और फिर संडे से कैसे रही वोसमझा लोग किस तरह से डिमांड करते ही सबको सम्झा अब आप सोच रहे हों गया फिर आप अपने मन में मैं कुश्चिन आपके मन में डवलप हो गया होगा कि इस आरी चीजों का रिजल् वाइदा है bloody sunday 1905 revolution से question आता है तो आप यहां से एक answer आपको मिल गया अब अगर question इस तरह से और sub-topic में आता है क्या कि what were the impact what was the impact of 1905 revolution ठीक है what changed after 1905 revolution तो वो क्या है वो सारा आपको आपको नेक्स वीडियो में बताऊंगा clear है और in general अगर question आता है in general question मतलब क्या है सीधा question पूछ लिया explain the reasons for the 1905 revolution what happened in 1905 revolution and what were its impact 5 marks में पूछ लिया तो तीनो वीडियो के content को आप club कर सकते हो एक साथ तीनो वीडियो के content को club करोगे जो आपने पढ़ा है तो आपको पांश माक्स वाला answer भी बन जाएगा आया समझ में चलिए तो अब नेक्स वीडियो में हम पढ़ेंगे इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं magnetbrains.com पर class 4th से class 12 तक सभी subjects सभी chapters और सभी chapters के subtopics एक array format में available है जोने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हों download कर सकते हैं feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं नेक्स वीडियो में thank you thank you very much hello everybody this is दिग्रास सिंह राजपूत welcome to magnetbrains इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे impact and aftermath of 1905 revolution आप समझेगा इस चीज को जरा अच्छे से आप कि 1905 revolution जो है उसका impact क्या रहा उसके बाद में क्या हुआ 1905 के बाद में वो सारा सब कुछ आपको इस वीडियो के थूँ क्लेर हो जाएगा पिछले वीडियो तक हम लोगोंने क्या समझ चुके हैं पिछले वीडियो तक हम लोगोंने समझ चुके कि 1905 revolution था क्या और उसके होने का कारण क्या था मतलब उसका background और कैसे हुआ bloody Sunday वाला incidence यह सारी चीज़े हम पढ़ चुके हैं अब यह हम देखते हो उसका result क्या हुआ कि जो 1905 का revolution हुआ था देखो तो 1905 revolution के बाद में government क्यों मतलब जो राजा थे राजा के उपर बहुत जादा pressure क्रेट कर दिया किसने जो revolutionary forces थे मैंने आपको बताया कि आप सिर्फ workers ही प्रोटेस्ट नहीं कर रहे थे वरकर्स के साथ में student unions भी थी उनके साथ में दूसरे professional जैसे lawyers doctors, engineers यह सारे लोग भी थे सभी लोग change चाह रहे थे क्या change चाह रहे थे क्या आप constitution लेया हो राजा बहुत हो गया अब ठीक है आप parliament लेया हो बहुत हो गया तो उस तरह से सब change चाह रहे थे और उस change के चलते क्या एक मतलब यह जो change का pressure create किया था किसने revolution ने तो under pressure of revolution सार allowed creation of an elected consultative parliament or Duma अब मैं आपको समझाता हो क्या तो अब यह pressure create हुआ राजा के उपर राजा ने बोल दिया कि अब लोग तो सुनी नहीं रहे मानी नहीं रहे तो मुझे दिखती बात है जैसे अब आप पानी सरसूपर जाने लगेगा तो आपको क्या करना होगा आपको आपको आजादी दे दी चलो ठीके लोग बोल रहे हैं Parliament Parliament Constitution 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 चिला रहे हैं तो आपको आजादी दी एक Parliament बनाओ ठीक है वो Parliament Constitution बना लेगे आपके लिए और यह elected consultative होगी मतलब राजा उस Parliament से consult करके काम करेगा Parliament की और राजा की पावर कॉप क्या कर दिया लग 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 रहा जाता है अभी कंफ्यूज नहीं होना कि दूमा क्या है ठीक है दूमा मतलब क्या है वहां की Parliament जैसे मैंने आपको क्या बताया था जर्मनी वाले चाप्टर में राजी समें दी राइस ओफ हिटलर में कि जो जर्मनी की Parliament थी जर्मन पार्लेमेंट का नाम क्या है रिस्टै क्वाजी लेजिसलेटिव फंक्शन क्वाजी लेजिसलेटिव मतलब क्या है कि यह कभी-कभी कुछ-कुछ इशूस प लोग ही बना सकती थि यह वो ni ठीक है और क्या थी यह कंसलियोर पामेंट थी राजा के जो भी डिसीजन ली ए जाएंगि तो राजा से कंसल्ट करेगी को अपने opinion बताईगी राजा के opinion लेगी तो इस तरह से एक elected consultative quasi legislative function के साथ में पार्लेमेंट बनाई गी है जिसका नाम था डूमा ठीक है वहां की Russian Parliament चलो ठीक है आप देखो क्या होता है अब आप सोचे रहों कि राजा इतना अच्छा कपसे हो गया कि उसने पार्लेमेंट बना दिये और पार्लेमेंट के साथ में पावर भी शेयर कर लेगा अपनी तो राजा इतना अच्छा नहीं था राजा ने क्या देखा अभी अब इसली होते हैं जैसा होता ना दिकतर क्या करता है हम कुई पर्डॉक्ट खरीदते हैं हो प्रडॉक्त यूज्जा नि यह चाहते थे कि उनकी प्रकार की कॉई यह पाल्यमेंट तो अभी उन्हों ने इसलिए बनाई थी था कि क्या हो एक समय तक थोड़ा ही जो प्रेशर हो रहा है क्या कर सके हम रिलीस कर सके लेकिन फिर आप जब उन्होंने देखा कि यार ये पार्लेमेंट जो इलेक्टेट पार्लेमेंट बनाए गई थी पहली वाली फर्स्ट डुमा वो तो हमारी पावर के उपर चेक लगाने लगी है तो राजा ने क्या कर दिया उससे डिजॉल्व कर दिया सेकेंड डुमा की और इलेक्शन होते हैं अब सेकेंड डुमा जो एलेक्टेट होती है तो यसी प्लान मना रही है और इस ground पे क्या किया गया है, second duma को भी हटा दिया गया, second duma भी हट गई है, ठीक है, आप देखो क्या है, after a period of time, second duma was also dissolved and third duma was formed, अभी आप लोग सोच रहोंगे, राजा की mentality देखती हुए, कि क्या guarantee है कि अब ये third duma जो बनाई है, ये चल जाएगी, राजा first को भी तो हटा राजा तो राजा तो राजा है, ठीक है, तो इस चीज की guarantee है, मतलब क्या guarantee है कि ये चलेगी, तो ये चलेगी, क्यों चलेगी, क्यों चलेगी, क्यों चलेगी, क्यों कि because third duma was packed with conservative politicians and liberals and revolutionaries were kept out, अब देखो क्या है, ये इसलिए चलेगी क्योंकि ये राजा की अपनी parliament थी, conservative parliaments, conservative politicians जो थे, ये पूरे भर दिये गए थे third duma में, ठीक है, third duma was packed with, मतलब third duma में जो भी members थे, वो सारे conservative politicians थे, and liberals, liberals भी यहां ठीक है, खुली सोचे, नहीं, ये यहां थे कितना, and liberals and revolutionaries were kept out, liberals और revolutionaries को जाने ही नहीं दिया, liberals चींज चाहते थे, और revolutionaries चींज चाहते थे, तो liberals और revolutionaries को parliament में जाने ही नहीं दिया, मतलब parliament के जो members थे, जो third parliament, third duma बनी थी, third duma के members में, कोई भी liberals नहीं थी, कोई भी revolutionaries थे, तो राजा के against में कोई जाय गई ही नहीं, आया था मझ में, और ये जो third duma बनी थी, तो अगर आप history में इंटरस्टे थे तो एक चीज बतात है, अलग-अलग duma को राजा dissolve कर रहा है, और क्या सकते हैं, अपने हिसाब से duma बना रहे है, तो उस समय पर what was the trade unions and committees doing, जो हमने देखा कि जो 1905 का revolution आया, जो bloody sendo आया, तो वो सारा सब कुछ trade unions, या फिर जो workers की associations थी, जो committees थी, उन्होंने लाये थे, तो अभी वो सब चुप क्यों थे, तो देखो, सिंपल सी बात है कि 1905 के time period में ही थोड़े समय तक trade unions वगरा चलती रही, फिर उसके बाद में trade unions को illegal declare कर दिया, ban कर दिया, trade associations, workers association, जो भी था, सब को बंद कर दिया, तो राजा ने, तो राजा ने क्या करा, systematically इस चीज़ों पर command पाई है, यह चीज़ तो मानना पड़ेगी, 1905 की revolution के बाद में बापिस से command अपने हाथ में लेने में, राजा ने बहुत सही logic लगाया, राजा ने बहुत सही तरीके से कर लिया, और वो होता भी है, तो अब 1905 से 1914 तक, 1914 क्यों क्यों कि रहा हूँ कि क्या war होगी 1914, वो first world war, तो first world war तक सब कुछ normal चलता रहेगा, राजा कुछ नहीं, मतलब राजा का अगे इसमें कुछ ज्यादा बड़ी आवाज नहीं उट पाएगी, क्यों क्यों क्योंकि राजा ने अपनी डूमा बना लिये, सब कुछ अपने हिसाब से चल रहा है, लोग ये भी demand नहीं करेंगे कि Parliament लाओ, क्यों क्यो क्यों कुछ नहीं कर पारी थी, क्योंकि उन्हें बैन कर दिया गया था, अब चीजे चेंज कहां से होगी, तो अब 1905 के revolution के बाद से 1914 तक, चंगारी उठी थी, उस चंगारी को क्या कर दिया गया, बुजा दिया गया, और राजा सब कुछ अपने कंट्रोल में कर लिया, उससे कैसे revolution आया, उस revolution का impact क्या रहा, उसका aftermath क्या हुआ साही चीजे, ठीक है, अब हम देखें यह कि साही चीजे नॉर्मल चलती रहेगी, राजा के control में चलती रहेगी, नॉर्मल तो नहीं थी, लेकिन राजा ने सब को control में कर लिया, फिर आप बापिस से outburst कहां देखने क को मिलेगा 1914 के बाद से, तो अब नेक्स्ट वीडियो से हम वही topic को आगे continue करेंगे, I hope आप कहानी के form में चीजों को एक सांथ connect कर पा रहे हैं, देखो कहानी के form में पढ़ोगे, काफी मज़ा आएगा, रटोगे, समझोगे, नाम पढ़ोगे, यह वो, तो उसमें pressure create होता न pressure नहीं लेना है पढ़ने का, आराम से पढ़ो, कहानी के form में connect करते चलो, सारी चीज़ें यहाद हो जाएगी, clear हैं, इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं, magnetbrains.com पर class 4th से class 12th तक, सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics, एक arranged format में available हैं, जिने आप बह सकते हो, download कर सकते हैं, feel free to visit our official website magnetbrains.com, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, thank you, thank you very much. बदल गई थी, क्या बदल गई थी, हमने देखा था कि उस revolution के बाद में एक consultative elected parliament बनी थी, जिसका नाम था Duma, लेकिन क्या होता है कि राजा ने उस समय पे जब situation bigger रही थी, revolutionary forces उठ रहे थे, तो उन्हें control करने के लिए Duma बना दी थी, फिर उसने first Duma को भी dissolve कर दिया, second Duma को थे, third Duma जो बनी, जिसमें सारे conservative politicians को pack कर दिया था, तो अभी क्या situation है, अभी third Duma जो है तो वो राजा के हिसाब से बनाई गई थी, और third Duma सही तरीके से अपना काम कर रही थी, तो 1905 के revolution के बाद में इस तरह से राजा ने थोड़ा सा एक बार liberal किया चीजों को बापिस अप कुछ राजा के हिसाब से चल रहा है, तो अब 1905, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, आती है मुझे गिंती, ठीके, तो हम 1905 से 1914 तक थोड़ा सा एक अपराइजिंग होती है, उस अपराइजिंग को बापिस control कर लिए राजा ने, अब 1914 तक चीज़ें चलती रहती है, 1914 में चीज़ें राजा जो था, उसमें क्या रिलेशन था, किस तरह से फर्स्ट वल्ड वार ने रश्यन एंपायर को, रश्यन एंपायर में revolution के लिए फिर से एक base प्रोवाइड किया था, ठीक है, आपको ये चीज़ें क्लियर हो जाएगी, तो आईए आगे बढ़ते हम, 1914 में वार होती है, किस-किस के बीच में Central Powers और Allied Powers, ठीक है, अब Central Powers कौन-कौन थी, तो Central Powers में Germany, Austria, Turkey, ये जो present day countries है, ये countries थी, उसमें प्राजा रूल कर रहे थे, तो German Empire, Austria, Hungarian Empire, ठीक है, टर्की मतलब Ottoman Empire, तो ये सारे राजा थे एक side, Central Powers, और दूसरा side जो था, वो था Allied Powers का, Allied Powers में France, Britain, Russia, बाद में US से भी एंटर करता है, ठीक है, लेटर, Italy and Romania, तो ये सारी countries रहती है, clear है, अब इस चीज को अगर आप मैप पर देखोगे न, तो आपको एक अलग picture समझ में आएगी, सबसे पहले हम जो required नहीं है, जो countries, उन्हें market से बाहर करते हैं, तो ये जो pink color में दिख रही है, Norway, Sweden, Denmark, Netherlands, Switzerland, Spain, Albania, तो ये सारी countries के neutral countries थे, तो इन्हें हम एक तरफ कर देते हैं, मतलब ये लडने वाली नहीं है, तो ये pink color वाली countries को आपको ध्यान नहीं देना है, अब देखो, जो लडने वाली countries है, तो Central Powers में क्या-क्या है, ये German Empire है, ठीक है, पूरा German Empire हो गया, ये Austria-Hungarian Empire हो गया, और ये Ottoman Empire हो गया पूरा, तो ये तीनों दोस्त है, ये Central Powers बना लिए, अब इनकी position अगर आप देखो के तो ये फस गए है, फस किसके बीच में गए हैं, जो दूसरी टीम लड रही है उनसे, Allied Powers को देखो आप ये France, ठीक है, ये Italy, ठीक, उसके बाद में जैसे रोमानिया ये वेस्वत आपको पता है, हमने नाजीजम वाले चैप्टर में डिसकस कर लिया है, Central Powers क्या होती है, हार जाती है, ठीक है, हार जाती है और जो Allied Powers हो जीत जाती है, मतलब रश्या जीतेगा, आखरी में जीतेगा रश्या, कब जीतेगा जब US entry करेगा, लेकिन रश्या को जीतने कि ये situation थी, ठीक, war was fought outside Europe and as well as inside Europe, अब ये क्यों लिखाए देखो, कि ये जो लडाई चल रही थी first world war, तो ये first world war क्या है, स्रिफ यूरोप में ही नहीं लडा जा रहा था, यूरोप के बाहर भी लडा जा रहा था, कैसे लडा जा रहा था बाहर, देखो, इस समय तक क्या है क एक global empire था इन सारी countries का, मतलब कि जर्मन जो empire था तो जर्मनी की भी colonies थी कही नहीं, जैसे हम किस के अंडर में थे, ब्रिटेन के अंडर में, तो ब्रिटेन की भी colony थी इंडिया, तो इस तरह से क्या है, इंडिया में भी war का कही नहीं का impact देखने को मिल रहा था, हमारे यहां स क्या हो गया था, आया समझ में यहां तक, अब देखो क्या होता है, तो आगे, यह war की में आपको एक war का एक, वो दे दिया बेग्राउंड की war कैसी हो रही थी, क्या हो रहा था war में, अभी हम आगे बढ़ते हैं अगर, तो relation between first world war and Russian empire, Russian empire और first world war में क्या relation है, तो आपको बता सकते हैं कि direct relation है, कही ना कई war का impact, direct होना Russian empire के उपर, क्या impact होता है, कैसे होता हो आपको बताते हैं, ठीक है, अब देखो क्या है, initially war was supported, that means sir was supported, rhyming बन गई, ठीक है, war was supported, that means sir was supported का मतलब क्या है, कि लड़ाई को शुरुवात में, Russia के citizens ने support क्या, लडएंगे हम भी, ठीक हम German empire सार को खतम करेंगे, जर्मनी को हरा देंगे, इस तरह से लोगों के अंदर anti-German sentiments बहुत ज्यादा high थे, ठीक, Russian citizens जो थे, उनके अंदर anti-German sentiments थे, उन्होंने war को support क्या शुरुवात में, बोला, कि मतलब सार Nicholas को support करने लगे, क्योंकि country को वही lead कर रहे थे, उन्होंने, सार आ अब आगा कर देखते हैं, over the period of time, support to SAR went down, लेकिन यह जैसे लड़ाई आगे बढ़ते चले गई, तो बहुत सारे कारण थे, एक कारण नहीं था, जैसे जैसे लड़ाई बढ़ते चले गई, तो SAR के जो support कर रहे थे लोग, उन्होंने अपना support हटाना start कर दिया, ठीक है, support, ज reasons, या फिर what are the different reasons due to which the citizens of Russia withdrew their support from SAR, ठीक है, या फिर first world war में enthusiastically जिन लोगों ने पहले support किया था, वो आप support क्यों नहीं कर रहे थे, तो उसके पीछे कारण क्या है, कारण समझते हम, कारण यह है कि SAR refused to consult the main parties in Duma, ठीक है, अब देखो Duma थो थी, चाहे Duma राजा के लोगों से भ एक country का part है, आपकी country लड़ रही है कहीं war में, तो आपको क्या करना चाहिए, राजा की responsibility बेंती ही, कि राजा उनसे discuss करें, कि अब क्या करना चाहिए, क्या step लेना चाहिए, क्या action लेना चाहिए, तो इस तरह से राजा के उपर यह responsibility बनती है, लेकिन राजा क्या कर रहे थे, सार refuse to concern the main parties in Duma, अब सार का ये वाला attitude देखकर क्या होता है, कि जो conservatives जो अभी तक राजा का support कर रहे थे, वो conservatives भी अब राजा के against चले गए, उन्होंने बोल दिया कि राजा हमारी तो बास सुनते ही नहीं है, ठीक है, तो पहला कारण ये रहा कि क्यों लोगों ने धीरे-धी sentiments थे, वो इतने हाई थे कि एक city जो थी, St. Petersburg, ठीक है, तो उसका नाम उन्होंने बदल के petroguard कर दिया, क्योंकि St. Petersburg जो है तो एक German name था, तो अब उन्होंने बोला कि नहीं हमारी country में German name पे city होना ही नहीं चाहिए, तो उन्होंने city का नाम बदल के petroguard कर दिया, तो इस तरह से लोग बहुत जादा aggressive थे war कर लेकर, और जब राजा एक ऐसा attitude दिखा रहे है, जहां पर वो consult नहीं कर रहे है, एलेक्टेट पर्लियमेंट से, ठीक है, या फिर हम और भी देखते हैं, और भी चीज़े बदली थी, क्या, कि पहली बात उन्होंने जो main parties हैं, उन्होंसे consultation आप अपापुलरः, ठीक है, अनपापुलर, सॉरी, पापिलर कह दिया, तो अब क्या होता है यहां पे, रासपुतिन को हूँ पहले समझाता हूँ, मैं कहानी सुनाता हूँ आपको अच्छी से, क्या होता है कि rani जो है, ये rani है, ठीक है, सरीना एलेक्जर्णरा, तो ये r राजा और राणी के जो बच्चे रहतें हैं ठीक तो इनमें से एक जो इनका रहता हैarea १ो लड़का एक बार बीमार हो जाता है अब क्या होता है राजपुतिन इस बीति के बारे में पता चलता है राजपुतिन एक मांक थे ठीक है राजपुतिन among who was the advisor to sir अब ये मौंक राजा के डवाइसर कैसे बन गए आप सोच रहे होंगे तो वो मैं आपको समझाता हूँ क्या होता है कि रानी का जो बच्चा रहता है रानी का बच्चा एक बार बिमार होता है तो राश पुतीन को अपने दर्बार में रख लिया अब तब से क्या होने लगा कि राश पुतीन एक तरह से एक royal patronage में रहने लगे सार के करीब होते चले गए सार को advise करने लगे इस तरह से तो राश पुतीन क्या थे राजपुतीन राजा रानी के बहुत करीब पहुच गया और वो राजा रानी के decisions को influence करना स्टार्ट कर दिया राजपुतीन ने ठीक है तो इस तरह से अब लेकिन जो जनता थी जनता कोई लगता था कि राजपुतीन जो है वो पूर एडवाईजर है मतलब उतनी अच्छी उसमें कला नहीं है और राजपुतीन जो है तो वो बहुत एक तरह से लोग उसे mystical consider करते थे कि इसने जादू कर दिया राजा रानी के उपर इस तरह से सारी टीसरा सबसे प्रमुग कारण भी ये था कि लोगों ने सार के विश्वास इसलिए खतम कर दिया सार को support करना इसलिए बंद कर दिया क्यूंकि सार की जो wife थी ठीक है ये सरीना एलेक्जेंडरा जो उनकी wife थी तो सरीना एलेक्जेंडरा कौन थी German origin ठीक है इनका origin जर्मन था मतलब शादी से पहले कहां रहती थी German Empire की एक princess थी और सार निकोलस ने German Empire की princess से शादी करी थी तो लोगों को ऐसा लगता था कि सार जर्मनी से इसलिए न participate किया था तो उस Russian Empire के participation पे लोग support नहीं कर रहे थे जो citizens थे वो राजा का support नहीं कर रहे थे जो लोग थे वो अपने country को अपनी Russia को अपने empire को तो जितना चाह रहे थे लेकिन वो बोल रहे थे कि राजा के रहते नहीं जीत पाएंगे राजा तो खराब है ठीक है क्यों कि उसकी wife German origin की है उसका जो advisor है वो खराब है उसके बाद में राजा autocracy चला रहा है अपनी ठीक है और आप सब मेरे citizens हो तो आप मुझे support करोगे तो एक moral confidence रहेगा ठीक है और आप मुझे support करोगे तो मैं बेफिकर रहोगा कि यहां मेरे अंदर rebel नहीं होगा कुछ भी अंदर कुछ भी revolt नहीं होगा आया समझ में तो राजा के पीछे क्या हो गया था लोग खुश नहीं थे अब कि राजा सही से लड़ने ही रहा है ठीक अब आगे कैसे चीजे बदलती देखो एक कुछ फोटोग्राफ से सार निकोलाजन सरीना एलेक्जेंडरा तो यह दोनों husband wife साथ में अब देखो इस तरह से काटून वगरा चलते थे यह रासपूतीन है रासपूतीन की गोदी म सार को क्लियर अब देखो क्या है मैंने कहां तक कहानी बता दी थी आपको मैंने कहानी बता दी कि सपोर्ट खतम हो गया एक तरह से देखा जाए बहुत कम हो गया है राजा को कि राजा वार में सही तरह से जर्मन एंपार को लीड नहीं कर पा रहे है ठीक है वार वास फॉट on two fronts, अब result भी कुछ ऐसे ही आए, war was fought on two fronts का मतलब का है, two fronts या ने देखो ये है, कि ये जो central powers है, ठीक है, ये बीच में जो central powers है, इनके perspective से देखें, तो दो front पे लड़ाई चल रही थी, एक तो western front पे लड़ाई चल रही थी, एक eastern front पे पड़ाई चल रही थी, ठीक है, आगे समझें तो इस sense में में लिखा है, कि war was fought on two fronts, clear है ये, तो war was fought on two fronts हो गया, war on eastern front differed from that on western front, तो मतलब eastern front कौन सा हो गया, ये वाला हो गया, ठीक और western front मतलब ये हो गया, clear है, confuse नहीं होना, इसमें simple सी चीज़े eastern western समझते चलना, अब देखो क्या आता है, ऐसा बोला जाता है, कि casualities were more on eastern front as compared to western front, ठीक है, western front मतलब ये वाला हो गया, अब western front पे क्या हो रहा है, यहाँ पे casualties जादा थी, मतलब यहाँ पे, sorry, casualties were more on eastern front, ये eastern front ये, ठीक है, तो eastern front पे casualties जादा थी, कैसे जादा थी, वो मैं आपको समझाता हूँ, देखो, क्या हो रहा है, कि यहाँ पे जैसे लिखा आपकी बुक में कि eastern France में जब लड़ाई हो रही थी, ये France है पूरा, France का east, France का east मतलब क्या है, कि जो central power थी, central power का west, ठीक है, तो इस वाले front पे casualties casualties कम थी, तो इन जनरल अका है कि दोडाई ज़ली जा रही थी, eastern front पे लडाई लड़ी जा रही थी, western front पे लड़ाई ज़ली जा रही थी, तो eastern front पे casualties हत्थया है, ज्यादा हूई ये western front casualties हत्तिया है, कम हूई है क्यों कम हुई है इस तरह से अपनी दे चला तो इस तरह से ठेंस खुदाई कर दी जाती थी गड़े में बैटके लड़ते थे तो इसके चलते थोड़ी सी casualities यहाँ पर कम होती थी यहाँ पर जाने कम जाती थी ठीक लेकिन वहीं पर compare किया जा इस्टर्ण फ्रेंट पर ठीक है तो इस्टर्ण फ्रेंट पर क्या है कि पर लार्स ट्रेक्स हैं पूरी खुली जमीन तो इसके चलते क्या है कि जर्मन आर्मी आगे तक निकल जाती थी Russian Empire में Russian Empire में बहुत साई लोगों को मारते जा रही थी अब इसका impact क्या होगा वो मैं आपको आख रही थी एक सइञे हैं ओ सक्सेस मिल रही है लेकिन जो इस्टर्न फ्रेंट यहां पर क्या होगा होएँ कश्फ N सब्सक्राइब तो इसका इंपक्ट करिए नहीं बहुत गहरा इंपक्ट रहेगा इंपक्ट वाला स्पेसिफिक वीडियो बनाएंगे कि उस पर कुश्चन ऐसे आता है कि वाट वास दी इंपक्ट और फस्ट वर्ल्ड वार एंड राई रिश्यन रिवल्यूशन तो अब आपके मानने सवाल है कि आपको इंपक्ट वाइस एक अलग वीडियो में दे देंगे हम ठीके तो ये सारा सब कुछ बढ़ा हमने, अभी आपको ध्यान रखना है क्या, क्योंकि नेक्स वीडियो में हम कहानी को पीछे से रिकैप करेंगे, कि First World War जो था, वो हुआ, किस किस के बीच में हुआ, रशिया में क्या situation थी, Russian Empire में क्या situation रही First World War की, शुरुवात में लोगों ने support किया, फिर अपोस किया, अपोस क्यों किया, क्योंकि राजा के कुछ कारण थे, क्या क्या कारण थे, मैंने आपको बताया, रास पुतीन, वाइफ का, जर्मन ओरिजिन, और दूसरी चीज, उसने जो refuse कर दिया था, सार refuse to consult with the main parties in Duma, वो सारी चीजें, फिर उसके बाद में हम देखें कि उपर से क्या हो गया, कि गरीबी में गिला आटा हो गया राजा का, क्या, कि एक तो उसकी अनपॉपिलरिटी, और दूसरी चीज क्या है, दूसरी चीज कि वो Eastern Front पे वार हारते जा रहे थे, Eastern Front पे वार हारे थे, मतलब Russian Empire में वार हार रहे थे, लोगों की जाने ज देख रहे थे, और यह जो डिफीट देख रहे थे, तो क्या थी, बहुत जादा, शौकिंग और दिमॉरलाइजिंग थी, तो उसका इंपेक्ट क्या रहा, ठीक है, ultimate impact क्या रहा, फर्स्ट अल्डॉर का, वही सारी चीज़े हम नेक्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं, इस इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में पढ़ेंगे, impact of First World War on Russia, पिछले वीडियो में मैंने आपको First World War और Russian Empire, किस तरह से First World War जो था, वो Russian Empire के साथ में closely related था, या फिर कह सकते हैं कि First World War के चलते, Russian Empire में domestically क्या हलचल हो रही थी, वो मैंने आपको बता चुका हूँ, मैंने बता दिया आपको कि किस तरह से सार का जो support कर रहे थे citizen, शुरुवाती दौर में, war के शुरुवाती time period में, वो support अब उतना नहीं रहा है, ठीके, उसी के सांसाथ में मैंने आपको क्या बताया है, और उसी के सांसाथ मैंने ये बत है कि जो defeats face कर रहा था Russian Empire, Eastern Front पे, उसके चलते लोग जो थे बड़े नाखुश थे, अब हम देखते है कि क्या impact रहा आखिरकार, question direct आएगा आपको इसी वीडियो से क्या, कि what were the impact of first world war on Russian Empire, तो आपको ये सारा content पूरा लिखना है उसमें, clear है, चलो, start करते देखो, Russia's army lost badly in Germany and Austria, एक बार मैं आपको बता देता हूँ, first से, जैसे हमने क्या देखा था, ये Germany है, ठीक है, ये Austria है, present day, तो मतलब German Empire, ये Austrian Empire, तो Russia की आर्मी इस front पे बहुत बुरी तरह से हार रही थी, ठीक है, ये आर्मी जो थी Germany के और Austria के हावी हो रही थी, Russia के उपर, clear, तो ये वही बताय गया है, Russia's army lost badly in Germany and Austria, फिर क्या है, it led to the large casualties, ठीक है, this leading to the large casualties कितना है, 7 million casualties by 1917, 14 में वार स्टार्ट हुआ था, 1917 तक ही Russia लड़ता है और लडाई में, ठीक है, खतम 1918 में होता है, लेकिन Russia अपने आपको पहले ही विड्रू कर लेता है वार से, वार से पहले ही बाहर निकाल लेता क्यों बाहर निकाल लेता है, वो मैं आपको बताऊंगा, आगे आने वाले parts में, बाकि अभी आपको इतना ध्यान रखना है क्या, कि Russia 1917 में लड़ाई से पीछे आ जाता है, क्योंकि हम देखेंगे, अभी ही बता देता हूं, चलो, 1917 में क्या होता है, revolution आएगा, अभी हम आग इतने समय के लिए भी participate करता है war में, टिक, 14, 15, 16, 17, तो उसमें क्या होता है, उसमें 7 million casualties होती है, 7 million समझते हो, 70 lakh, 70 lakh लोगों की जाने चले जाती है, अब दिखती बात है, एक देश है, जिसमें 70 lakh लोगों की जाने चले गई है, लोग राजा की activities जो है, राजा की जो भी हरक जाते हैं, उससे खुश नहीं है, बोलते हैं कि राजा ऐसे नहीं मिल पाईगी जीत, ठीक है, तो उसके चलते क्या है कि लोगों के अंदर एक outburst स्वभावी खे देखने को मिलेगा आपको, clear, अब क्या होता है, उसके बाद में कि इतनी casualties हो रही है लडाई के time period में, और उस अपनी ही crops को, यह आगा समय रशियन आर्मी इस तरफ से पीछे retreat कर रही है, वही हमारा next point है क्या, कि the destruction of crops and buildings by Russia, रशियन आर्मी led to over 3 million refugees in Russia, देखो यह वही हुआ, क्या, कि जब रशियन आर्मी इस तरह से पीछे की तरफ गई, ठीक, रशियन आर्मी हां से पीछे की तरफ ज क्यों destroy कर रहे हैं, वह इसलिए कर रहे थे, क्योंकि जो armies आ रही थी न, जो armies कहां से आ रही थी, जैसे यह German army आर्मी आ रही है, तो इस आर्मी को कुछ मिले ना खाने के लिए, कुछ रहने के लिए ना मिले, और जो यहां के लोग थे, Russian empire में, जो citizens उनको पीछे की तरफ खि strategy का नुकसान में आपको बताता हूं, कि आप इस तरह से जो रशिया था, रशिया में पीछे तो आ गए, लेकिन यह जो यहां के लोग रहे था, वो इधर प्रेशर बनाएंगे, तो उसके चलते क्या क्या थिस लेट ओवर 3 million refugees in Russia, मतलब 70 लाग तो मर गए थे आपके, ठीक, उसके उपर से क्या है कि आपने 3 million 30 लाग, 30 लाग refugees अपनी country में और बढ़ा ली हैं, कि जिनका घरबार आप जो थोड़ा कह सकते हैं कि Eastern, Western पार्ट में था रशिया के, वहां से अब वो उट उटके इधर आ गए, तो अब उनको आप रहने के लिए जगा कहां से दोगे, उन get to over 3 million refugees in Russia, आगे समझ में ये, why का answer मिल गया ना, आपके कि ऐसा क्यों हुआ, क्यों कि Russian army सोच रही थी, कि वो retreat करेगी, तो crops और buildings ना छोड़ें, जो उनके यहां intrude कर रही हैं, जो armies घुष रही हैं, उनके लिए कुछ ना छोड़ा जा, लेकिन इसने एक और problem ये बढ़ा द अगे थी कि सार निकोलस ने ही ये किया है, और सार निकोलस के साथ साथ में जो सरीना अलेक्जेंडरा थी, ठीके रासपुतीन थे, इन सब की मिली भ्यगत कंसिडर किया जा रहा था, और उसके चलते क्या है कि ये अन पॉपिलर हो गए पूरे रशिया में, पूरे रशियन नहीं था, राजा लड़ाई लड़ पा रहे थे, सोल्जर्स के दम पे, तो सोल्जर्स भी अब क्या हो रहे थे, खुश नहीं थे, लेकिन सोल्जर्स डिड नॉट विस्टू फाइट सच ए वार, जो एक फोटोग्राफ आपके बुक में है, ठीके देख रहे हैं, आपकी कि हमारी जाने दिये जा रहे, लेकिन हम जैसा चाहा रहे हमारे राजा वैसा करी नहीं रहे, तो इस चल्ब से आप सोल्जर्स भी क्या करने लगें, विड्रू करने लगें, यह इंपैक्ट बता रहो मैं आपको देखो, इंपैक्ट में आपको लिखना है, लार्ज स्केर्ज तो वो तो होता ही था डिस्ट्रक्शन लेकिन उसके साथ साथ एक जो इंटर्नल डिस्ट्रक्शन हुए इंडस्ट्रीस का वो मैं आपको समझाता हूँ जर्मन कंट्रोल ओफ बैल्टिक सी ठीक रश्या वाउस कट ओफ फ्रॉम सप्लाइस लीडिंग टू इंडस्ट्रियल इक्विप्मेंट डिसिंटिग्रेशन वोजे पता है आपको समझ में नहीं आया है ठीक है आईए इसको ड्राइग्रमेटिकली समझाता हूँ मैं आपको इ किम्लोज़क ओधे से देखें तो यह होता यहां जर्मणी अब रश्या यहां यहां पर तो क्या होता विंंटर के टाइक्वेड में जो ऊोपर से घूम की रास्ता जाता है यह बंद हो जाता है पूरा ईस जम जाते हैं नहों supplies आते थे तो supplies इस तरह से समुद्र में से आते थे ठीक है और फिर यह यहां से इस तरह से पहुचते थे यह रशिया में ठीक क्लेर है तो यह रूट हुआ करता था अब क्या होता है कि लडाई चल रही है जर्मनी अलग टीम में सेंट्रल पावर में रशिया जो है वह अलग टीम में है ठीक है वह कौन सा एलाइट पावर में तो जर्मन ब्लॉकेट लगा देता है ठीक यह और सुन की बैटल्स वगरा ब बहुत सारी अब जो भी उदर से सप्लाय आ रहा था ठीक है रश्या किसकी टीम में था अलाइट्स की टीम में था तो अलाइट्स जो थी कंट्री जैसे फ्रांस हो गया जैसे ब्रिटेन हो गया उस समय पे तो वह रश्या की मदद के लिए खाना वाना पहुचा दिया करते थे इस रूट के थूट लेकिन जर्मनी ने अब यह रूट बंद कर दिया है आगे समझ में तो यह रूट बंद करने से क्या होगा यह रूट बंद करने से बहुत सारी प्रॉब्लम्स होंगी यह रूट बंद करने से यह सारी प्रॉब्लम्स होगी कि अब यहां पे क्या हो यहां पर बैठा है जर्मनी ने ब्लॉकेट लगा दिया है तो जो रूट था उस रूट पे से अब कुछ नहीं जाएगा तो रशियन इंडस्ट्री जो है उन्हें सप्लाइज नहीं मिल पाएंगे अब रशियन इंडस्ट्री को यहां से सप्लाइज मिलना बंद हो गए ठीक तो उसके चलते इसे जर्मन बैल्टिक सी का ब्लॉकेट कहा जाता जर्मन ब्लॉकेट ठीक है अब यह फोटोग्राफ देखो जैसे जर्मनी ने क्या करी अपनी शिप्स उतार दिये जिसके चलते उन्हें रशिया को जो सप्लाइज पहुच रहे थे वह रोक दिये अब इसक इसका इंपक्ट क्या हुआ होगा देखो इसका इंपक्ट रशिया वाउस कट ओफ रॉम सप्लाइज रशिया के पास सप्लाइज नहीं पहुच रही थी जिसके चलते इस लेट टूदी इंड़स्ट्रियल इक्विप्मेंट डिसिंटिग्रेशन अब जो इंड़स्टियल बन रहे थे रश्या में जो रश्या की एकनोमी को कह सकते हैं कि थोड़ा सा मजबूत बना रहे थे वो एकनोमी में अब डिसिंटिग्रेशन स्टार्ट हो गया है अब एकनोमी क्या होते जाएगी कमजोर होते जाएगी एकनॉमिक कमजोर होगी तो उसके चलते क्या होगा इसका impact और severe होने वाला है रशिया पे कैसे severe होने वाला है यह समझाता हूँ मैं आपको यह देखिए अब ठीक है क्या होता है कि able-bodied men जो भी थे able-bodied men मतलब क्या होता है जो काम कर सकते है ठीक है जिनकी body ठीक थी मतलब कहा सकते हैं कि जो काम करने लायक थे तो able-bodied men were called upon to war जितने भी लोग शक्षम थे उन लोगों को लड़ने बुला लिया अब जो लोग शक्षम थे वो लड़ने चले गए तो industries में कौन काम करेगा काम करने वाले लोग ही नहीं आपके पास तो लार्ज सप्लाइज यह दो को स्टेज ओफ लेबर तो होगी होगी जब शक्षम मोग क्या चले गए लड़ने चले गए तो लेबर्स की शौटेज होना है फिर अगली चीज क्या होना है कि अब जो लड़ने गए हैं तो भूके पीट थोड़ी ना लड़ेंगे भूके पेट ना भजन होए गोपाला ऐसा कुछ कहा बते सुनिया आपने तो वही चीज यहां पे होती है कि जो लोग लड़ने गए हैं व और Central tax army army को खिलाने के लिए पोचा दिया जाता था तो इन सारी समस्याओं के चलते क्या है कि जो आम traski उने ज्यादा सुफर करना पड़ रहा था अब जब भूसरी सप्लाइस प्या पचा दी गई आर्मी को खिलाने के लिए तो ब्रेद लोडें़ बीक्स कॉर्स लेड़ि इंडस्ट्रीस को चलाने के लिए आपके पास लोग नहीं ना जितने भी एबल बॉडिट मैं थे जो सक्षम लोग थे उन लोग क्या कर दिया आपने लड़ाई मेले गए लेबर शॉटेज भी होगा खाने का शॉटेज भी होगा यह फोटोग्राफ्स आप देख सकते जैसे लड़ने पहुच गए सभी लोग अब जब सब लोग लड़ने पहुच गए थिप्ट नॉपी क्या होते जाएगी ठप होते जाएगी जो रेलवेस का काम चल रहा था रेलवेस भी ब्रेकडाउन में कर नहीं करते हम देखो 1905 का revolution हुआ था उसके बाद मैं चीजों को कंट्रोल कर लिया सार ने डुमा वगेरा बना दी सस्पेंट कर दी बना दी सस्पेंट कर दी और अपने हिसाब से चलाने लगा चीजे लेकिन फिर First World War होता है ठीक है इतने सारी क्याजियलिटी इतने सारे Refugees वो dezeटर लडना नहीं चाहे थे उसके साथ साथ में industrial disintegration देखने को मिला infrastructure disintegration देखने को मिला food scarcity देखने को ली हमें shortage of Labor देखने को मिला तो जो सारी परिशाणी थी इन सारी परिशाणियों के कारण क्या होता है इन परिशानियों के कारण ना February Revolution आएगा, February Revolution नहोंने वाला है वो हमारा next topic होगा, उसमें मैं आपको बताऊँगा कि किस तरह से February Revolution जो है उसने अपना course evolve कि, आपको background समझ में आगे है ना, कि First World War का, कह सकते है कि First World War जो था उसमें जो भी internal crisis developed हुए रशिया में, it provided a fertile ground for Russian Revolution, Russian Revolution मतलब February Revolution, अब जो February Revolution होना है, वो major revolution कहला आगा है, ठीक है तो हम February Revolution को next video से समझना स्टार्ट करेंगे, clear है, इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, magnetbrains.com पर class 4th से class 12 तक, सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के sub-topics, एक arranged format में available हैं, जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हों, डाउनलोड कर सकते हैं, feel free to visit our official website magnetbrains.com, मिलते हैं next video में, thank you, thank you very much इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the February Revolution in Petrogaard, background पढ़ने वाले हैं, एक बार मैं आपको पीछे से recap करवाता हूँ सारी कहानी, देखो हमने क्या पढ़ा था, कि First World War जब स्टार्ट होता है, 1914, तो First World War से ही तरह तरह की समस्यां आने लगती है, जो हमने पिछले वीडियो में discuss करी थी कि impact क्या रहा उन समस्यां होगा, तो हमने देखा कि लोगों की जाने जा रही है, refugees बढ़ रहे हैं, industries पूरी disintegrate हो गई है, खाने की कमी है, लोग लड़ रहे हैं खाने की दुकानों पे, ठीक है, और जितने भी जो industrial development हो रहा से, 1914 हो गया, 15 हो गया, 16 हो गया, 17 हो गया, अब क्या होता है कि लोगों के अंदर वो धीरे धीरे से जो ग्रजस थी वो बढ़ती चले गई, और आप लोगों ने बोल दिया, 1917 February में आके कि enough is enough, 1917 February में revolution आएगा, तो हम उस revolution का background समझते हैं, कि revolution आया, तो क्यों आया, ठीक है, आप ही देखो यहां पर क्या है, पहले में आपको जो पेट्रोगार्ड जो सिटी ती जहां पर राजा रहता था, जहां विंटर पेलेस था, तो उसके बारे में एक लेआउट समझाता हूँ, लेआउट अफ दी कैपिटल सिटी पेट्रोगार्ड, उस समय पर जो रश्यन आप से हम क्या देखते हैं कि जिस डारेक्शन में रिवर बहते हुए जाती है, उस साइट से उसका लेफ्ट और राइट कंसीडर किया जाता है, जैसे गंगा देखेंगे हम गंगा अगर ऐसे बहते जाएगी तो गंगा का यह क्या हो जाएगा, इस साइट क्या हो जाएगा तो largest right bank tributary कौन सी है गंगा की यमुना क्यों क्योंकि वो जिस side गंगा बहरी है उसके right से आके मिल रही ही न ऐसा तो वैसी अब यह river है नेवा अब नेवा river इस तरफ बहते वे जा रहे है यह तो मैं नेवा बन जाता हूँ दो मिनिट के लिए अब मैं इस तरफ बहते वे अगर हम देखें तो on the left bank were the fashionable areas, the winter palace and the official building where Duma used to meet ठीक है तो यह winter palace हो गया, city Duma हो गया और सारी जितनी fashionable buildings वगएर यह सब कुछ हो गया तो इस तरह से left bank पे पूरे official areas थे, right bank पे अगर वहीं पे आप देखते हो, तो right bank पे the workers quarters and the factories were located on the right bank of river Neva, आगे हमने river नेवा जो river है अपन right bank में workers, factories यह सारी चीज़ें थी, clear है, अभी देखो क्या है तो यह sharp contrast भी दिखा रहा है, एक side आपने पूरा सारा कह सकते हैं कि पूरे power एक side कर दी है और दूसरे side क्या है common citizens है, तो इसका advantage, disadvantage क्या बताता हूं मैं आपको, कि अभी हम जब देखेंगे February revolution, तो February revolution में क्या है कि लोगों के लिए उतना cut-in नहीं था, यहीं factories है, यहीं workers quarter है, लोग उठेंगे river cross करना है और वो राजा के सामने protest पे उतर आएंगे, आया समझ में, तो यह location थी, ठीक, यह पूरा मतलब कह सकते है कि layout था city का, city का layout समझ में आगे आपको, अब आगे बढ़ते हम, अब देखो क्या होता है, कि हमने यह city का layout समझा, first world war में किस तरह से बूरी conditions हो रही थी वो समझा, तो कुल मिला कि अगर हम देखें कि city की condition क्या थी उस समय पे, तो food shortages थी, ठीक है, मानते हो चीज़ को सारी जितनी भी food supplies थी, they were divided towards the army, army को सारा food green जा रहा था, food shortage थी, bad weather था, उपर से conditions बह बारिश बहुत जादा हो रही है, उस बीच में क्या हो रहा है, कि बारिश बहुत जादा हो रही है, छुटिया नहीं मिल रही है, इस सारी चीज़ हो रही है, तो उसमें आज में क्या हो जाता है, frustrated हो जाता है, वही चीज़ यहां पे, जो मौसम था बहुत जादा खराब थ दिया था उसी के सांसाथ में अब सार की क्या इक्षा होने लगी वाउस हविंग डिजायर टु डिजॉल्व दी डुमा वो डुमा को क्या करना चाहरे थे तो डुमा के अंदर जो लोग थे वो खुश होंगे क्या इस चीज से माना कि वो राजा के सपोर्टर्स थे से कंजर्वेटरी अब तो आती हो रही हे राजा क्या करते जा रहे तो हम क्या देखते एंड भट एमगें मेंटियंटिय 서ग से की जो भी हो रहा था हूं और ना कि चुत इन्र और राजा के अगेंस्ट में थी लोग जो थे लोगों के अंदर क्या था गुस्सा भर के पड़ा हुआ था एकदम और अब लोग ज्यादा दूर भी नहीं रहते थे मैंने आपको बताया ना कि जो भी हमारा पूरा फैक्ट्री जो वरकर स्कॉर्टर्स हैं जो भी फैक्ट्री सब्सक्राइब अब अगला कदम क्या होता है तो अगला कदम समझhou कि 14 से सहते हा रहे हैं लोग पर उतर आती है तो अब जब लोग कर रहे हो तो उसमें क्या होता है many women also headed the strike this day is came to be recognized as international women's day ठीक है ज़िए इस डी अब देखो यहां पर क्या होता है कि यह जो strike हो रही थी ना इस strike में बहुत सारी महलाओं ने participate किया था अब बहुत सारी महलाओं ने पार्टिसिपेट किया था तो इस कारण से और भी कारण है तो इस कारण से इस दिन को सिंबलाइज किया गए International Women's Day से ठीक है क्योंकि इस दिन क्या हुआ बहुत कुछ खास हुआ ना कि महिलाओ ने कह सकते हैं कि एक revolution लाने के लिए चेंज लाने के लिए participation दिया अपना तो इस दिन को International Women's Day की नाम से recognize किया है ठीक है अब आप इस तरह से सोच रहोंगे क्या बात करते हो सर देखो में उस समय पे क्या होता था 1917 की बात कर रहें उस समय पे julian calendar follow किया जाता है के calendar अलग अलग होते हैं जीसे हम देखते हैं इसलामिक Cred गेर्गूरियन केलेंडर कहलाता है अब क्या होता है कि जूलियन केलेंडर जो है तो जूलियन केलेंडर तेरा दिन पीछे चलता है किसे जो आज हम केलेंडर यूज करते हैं तो रशिया में जूलियन केलेंडर यूज कर रहे थे लोग और जूलियन केलेंडर के हिसाब से जो Women Day celebrate किया जाता है तो दोनों अपनी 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 जगा सही है Julian calendar के साफ से 22nd February है लेकिन आज हम उसे Gergorian calendar के साफ से celebrate करते हैं रशिया में भी एक साल बाद Gergorian calendar लागू हो गया था ठीक है तो वो 8th March पे आता है International Women Day चलो एक्स्ट्रा था बता दिया अब क्या होता है किया जाता है उसी के साफ साफ और क्या होता है demonstrators reach to the center of the capital ठीक है नविस्की प्रॉस्पेक्ट रशियन वर्ड है तो क्या होता है सिटी है तो सिटी का जो सेंटर है जो कोर एरिया था तो demonstrators protest करते करते कोर एरिया में पहुच गए इस एरिया पर पहुच गए अब क्या होता है वहाँ पर पहुचने के बाद में as the workers reached their government imposed curfew government ने curfew लगा दिया government ने बोल दिया कि ऐसे कैसे protest कर लेंगे ये लोग curfew लगा दो थो थोड़ा control कर लेंगे government ने curfew लगाया सारे लोग विचारी दर उदर फैल गए वापिस थे तो demonstrators disappeared मार रही थी ना government police डंडे लगाने लगी थी तो demonstrators disappeared demonstrators क्या होगा डिसपेर होगा सब अलग अलग जगा चले गए फिर क्या होता है then they again came back on 24th and 25th इनों बोला कि हम इतनी जल्दी हार थो रही ना मानेंगे 22nd को आये थे curfew लगाया वापिस भाग गए तो अभी सारे लोग क्या करते हैं जो winter palace है जो भी central areas है तो वहाँ पर क्या है कि प्रोटेस्ट के फॉर्म में लड़ भी कुछ नहीं रहे हैं अभी खड़े हो गए ठीक है पुलिस भी चुप चाप हैं अभी देख रही है कि पुलिस यह कुछ गड़वल करेंगे तो हम कुछ इनको पर हमला करेंगे वह लोग सारे प्रोटेस्ट के फॉर्म में अभी घट्टे हो गए वहाँ पर अगर अभी आप यह सोच रहे होंगे कि सारे लोग घट्टे हुए अभी तो revolution कैसे होता है ना पुलिस कुछ एक्षन ले रही है ना वो कुछ एक्षन ले रहे है तो revolution का जो outbreak है वह हम समझेंगे ठीक है आपको लेकिन ध्यान रखना है कि 22nd FAP से ही क्या होने लगा था कि लोग प्रोटेस्ट करना स्टार्ट कर चुके थे अब कुछ आगे ऐस होगा जिसको कह सकते हैं कि हम जिसको क्या कह सकते हैं कि अट्मोस्ट रिजन जिसो कहा जाएगा कि वह स्टार्टिंग पॉइंट था उसके बाद से क्या हो गया revolution आउट ब्रोक हो गया तो नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे हम क्या हो डिट दी फ्रेंच बोल रहा हूं र हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं magnetbrains.com पर class 4th से class 12 तक सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के sub topics एक arranged format में available हैं जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हों डाउनलोड कर सकते हैं feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं next video में thank you thank you very much hello everybody this is दिग्रास सिंग राजपूत welcome to magnetbrains इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the February Revolution in Petrogaard outbreak पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था पिछले वीडियो में मैंने आपको एक basic idea दे दिया था कि background क्या था मैंने आपको बताया था क कि किस तरह से war के बाद में जो अत्याचार हो रहे थे अत्याचार किस संस में खाने की कमी थी labor की कमी थी ठीक है महंगाई बढ़ रही थी और industrial disintegration हो रहा था तो यह जो सारी चीज़े हमने देखी थी उसके चलते क्या है उसके चलते revolution के लिए एक fertile ground बन गया था कहा पर कहा प क्या थी 22nd February तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि यहां से एक background के साथ में revolution स्टार्ट होता है लेकिन अभी लोग आये हैं पुलिस उन पर नजर रख रही है कुछ ऐसा हुआ नहीं है जिसे हम revolution कह सकते हैं ठीक है अब क्या होता है कि अब हम इस वीडियो में वही देखेंगे कि outburst क कहां पर होता है किस कारण से लोग जो अभी आये थे आप वो चेंज की डिमांड और तेस कर देंगे ठीक है तो वह समझने वाले हम क्या होता है ट्वेंटी सेगा ऑन 25 फेबरेरी 1917 गवर्मेंट अब गवर्मेंट का मतलब क्या है सार है क्योंकि सार में ही गवर्मेंट समाई किया होगा देखो मैंने आपको बताया था कि सिच्वेशन क्या थी सिटी में फूट शॉटेज थी यह सारी समस्या है थी बैड वेदर कंडिशन थी और उसी के सांसाथ में राजा की इक्षा थी ठीक है क्या सार वास है डिजार टू डिजॉल्व दिवा अब उन्होंने बहुत गलत कि राजा अपनी मनमानी करते जा रहे हैं ऐसा नहीं चलेगा ठीक है डेमोंस्टेटर्स रिटरंड ऑन दी स्ट्रीड ऑन 26 अब देखो क्या है अभी तक इसके पहले तक क्या था इसके पहले तक डेमोंस्टेटर्स खुद प्रोटेस्ट करने आ रहे था उन्हें सपोर्ट कर रहे थे क्योंकि पॉलेटीशन को ऐसा लग रहा था कि यहां आप लोगों के हिसाब से लोगों को क्या कर देना चाहिए एक तरह से एक रविलिशन ले आना चाहिए क्योंकि अब राजा अती होते जा रही है तो अब यह जो फिर से डेमोंस्टेटर्स आये 26 जन सब्सकित रहे होता है Product छो फूटेश्टों प्रोटेस्ट हो रही थी तो इसी चीज के लिए हो रही थी कि हमें क्या चाहिए ब्रेट चाहिए ब्रेड मतलब इसा नहीं के राज्या ब्रेट देदे मतलब कुल मिला या करो कि खाने की कमी आप उस चीज को खदम करो वेज़स इस बेटर आर्स एंड डेमोक्रेसी, Constitution चाहते थे वो लोग, ठीक है, तो इस डिमांड के साथ में क्या कर दिया, उन्होंने प्रोटेस्ट और स्ट्रॉंग कर दिया, अब जब वो प्रोटेस्ट कर रहे थे, तो गवर्मेंट क्या कर रही थे, आप भी यह सोच रहे होंगे, कि बैया, गवर्मेंट के पास पावर होती है, अब हत्यार मान लिया, लूट लिये, लेकिन इतने ही हत्यार थोरी ना थे, और भी हत्यार थे, गवर्मेंट क्या कर सकती, गवर्मेंट कंट्रोल कर सकती थी प्रोटेस्ट को, तो जी हाँ, बिल्कुल गवर्मेंट ने कोशिश क कोशिश की क्यों कह रहा हूं मैं वो समझाता हूं मैं government called the cavalry to control the situation government ने क्या करें अपनी police forces अपनी cavalry अपने जो सैनिक थे उन लोगों से बोल दिया कि control करो demonstrators को ठीक है इन demonstration के उपर गोलिया चला दो कुछ भी करो तुम अब लेकिन यहां पर चीज़ें बदल जाती कि बडदी cavalry refuse to fire on the demonstrators ऐसा क्यों हुआ देखो मैं बताता हूं मैं आपको बताया था ना स्लाइड में क्या कि लोग जो थे जो मतलब soldiers थे वर not willing to fight such a war मतलब लड़ना ही नहीं चाह रहे थे ऐसी लड़ाई जहां पर उन्हें दिख रहा था कि हमारे राजा से कुछ बन नहीं रहा है वो तो हमारे बल पर लड़ा जा रहा है बस ठीक है तो यहां पर अब जब demonstrators के उपर गोली नहीं चलाएंगे लोग जो प्रोटेस्ट कर रहें सही कर रहें आप से कुछ होनी है राजा आप क्या कर दो आपना सिंहासन छोड़ दो ठीक है वाई का कारण आगे समझ में क्यों क्योंकि आप जो कैविलरी थी वो किस के साथ हो गई थी जनता के साथ हो ग demonstrators कर आब राजा क्या है देखो बिना हतियार का राजा कोई काम कर नहीं तो वैसी राजा को और जो हतियार को आर्मी थी आर्मी ने 7 देन समना बूल दिया अब राजा क्या कर लेंगे ठीक है ? तो इस ने राजा निहत्य थे गत तरह से देखा जाए तो तो soldiers and striking workers यह जो soldiers थे जिन्होंने गोली चराने समयना बोला और यह जो striking workers थे जो workers strike कर रहे थे तो इन सभी लोगों ने क्या? आदे formed Soviet और council ठीक है? और इस Soviet और council को क्या कहा गाया? पेट्रोगार्ड यह समझाता हूँ Russian language Soviet का मतलब बहुता है council, group बनाना तो अब यह जितने भी protesters थे इन सारे protesters को control नहीं कर पाए और इन्होंने सारे protesters ने एक साथ मिलके soldiers ने, striking workers ने मिलके council बना लिया, एक group बना लिया ठीक है? उस group को क्या कहा गया? Soviet कहा गया, मतलब Soviet यह ने group होता है, council होता है और जो पेटरोगार्ड में ऐसा group बना था, इस group का नाम हो गया, पेटरोगार्ड-soviet आग ऐसा मदें पेटरोगार्ड-soviet क्या है, क्योंकि पेटरोगार्ड-सिटी में इस तरह से छोगों ने protest करके group बनाया था, इस जिसे पेटरोगार्ड-soviet कहा गया है clear है यहां तक तो अब यह petrogart soviet होगे हमारा अब petrogart soviet के बात में क्या होता देखो अभी यह जो गुरुप बना है तो यह गुरुप कहा जाएगा एक deal Jorge man to Sar यह पूरा का पूरा गुरुप etcetera स सार के पास में सार राज़ा के पास में अब राज़ा देखो राज़ा के पास में कोई पावर नहीं एक तरह से देखा जा जायत। अब लेकिन फेली की लोगों ने गृप बनाया अब लोग एक ड Church का एक ड didnation कुछ लोगों का एक छोटा गृप वो कहा जाएगा सार्स मिलेटरी कमांडर थे एडवाइज इम टो अबडिकेट उन्हें बोलते हैं कि राजा आप देखो ना मैं आपको बचा पाऊंगा ना खुद बच पाऊंगा आप क्यों क्यों कि जनता आ रही है जनता के पास में पावर है आपके आर्मी ने उनके उपर मतलब उनका साथ साथ दे दिया है सोलजर्स ने उनका साथ दे दिया है तो हमारे पास कुछ बचा ही नहीं है ठीक है तो सार्स मिलेटरी कमांडर एडवाइज इम टो अब मिलेटरी कमांडर ने जो बोलते हैं सिंहासन छोड़ी दो तो फाइनली ही अब्डिकेटेड ऑन सेकंड मार्च दियान रखना वो जो मैंने आपको पिछले वीडियो मताई की कैलेंडर का डिफरेंस है बस तो जो भी इवेंट्स फेब्रेरी में हुएं वो कब कंसीडर किये जाते हैं उनको तेरा दिन आगे कर दो आप गयर्गुरियन कलेंडर के हिसाब से ठीक है तो सारा आज की डेट म अगर्विजनल गवर्मनन्ट ये कया है वो मैं समझाता हूँ अगर्व मोनार्की खतम हो गई है अब रूल कौन करेगा सवाल ये भी है ना उन्हें फिर से मोनार्की थोरी न लाना थी तो ये जो लीडर्स थे जिनन्होंने सोवेट बनाया था पेट्रोगार्ड सोवेट ब बना लेते हैं, बोलते हैं कि अभी के लिए देश को चलाने के लिए एक गवर्मेंट चाहिए रहेगी, तो वो प्रोविजनल गवर्मेंट बन गई, प्रोविजनल गवर्मेंट आगया समझ में आपको तो इस तरह से एक प्रोविजनल गवर्मेंट बनाए गई, जो देश को चलाएगी ठीक है अब देश को चलाने के लिए प्रोविजनल गवर्मेंट बनाई Constituent Assembly on the basis of Universal Adult Franchise मतलब यहाँ पर क्या है Universal Adult Franchise या फिर Universal Adult Suffrage जो है वो यह बताता कि आप सब को voting right मिला सब को याने men को women को property non-property सभी को सभी को voting right दिया गया एक Constituent Assembly बनाई Constituent Assembly को काम दियागा है कि चलो Constitution बनाना तयार करो तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि अब पूरी दिशाप बदल गई है रश्या की रश्या ने यहाँ से अपने आपको वार से भी विड्रू कर लिया ठीक है तुम लड़ते रहो आपस में तो वही सारी सीज़ों होगी ठीक तो फाइनली हम क्या बोल सकते हैं फाइनली February Revolution brought down the monarchy जो monarchy है तो वह February Revolution में क्या हो गई खतम हो जाती है complete यहाँ पे February Revolution के बाद में अब आप सोच रहे होंगे कि जब सब कुछ सही हुआ मुनार की खतम होगी फिर एक और revolution क्यों पढ़ेंगी हम आगे October उसके बीचे कारण है तो वह कारण में आपको समझाओंगा कि February से October के बीच में जो भी हुआ उसी के कारण क्या होता है October revolution होता है तो वह हम पढ़ेंगे after February जो हमारा next topic होगा ठीक है अभी के लिए आपको एक बार recap करवानें फिर से तो February revolution क्या था कि situation बिगड़ी situation बिगड़ने के चलते क्या है कि लोग धीरे-धीरे को टेस्ट करने लगे 22nd February साना स्टार्ट होते हैं तो वह लोगों ने इखटा करना अपने आपको स्टार्ट कर दिया था लेकिन 25 पर क्या होता है कि जैसी सार क्या करते हैं डूमा को सस्पेंड करते हैं 26 February को फिर से लोग रोड पर आ जाते हैं इस बार उनको पॉलिटिशन भी सपोर्ट कर रहे थे मिलेटरी को ओडर दिये गए थे कि इनको और रिक्वाइट टू एब्डिकेट छोड़ो सिंगासन फिर आजा सिंगासन छोड़ते हैं वो लोग प्रोविजनल गवर्मेंट बनाते हैं और वो प्रोविजनल गवर्मेंट के वेसिस पर इन्यूइर्सल अडल्ट सफ्रेज मिलती है लोगों को वोटिंग होती है एक क्या पढ़ेंगे अब बता दिया नहीं आपको अब हम देखेंगे कि October Revolution के लिए Ground कैसे तयार हुआ था, क्या था October Revolution तो यह सारी चीज़ा हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं magnetbrains.com पर class 4 से class 12 तक सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics एक arranged format में अविलेबल हैं जिने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हो डाउनलोड कर सकते हैं Feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you, thank you very much Hello everybody, this is दिगरास सिंग राजपूद, welcome to magnetbrains इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे after February After February क्या? March बोलोगे आप सभी लोग, जी हां March लेकिन हम क्या पढ़ने वाले हैं after February में? ठीक है? तो हम लोग पढ़ेंगे कि जिस तरह से February Revolution होता है, February Revolution होने के बाद में क्या होता है? चीजें बदल जाती हैं कैसे चीजें बदल जाती हैं? मैंने आपको बताया था कि February Revolution के बाद में तो यहां तक चीजें हम पल चुके थे, अब हम देखते हैं कि जब रश्यन रेविलिशन हो जाता है, फेबरी रेविलिशन जब हो जाता है क्या order दिया था कि जो demonstrators आये, इनके उपर गोलिया चला दो, उन्होंने मना कर दिया गोलिया चलाने से, ठीक है, म्यूटी नहीं हुई थी, ठीक, जब आर्मी वालों ने मना बोल दिया है, तो आर्मी वाले किसका साथ देंगे, अब आर्मी वाले साथ देंगे, जो अप्रा क्या सकते हैं, अभी भी अपर स्ट्राटा के लोग हैं, ठीक है, उसी के साथ साथ में, लिबरल्स, सोशलिस्ट, ये जो लोग थे तो इन लोगों ने भी साथ दिया, प्रोविजनल गवर्मेंट का, क्यों क्यों कि चेंज चाहते हैं, थे चेंज हुआ, राजा को हटाया गय क्यों मिला कि अभी क्या था, सभी लोग राजा से परिशान थी, राजा को हटा दिया गया, थो एक संस में देखते हैं, प्रोविज़नल गवर्मेंट को था, सभी का सपोर्ट था, फिर क्या होता है, फिर एकदम से लाइमलाइट में कौन आते हैं, फिर वल्दमीर लैनिन आएंगे तो अभी उनके बारे में हम बताते हैं तो अब देखो क्या है जब आप एक तरह से कहता है revolution के बाद में चीजें बदल गई तो चीजों के बदलने के बाद में जिस प्रकार के restrictions लगाये जाते थे public meetings पर associations पर जो restrictions लगाये थे political parties नहीं बनाने दी जाती थी तो हम सारे restrictions को क्या कर दिया गया हटा दिया गया अब सारे restrictions को हटा के किया क्या गया आजादी मिल गई तो जिस तरह से Petrogaard Soviet बना था ध्याने Petrogaard Soviet हमने पिछली वीडियो में पड़ा था तो वह Petrogaard Soviet की तरह अब बहुत सारे Soviets जगा-जगा बनने लगे जगा-जगा groups बनने लगे ठीक है तो Soviets लाइक Petrogaard Soviet were formed everywhere तो हर जगा आप क्या बन रहे थे groups बन रहे थे तो हम कह सकते हैं कि लोगों को आप क्या है लोगों को जो अपने expressions थे उन्हें express करने के लिए group formation के आजादी मिल गई थी February Revolution के बाद में तो उस तरह से क्या है बहुत सारे groups बनना स्टार्ट हो गए अब April में क्या होता है February Revolution हो गया March गया April में कौन होता है April में 1917 में दी बॉल्शविक लीडर वल्देमेर लेनन रिटर्न फ्रॉम एक्जाइल ये क्या हुआ देखो क्या था कि जब राजा रूल कर रहे थे February तक तो उसके पहले क्या था राजा को दिख रहा था कि जो बॉल्शविक लीडर है वल्देमेर लेनन ने ये क्या है ये बहुत खत्रनाग इंसान हो सकते क्यों क्यों क्योंकि प्रोटेस्ट करते थे तो उसके चलते राजा ने बोल बेटावर के तो इसके और लेनन क्या भूलते हैं अब वापस आने के बाद में लेनन क्या बोलते हैं वापस आने के बाद में लेनन बहुत खो्र कोलते हैं कि ठीक अभी तक हम क्या सकता है कि पूरा का फेबरीरी रेवलिशन होता है उस रेवलिशन में पावर कौन देता है उस रेवलिशन में पावर प्रोविजनल गवर्मेंट देती है ठीक है प्रोविजनल गवर्मेंट अपने हाथ में पावर लेती है उस रेवलिशन क मनाना है कि जो वर्कर से वो खुद क्या करें तुक ओवर कर लें उन्हें गवर्मेंट की भी जरुवत ना हो तो उस सेंस में क्या है कि रिख बनाने के आजादी दे थी बोल्शविक भी था बोल्शविक पार्टी वेक तरह का गुरुप थी तो उन्हें बोला कि नौट सी टाइम टेक ओवर वाई सोविट तो इस चीज को सपोर्ट किया उन्होंने और वल्देमिर लेनिन ने आते से तीन बाते कही थीक है उनकी इन तीन बातों को अपरेल थीसेस में इंक्लूड किया गया या फिर कह सकते हैं कि अपरेल में बोल्शविक लीडर वल्देमिर लेनिन रश्या लोटने के बाद में एपरेल थीसेस देते हैं अब यह अपरेल थीसेस क्या है ठीक है क्यों देते हैं और क्या है अपरेल थीसे पता होना चाहिए और वही सारी चीज़ें हम नेक्स्ट वीडियो में डिसकस करने वाले कि अपरिल थिसेस क्या थी क्यूं दी गई थी यह सारी चीज़ें आपको इस समझ में आगए कि February Revolution होने के बाद में किस तरह से country में politically भी चीज़ें बदल गई थी आजादी मिल गई थी लोगों को अपने Soviets बनाने की तो बहुत सारे Soviets बन रहे थे जो provisional government बनी थी उसे कौन लीड कर रहा था यह सारी चीज़ें क्लियर है तो यह सारा सब कुछ हमने इस वीडियो में पढ़ा है नेक्ट वीडियो में हम April thesis के बारे में पढ़ने वाले हैं इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं magnetbrains.com पर class 4th से class 12 तक सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics एक arranged format में available हैं जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं नेक्ट वीडियो में thank you thank you very much hello everybody this is दिग्राव सिंग राजपूद welcome to magnetbrains इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Lenin's April Thesis विछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि February Revolution के बाद में चीजें कैसे बदल रही थी क्या situation थी कहां पर रशिया में फिर मैंने आपको ये भी बताया था कि अब कौन आ चुके हैं Lenin आ चुके हैं जो exile पे थे तो वो अभी तक जो छुप रहे थे दूसरे दूश्रे देशों में भाग रहे थे February Revolution के बाद में वो अपने देश वापस लोड जाते हैं अब वहाँ पर जाने के बाद में वो April Thesis देते हैं April Thesis देते हैं वो डिमांड करते हैं किस चीज की कि Soviet should took over the government अब जो country को रूल करने की बात की जा रही थी तो अब वो Soviet को करना चाहिए प्रोविजनल गवर्मेंट को नहीं करना चाहिए उसी के साथ साथ में अपरिल थीसेस देते हैं कोशन अपरिल थीसेस पर बनता है तो वो देश निकाला कर दिया था उन्हें तो देश निकाले के वाद जो वापस आते हैं तो वापस आने के बाद में वो तीन डिमांड प्रेजेंट करते हैं और जो तीन डिमांड वो प्रेजेंट करते हैं उन्हें क्या कहा गया है उन्हीं डिमांड को एपरिल थीसेस कहा गया है तो April thesis क्या थी? War should be brought to an end ठीक है पहली demand यह थी उन्होंने Lenin चाहते थे शान्ती हो जाए शान्ती हो जाए मतलब क्या है कि जो Russia इतनी सारी casualties को face कर रहा था तो वहाँ पर क्या करना है वहाँ पर कुछ normal हो जाए इसके लिए उन्होंने पहली demand क्या रखी? War should be brought to an end लड़ाई खतम कर दी जाए Land to be transferred to the peasants ठीक है जो जमीन है जमीन देखो socialist society क्या बुलती थी कि जो nobility है आफिर कह सकते हैं जो बड़े-बड़े transfer to the peasants clear है तीसरा point देखते हम banks to be nationalized banks to be nationalized का मतलब क्या है कि जो bank है ठीक है bank को क्या कर दिया जाए nationalize कर दिया जाए मतलब कि उसका control कौन समालेगा banks का banks का control समालना है अब government को government regulations को control को इन सारी demands ध्यान हो गई है ठीक है अब उसके बाद में उन्होंने और क्या क्या argument दिये he argued to rename bolshevik party as communist party ठीक है उन्होंने क्या बोला कि जो bolshevik party है उसे russian communist party या फिर communist party के नाम से क्या कर दो उसका नाम बदल दिया जाए पार्टी का bolshevik party का आप सोचे रहों क्यों ठीक है तो वाश्टुशास्त्र खराब था इसलिए क्या किया गया नाम बदलने की बात की गई ऐसा कुछ भी नहीं है नाम बदलने की बात क्या क्यों की गई थी to indicate its new radical aims ठीक है new radical aims मतलब यह जो बात की जारी थी यह सारे यह सारी बात किस चीज से रिलेट करो आप connect with the idea of Karl Marx Karl Marx का idea पढ़ा था हमने क्या बोला था उन्होंने की workers को सारे प्रॉपर्टी पे टुक ओवर कर लेना चाहिए वैसी land to be transferred to the peasants ठीक है उसके आद में क्या है war to be brought to an end तो यह उनका अलग perspective था कि लड़ाई के communist party कर दी जाए ताकि जो कम्यूनिजम के जो Karl Marx में communist society बनाने की अपने हमें बाद बताई थी उसके जो radical aims है हम उन्हें क्या कर पाए हम उन्हें indicate कर पाए ठीक है आया समझे तो इस संस में बोलते है कि नाम भी बदल दिया जाना चाहिए किसका बॉल्शविक पार्टी का ए आजा गाया प्रोविजनल गवर्मेंट है हम खुश है तो लिबरल्स भी हमने जैसे देखा शोशलिस्ट भी हमने देखा जो military के कुछ लीडर्स थे वो सभी लोग मिलके गवर्मेंट बना के चला रहे थे तो देश के लगबाल गपक सभी लोग खुश दिख रहे थे किस से प्रोविजनल गवर्मेंट से उस बीच में लेनिन आके बात करते हैं कि सोशलिस्ट सीजर टू पावर होना चाहिए मतलब सोशलिजम की बात करने वाली जो पार्टी है बॉल्शेविक पार्टी उसको पावर अपने हाथ में लेलना चाहिए सोवेट स्टाइल में अब क्या नहीं है मतलब लेनिन के सपोटर्स ठीक है बॉल्शेविक पार्टी के मेंबर्स वो खुद ही एक समय के लिए क्या हो गय थे शर्प्राइज थे कि लेनिन के अपरेल से सथीज़ नहीं है अभी प्रोविजनल गॉर्मेंट को ही सपोर्ट करना चाहिए मतलब अभी समय उतना सही नहीं है कि हम एक और revolution ले आए, February revolution के बाद में हम जो चाहते थे, change चाहते थे, राजा को हटाना चाहते थे, वो मिल गया है हमें, फिर और क्यों change की बात करें हम, तो सेंस में शुरवात में लोग जो थे वो ready नहीं हो रहे थे, ठीक है, they thought it was not the right time for socialist revolution and the provisional government should be supported, मतलब कि ब socialist revolution लाने के लिए भी सही समय नहीं है, and the provisional government should be supported, और जो provisional government बनाई है, उस government को सपोर्ट करके भी चीज़ें चलती रहना चाहिए, तो इस तरह से बात की जारी थी, ठीक है, but the development of subsequent months change their attitude, लेकिन समय के साथ में कुछ-कुछ ऐसा हुआ, ठीक है, अब कुछ-कुछ कैसा मतलब over the period of time, February के बाद में, March, April, May, June में कुछ ऐसा होता है कि लोगों का जो mindset था, जो लोग बोल रहे थे कि provisional government को support करेंगे, तो सारे लोग धीरे-धीरे Lenin के अपरिल thesis के साथ ready हो रहे थे, Lenin के argument के साथ, argument के साथ में लोग ready हो रहे थे कि हाँ, socialist revolution होना चाहिए, ऐसा क्या हुआ होगा, ठीक है, आप भी सोच रहे होंगे कि ऐसा, आखिर हुआ क्या था, कि जो लोगों का नजरिया बदल गया provisional government को लेके, तो अब हम वो क्या करेंगे, next part में पढ़ने वाले हैं, तो I hope आपको देखो, कहानी relate कर पा रहे हो, मैं आपको question के साब से parts में चीज़ें आपको बता दिया, ठीक है, तो ये gap period के बारे में पढ़ रहे हैं, कि February से October revolution अभी आने वाला है, तो उसके बीच में जो gap period था, तो उसमें क्या-क्या development हो रहे थे, April thesis Lenin की, ठीक है, और initially after February क्या situation रही थी, और अब हम देखेंगे, कि what were the subsequent developments, ठीक है, which created the situation whereby people started demanding another revolution, people started demanding, मतलब Bolshevik party की जो ideology थी, जो Lenin ने अर्ग्यू किया था कि change होना चाहिए, तो लोग उसको support क्यों करने लगे, ठीक है, ये सारी चीज़ हम next video में पढ़ने वाले हैं, इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं, magnetbrains.com पर class 4th से class 12th तक, सभी subjects, सभी chapters और सभ chapters के sub-topics, एक arranged format में available हैं, जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, और download कर सकते हैं, feel free to visit our official website magnetbrains.com, मिलते हैं next video में, thank you, thank you very much. Hello everybody, this is दिग्रास सिंग, राजपूद, welcome to magnetbrains. लैनिन वापिस आते हैं, लैनिन वापिस आते हैं, एक्जाईल से, उसके बाद में लैनिन क्या करते हैं, अप्रिल थीसेस देते हैं, उनके अप्रिल थीसेस में क्या होता है, कि शुरुआत में जो उन्हीं की party के member थे, वो confused थे, surprise थे, कि लैनिन ऐसा क्यों चाह रहें, अभ इसमंझ में अब यहां से हम कहानी आगे बढ़ाते हैं तो रीजन for October Revolution देखो क्या होता है वर्कर्स मोमेंट ग्र्यू वर्कर्स मोमेंट ग्र्यू मतलब क्या है कि अब वर्कर्स जो थे तो ज्यादा से यादा वर्कर्स participate कर रहे थे workers की associations में वो अपने Soviets अलग बना रहे थे ठीक है trade union factory committees यह सारी चीज़े बन रही थी connect this with events after February Revolution जैसे मैंने बताया ना भी कि February Revolution के बाद में क्या है लोगों को association बनाने की Soviet बनाने की आजादी दे दी थी तो वही यहां पर हो रहा था कि workers जो थी उन्होंने अपने movement को accelerate कर दिया ठीक है they have started making more and more Soviets more and more committees groups these all things तो जब इसके चलते क्या हो रहा है कि जादा से जादा committees बन रही है तो उन्हों they started questioning industrialists तो जो industrial owners थे जिनकी industries में काम करते थे उनके अगेंस में trade unions question करना स्टार्ट कर दे थी अब मैंने आपको बताया था कि जो provisional government बनी है तो provisional government dominate कौन करता था industrialist वगेरा लोग dominate करते थे starting में बताया था तो उस sense में क्या हुआ अभी देखो उस sense में ऐसी हो गई कहानी कुछ हमारी कि पहले जैसे राजा था राजा के against में जनता होती थी तो अब क्या हो गया कि अभी provisional government है जिसमें industrialist है अब क्योंकि trade unions, factory committees ये सारी चीजें बनी है और ये industrialists को oppose कर रही है तो इसके चलते फिर वही वाला relation डवलप हो गया एक तरह से देखा जाए तो कि पहले राजा था provisional government आ गई है और उनके against में अबाज workers उठा रहे हैं पहले भी उठा रहे थे अभी भी उठा रहे हैं ठीक है तो वह एक ऐसी situation डवलप हो गई है soldiers committees were formed in the army army में भी क्या होने लगा soldiers ने अलग-अलग committees बना लिए क्योंकि पहले पूरी की पूरी आर्मी किसे चेंडर में हुआ करती थी पहले पूरी की पूरी आर्मी राजा केंडर में थी क्योंकि जाने के भाद में क्या होता है? तो provisional government t forgot ich टेकनिकली देखा जाया तो country को लीड कर रही है लेकिन अलग-अलग groups थे पार्टी थी अलग-अलग जैसे बॉल्शिविक पार्टी थी तो उसके चलते क्या है कि आर्मी में जो लोग है वो भी किसी ना किसी आइडिलोजी को तो सपोर्ट करेंगे ही तो ऐसा देखने को मिल र को तो इस तरह से यहां पर भी बाइफ्रेकेशन चालू हो गया था ठीक है फिर क्या होता है इन जून अबाउट 500 सोविएट सेंट रिप्रेजेंटेटिव फॉर फॉर एन और रशियन कॉंग्रेस और सोविएट यह इसको एको क्या होता है तो उस तरह से यह जो सोविएट इस बने थे मैंने आपको बताया है आपए कि ट्रेड उनियन कमिटीज बनाने की आजादी दे गयी थी और फेबरेरी रवलिशन के बाद में बहुत सारे सोविएट्स बन गये थे तो जो बहुत सारे बहुत सारे कितने थे यहां पर 500 सोविट्स ठीक है तो जून में उन से जो आजादी मिल गी थी तो आजादी का इतना फाइदा उठाया लोगोंने कि 500 गुरुप बन गए अब ये सारे 500 गुरुप कहा गए थे ये 500 गुरुप ने अपने अपने रिप्रेजेंटेटिव पहुचा है All Russian Congress for Soviet तो जैसे हम कहते हैं कि आपने इंडियन नेशनल मुवेंट में अगर आपको थोड़ा से इंटरेस्ट हो पड़ा हो तो आपको समझ में आएगा कि क्या होता थे पहले जितनी भी पार्टी ये देश की सारी पार्टी इस इखटी होती थी इंडिपेंडेंस से पहले और डिसकस करती थी राउंटेबल कॉन्फरेंस होते ये सारी चीज़ होती थी तो उसी तरह से रशिया में क्या है कि बेशक रूल कौन कर रहा है जो प्रोविजनल गवर्मेंट बनी थी जो पेट्रोगार्ट सोविएट था वो रूल कर रहा था ठीक है लेकिन जो दूसरे सोविएट थे तो उनकी भी बात तो सुनी जाना चाहिए तो इस तरह से 500 सोविएट की रिप्रेजेंटेटिव कब गए जून में जो आल रशियन कॉंग्रेस आल रशियन कॉंग्रेस ऑफ सोविएट की जो मीटिंग हुई थी उसमें गए ठीक है तो इस तरह से क्या है कि इस तरह से हम देख रहे है कि लोगों का रिप्रेजेंटेशन बढ़ता जा रहा है लोगोंने कुशन करना स्टार्ट कर दिया है लोगों में बाइफर्केशन हो गया है ठीक है अब यह जो आल रशियन कॉंग्रेस ऑफ सोविएट बनी थी तो इसमें क्या इसमें बॉल्शिविक के सपोर्टर्स बहुत जादा थे और ठीक है अब इन सारी चीजों को जब लिचे कारण है देखो कारण क्या है कि all this was seen as the growing influence of Bolshevik to take power against provisional government ठीक है तो यह जो भी हो रहा था तो कहीं ना कहीं ऐसा दिख रहा था कि workers का ज्यादा सपोर्ट किसको था बॉल्शिविक पार्टी को बॉल्शिविक पार्टी के सपोर्ट में soldiers भी उतर आये थे अब यह जो 500 Soviets थे इन्होंने अपने representatives पोचाये थे all recent Congress of Soviet में तो यहाँ पे भी क्या है यहाँ पे भी हमें देखने को मिलेगा कि बॉल्शिविक के supporters जादा थे तो इन सारी चीजों के अगर ऐसे ही influence बढ़ती रही है तो वो क्या कर लेगी वो provisional government को धक्के मार के निकाल देगी तो आपके मन में भी ऐसी सवाल आ रहा होगा government ने कुछ तो कहा होगा या से कुछ तो किया होगा government ने जब इतना कुछ development हो रहा है तो government ने कुछ तो action लिया होगा government के पास power है जि ठीक है बोल्शविक पार्टी जो है तो बराबर में दिखने लगी थी provisional government के तो इन सारे discontent को control करने के लिए जो भी ये आवाजे उठ रही थी इन आवाजों को दबाने के लिए provisional government ने क्या किया provisional government ने controlled worker by arresting their leaders workers को कैसे control करा उनके leaders को arrest करने start कर दिया leaders को पकड़ पक ठीक है यह देखो यह क्या है प्रो विल्शविक demonstration on 17 जुलाई 1917 being fired upon by the army आपकी बुक में भी दिये फोटो तो मतलब क्या है किस तरह से अब जब कोई प्रोटेस्ट कर रहा है अगर बॉल्शविक पार्टी के अब यहां पर प्रोटेस्ट राजा तो ही नहीं किसके अगेंस म अब आगे क्या होता है तो इस तरह से हम देखने कि cities में situation अब क्या होते जारी बिगरती जारी यह और यही क्या बनीए यही बनीए reasons for October revolution कि कल को अगर October revolution आता है तो उस October revolution के लिए कारण क्या होगा उस October revolution के लिए कारण यही होने वाले हैं ठीक है मैंने आपको बताया कि किस तरह से लोगों के अंदर discontent बढ़ता जा रहा था वरकर्स के अंदर soldiers के अंदर ठीक है अलग-अलग Soviets जो थे वो बॉल्शविक को सपोर्ट कर रहे थे लेनिन ने पहले ही बात छेड़ दी थी क्या छेड़ दी थी लेनिन ने बात लेनिन अप्रेल थी से पहले ही दे चुक तो इसके चलते क्या होता कि अब बॉल्शविक leaders को ढर ढर के भागना पड़ रहा था क्यों क्यूंकि पावर तो provisional government के पास है तो अपने ऑगेंस में जो भी आवाज उठने वाले लोग थे जो दूसरे आवाले लोग थे बॉल्शविक पाटी थी उन्हें डर आ गया एक कि अब यह government वही मोनारक वाला system अपनाने लगी है ठीक है और यही डर भी रहता है लेजिन को कि अगर control नहीं किया गया किसको provisional government को एक और revolution जल्दी नहीं लाए गया तो dictatorship में convert हो सकती है provisional government ठीक है लेकिन situation countryside में कुछ और थी मतलब अगर ग्रामिन शेतर में देखो गया countryside peasants and socialist revolutionary leaders pressed for a redistribution of land अब यह देखो क्या है देखो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था अगर द्यान हो तो कि socialist revolutionary है और socialist Democrats है socialist Democrats मतलब कौन वो लेनिन वाला जो विंग है जो बॉल्शविक पार्टी का जादा है और दूसरा क्या socialist revolutionary है तो यह अधिकतर countryside में का काम जादा है जो क्या है वालेंस में विश्वास रखते हैं लेकिन ultimately दोनों की roots तो socialism पर ही है न तो एक तरह से काम एक जैसे ही करते वो पावर लेना बस ठीक है तो यहाँ पर वही होता countryside में क्या situation थी कि जो peasants थे और जो socialist revolutionary leaders थे इन लोगों ने क्या करा इन लोगों ने nobility के उपर pressure create करना इस्टार्ट करा क्या कि land को redistribute किया जाना चाहिए ठीक है यह April 30s का एक पार्ट था land को redistribute किया जाना चाहिए तो इ अभी देखो अभी यह जो पूरा हम चेंज देखने को मिल रहा है ना हमें कि October revolution आने वाला है October revolution के बाद में Bolshevik power में आ जाएंगे अभी तो नहीं आएं तो यह अभी शहरों तक सीमित है गाओं में क्या हो रहा है गाओं में एक तरह से peasants अपने अपने अंड पर revolution कर रहे है अपने अपने अंड पर revolution कर रहे हैं पीजन्स ने कबजा करना स्टार्ट कर दिया था जुलाइ से सप्टेंबर के बीच में 1917 में बहुत सारी जमीनों पर कबजा कर लिया पीजन्स ने अब आपके मन में सवाल ही आया होगा कि यह जो October revolution है ठीक है बॉल्शोविक के दौरा है कैसे हुआ और क्या हुआ होगा इस revolution में तो वह मैं आपको बता हूँगा अभी एक बार मैं आपसे question पूछता हूँ एक क्या पूरी कहानिया आप रिलेट करो आगे से पीछे तक कैसे कि after February कैसे चीज़ें बदलते चलेगी ठीक है after February मैंने आपको बताया क्या क्या हुआ April thesis Lenin ने एक proposal रखा कि हमें Soviet should take over the power लेकिन तब लोग ready नहीं थे फिर क्या होता है फिर कुछ subsequent developments होते है over the period of time जिसके चलते चीज़ें बदल जाती है चीज़ें क्या बदलती है तो वही मैं करी दिया था और जैसे-जैसे प्राइब बिंह adaptे जा रही सी उन्हेसे जारी घिसकी जैसे जैसे प्रोविजनल ग़र्मेंट के आदद बीगहाते जा रही थी प्रोरविजनल कर दिया अपनी policy इसको स्यक्र意िक कर दिया अ Greek demonstrator icon अने और उन उपर क्या करना कर दिया मत पीजन्स ने अपना काम स्टार्ट कर दिया था पीजन्स ने क्या कर दिया था जमीनों पर कब्जा करना पीजन्स सीज्ड लैंड बिट्वीन जुलाई एं सप्टेंबर 1947 तो कंट्री साइड में काम चालू हो गया था और यह जो भी अक्टिविटी हुई यह दिस ऑल प्रोव कैसे इवॉल्व हो October Revolution clear है इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ओफिशल वेबसाइट Magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं Magnetbrains.com पर क्लास 4 से क्लास 12 तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अविलेबल हैं जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं फिल फ्री तो विजिट आर ओफिशल वेबसाइट, www.magnetbrains.com मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थेंक यू, थेंक यू बही मच इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे, The Revolution of October 1917 फाइनली हम उक्टोबर रेवलिशन पर पहुझ गए हैं ठीक है दोगो मैंने पिछले वीडियो में आपको सारा बैग्राउंड बता दिया कि कैसे फेबरेरी से उक्टोबर के बीच में क्या क्या हुआ जिसके कारण उक्टोबर रेवलिशन आना है ठीक है आएगा भी रास्त हैं तो अब हम वह देखने वाले हैं कि अप्टोबर रेवलिशन हुआ कैसे ठीक है जो मैंने आपको लास्ट स्लाइड पे एक सवाल के साथ में छोड़के गया था कि रेवलिशन कैसे हुआ क्या हुआ रेवलिशन में तो वह सारा सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बता है कि प्रोविजनल गवर्मेंट को दिख रहा था कि बॉल्शेविक गवर्मेंट हमारे बराबर पावर में आके खड़ी हो गई है तो इनकी बीच में कंफ्लिक्ट बढ़ता जा रहा था दर लग रहा था प्रोविजनल गवर्मेंट को कि कहीं बॉल्शेविक गवर्मेंट के लोगों के उपर गोलियां चलवा देना, वरकर्स के लीडर्स को अरेस्ट कर लेना, तो इस तरह से जिस एटिट्यूट से वो रियक्ट कर रही थी, कौन प्रोविजनल गवर्मेंट, लेनिन को ये डर लग रहा था, जो मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया, क्या उस सेंस में अब क्या करते हैं, लेनिन प्लानिंग स्टार्ट करते हैं, उन्होंने बोला कि प्रोविजनल गवर्मेंट को हराएंगे, कैसे हराएंगे, तो फेबरी रेवलिशन में जैसे हमने राजा को हरा है था वैसी अब क्या लाएंगे, ऑक्टोबर रेवलिशन ले आर्मी अब देखना supporters कौन कोने आर्मी में supporter है मैंने बताया कि soldiers started making committees पिछले वीडियो में पढ़ा था तो उस तरह से आर्मी में भी कुछ बॉल्शेविक party के supporter होंगे ठीक है Soviets जो अलग-अलग group बने मैंने बताया था कि 500 Soviets के representatives गए थे All Russian Congress में ठीक है तो वहाँ पे कुछ Soviets Bolshevik party को support करती थी तो इन Soviets का support लिया and factory workers ठीक है तो जो factory worker थे उन लोगों का भी support लिया लेनिन ने तो लेनिन ने या फिर कह सकते हैं बॉल्शेविक party के जितने भी supporter थे आर्मी में, Soviets में, factory workers में तो लेनिन started up planning with them ठीक है इन सभी लोगों के साथ मिला के इन लोगों के साथ में planning स्टार्ट करी किसके against में? Against the provisional government ठीक है? provisional government के against में planning स्टार्ट कर दिये चलिए यहां तक आगी चीज़ें समझ में? अब आप सोच रहे होंगे या फिर पूछना चाह रहे होंगे कि क्या था plan? ठीक है? plan क्या था? क्या plan था? तो समझ जाना आप, plan क्या था? अभी अब बात यह होती कि plan क्या था? तो यह तो secret रहेगा क्यों? क्योंकि यह Lenin ने secretly अपने supporters के साथ बनाया था अपने supporters के साथ बनाया था तो Lenin ने किया क्या चलो मैं बता देता हूँ आपका उनको secret plan कि Lenin persuaded the Petrogaard Soviet and Bolshevik Party मतलब कि जो Petrogaard Soviet था और Bolshevik Party जो थी तो इन दोनों को persuade कर लिया अब देखो आप confuse हो रहे होंगे कि Petrogaard Soviet ने ही तो क्या बनाया था? provisional government बनाया थी तो जी हाँ वो group ने एक साथ क्या किया था? राजा के अगेंस्ट में अबाद उठाई थी और तब जाके कहीं राजा ने step down किया था लेकिन पूरा का पूरा group थोरी ना कोई provisional government बैठ गया मैंने आपको बताया provisional government was dominated by whom? dominated by army officials, land owners, industrialists तो उसमें जो upper strata के लोग थे वो dominate कर रहे थे पेट्रोगाट Soviet ने no doubt February revolution लाने में पेट्रोगाट Soviet का ही important role था लेकिन सारे के सारे जो workers थे पेट्रोगाट मतलब February revolution में हमें देखा जैसे की workers ने भी participate किया था कुछ soldiers ने भी participate किया था तो सारे लोग पावर में थोरी चले गए थे तो लेनिन ने क्या किया जो पेट्रोगाट Soviet था उसे persuade किया उसे मना लिया कि चलो तुम हमारे साथ मिलो हम provisional government को हराएंगे बॉल्शविक पार्टी ठीक है बॉल्शविक पार्टी और पेट्रोगाट Soviet सभी लोगों ने मिलके लेनिन ने सबको मनाया ठीक है लेनिन पर्सुएडेट पेट्रोगाट Soviet और बॉल्शविक पार्टी टू एग्री टुए सोचलिस्ट सीजर ऑफ पावर ठीक है यह समझ्य वाली चीज़ है मतलब सोचलिस्ट revolution की बात करी लनीन ने किसके साथ मिलके पेट्रोगाट Soviet के साथ में और बॉल्शविक ठीक है अपने साथ लिया अपने साथ लिया मतलब क्या है कि एक military की तुकडी जो थी military का एक जो विंग था पूरा का पूरा वो लेनिन के साथ हो गया तो एक appointment of military revolutionary committee हुई ठीक है अब यह जो military revolutionary committee यह क्या है एक group बनाया जाता है जिसको lead कौन करते हैं अनर्दी leadership of Leon Totsky ठीक है Leon Totsky leadership के अंदर में military revolutionary committee बनाये गई है देखा एक चीज़ बताता हूं कि हमने पिछली slide में पिछले वीडियो में पढ़ा था कि जब provisional government ने क्या करना start किया बॉल्शविक leaders को suppress करना start किया तो बॉल्शविक leaders छोड़ छोड़ के भाग गहे थे देश ठीक है उन्हें डर लगने लगा था कि यहां रहेंगे तो प्रोविजनल government जो है तो प्रोविजनल government के leaders हमें मार देंगे ठीक है तो Lenin क्या कर रहे थे जाकि हमें एक socialist revolution लाना है फिर उसके साथ में क्या होता है उन्होंने military revolutionary committee भी बना लिया अंदर यह अंदर यह देश में ठीक है military revolutionary committee का और उन्होंने सारी planning बना लिए कि अब हमें क्या करना है अब हमें बस एक दिन तकता पलेट करना है तकता पलेट करना है मतलब कि प्रोविजनल government को हटाना है और एक socialist government को establish करना है socialist Caesar of power लाना है socialist revolution लाना है आगया समझ में यह तक ठीक है अब देखो क्या होता आगे the date of uprising was kept secret अब देखो क्या है उन्होंने इतनी सब को secretly करा कि सारे लोगों को बता है भी निकिए हमें किस दिन finally launch करना किस दिन finally thrust देना है उन्होंने सब को secret रखा तो the date of uprising was kept a secret अब आप excited हो इस चीज के जानने के लिए कि आखिरकार बाद में क्या होता है what happened next ठीक है तो यह planning वाला पार्ट पूरा मैंने बता दिया कि जो revolution होता है October 1917 का तो 1917 October revolution की planning इस तरह से हो गई है पूरी ठीक है अब planning के बाद में execution कैसे होता है क्योंकि date जो थी वो date क सीक्रेट रखा गया लोगों को नहीं पता था क्या होने वाला है चीक है लेकिन October में होगा इतना सबको पता था पता है क्यों पता है क्यों कि आप बोल दो कि सर October revolution तो पढ़ रहे तो मैं तो पता है ठीक है बड़े समझदार हो अब देखो क्या होता फिर next क्या होता है तो ज जो प्लानिंग करी थी पूरी military revolutionary committee जो बनाई गई थी इस military revolutionary committee ने अपना काम कर दिया था कैसे काम किया हो हम बताता हूं देखो military revolutionary committee sees government officers and arrested ministers government officers को फटा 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 फट सब को अंडर में ले लिया अपने government ministers जितने भी थे तो ministers को arrest कर लिया मैंने वही बता है कि military revolutionary committee का है अंदर है अभी देश के ठीक है वहीं पे पेट्रोगार्ड में है पूरा सब कुछ लीडर जो लियान टॉट्स की वो भी सब कुछ देखा परखा है उनका तो उन्होंने फटा फट काम किया 24 तारिक के दिन military revolutionary committee ने power अपने पास ले ली सारे officers को arrest कर लिया ministers को arrest कर लिया अब एक ship ठीक है एक जहाज था समुद्र में किदर गया ship Aurora ये रहा ठीक है तो ship Aurora was sailed to winter palace ये क्या है मतलब ship Aurora sailed the winter palace and many other vessels sailed and took over the military points तो जैसे जो river नेवा थी तो river ऐसी चोटी सी river नहीं है बड़ी river है ना तो वहाँ पे क्या ship उतार दी गई है ठीक है submarines उतार दी गई है और इन्होंनों क्या कर लिया जितने भी strategic point थे winter palace जो था winter palace पे कबजा कर लिया soldiers पॉज़ गए वहाँ पे कौनसे soldiers जो pro bolshevik थे जो bolshevik के supporter थे तो वह soldiers पॉज़ गए उसी तरह से बहुत सारे दूसरे vessels छोटी छोटी ship submarines ये सारी चीज़ें क्या है जितने भ night city was under committee's control ठीक है ये टरशन है किसका टरशन है military revolutionary committee का military revolutionary committee ने planning करी लेनीन ने परस्वेट करा था सारे जितने भी petro guard soviet थे जो भी उनके आर्मी के members थे ठीक है bolshevik party के कि अपन socialist Caesar of power लाएंगे लियान टोट्सकी के अंडर में क्या होता है military revolutionary committee बनती है और जो तारिक ताई की जाती है उस तारिक पर काम करना चालू करते है अपना और इस तरह से वो क्या कर लेते हैं पूरा कबजा कर लेते हैं कहां पे कबजा करेंगे ये petro guard में ठीक है ध्यान रखना petro guard जो capital city थी वह कुछ किया गवर्मेंट ने जो बन सकता था गवर्मेंट से गवर्मेंट ने वो किया लेकिन गवर्मेंट successful नहीं रही और इसी कारण से क्या देखते हैं कि military revolutionary committee अपनी कमांड जमा पाती है गवर्मेंट ने क्या किया था सेंसिंग ट्रबल प्राइम मिनिस्टर किरंस्की समन ठीके तो prime minister करिरंस्की दिखा देतें आपको यह है prime minister करिंस्की कौन से prime minister तो जो प्रोविजनल neighbors बनी थी par प्रोविजनल गवर्मेंट के जो प्राइम मिनिस्टर थे वो यह अंकल थे जिक एक एन्हीकी लीडर्शिप में सारी चीजे हो रही थी तो प्राइम मिनिस्टर केर synthetic की ने का किया प्राइम मिनिस्टर केरंस्की लेकिन जो इनके वफदा थे उन टृप्स को समन किया प्राइम मिनिस्टर ने कि जाओ तुम फठाफट क्या करो तुम जा के जो بھی इनकी बिल्डिंग्स है बॉल्शविक पाटी इसके पाठी की बिल्डिंग्स वगरा पर आफर बॉल्शविक पार्टी के जो लीडरस है उन् इतने troops को पहुचाते भी है military men loyal to government seize the building of two bolshevik newspaper तो जितनी भी military men किसके towards loyal थे ठीक है loyal to government जो government के towards loyal थे provisional government के seize the building of two bolshevik newspaper जो जहां से चलते थे तो इन्होंने ये presume किया कि शायद यहां पे कुछ meeting meeting करेंगे यहां से कुछ start होगा तो उन्हें buildings वगरा को क्या कर लिया offices were taken over by the pro-government troops ठीक है तो जो pro-government troops थी उन लोगोंने क्या कर लिया जितने भी telephone और telegraph offices थे सब पर कभजा करके रख लिया सबको अपना कभजा जबा लिया सारी चीजों पर तो इन सारी चीजों के चलते क्या है आप देखोगे कि दम पूरा government ने भी लगाया provisional government ने क्या कि revolution को रोखा जा सके बट all this was of no use लेकिन यह किसी यूज का नहीं रहा मतलब इससे कुछ ज्यादा कह सकते हैं better results निकल के आये नहीं सामने क्यों क्योंकि जो बहतर planning थी वो किसकी थी वो बॉल्शिविक पार्टी की बहतर planning थी military revolutionary committee की बहतर planning थी और मैंने बताया कि by night city was under committee's control तो पेट्रोगार्ट पे इस तरीके से कबजा कर लिया ठीक है तो यही है the revolution of October 1917 I hope आपने पहले के वीडियो भी देखे हैं क्योंकि तभी कहानी connect करने में मजा आएगा कि किस तरह से February revolution होता है फिर February से October के बीच में discontent बढ़ जाता है बॉल्शविक पार्टी का खास करके किसके against में provisional government और फिर वो किस तरह से planning करके provisional government को position से हटाते हैं प्राइम मिनि revolution complete हो जाते हैं आपकी बुक में से लिया है फोटो ठीक है तो उसके बाद देखो यहां पर दो सरकल दिख रहे हैं यह लेनिन है यह टॉट्सकी है तो लेनिन और टॉट्सकी विट वरकर्स एट पेट्रोगार्ड तो उन्होंने कबजा कर लिया तो वरकर्स के सांथ में फिर approval by majority Soviet at all Russian Congress in Petroguard तो क्या होता है कि जो बॉल्शिविक ने जो भी किया ठीक है हमने देखा ना पूरा तक्ता पलट कर दिया बॉल्शिविक पार्टी ने तो बॉल्शिविक पार्टी की इस step को अप्रूफ कर दिया गया किसके दोबरा अप्रूफ कर दिया गया all Russian Congress in Petroguard मतलब जितनी country में दूसरी और भी Soviets जो बनी थी तो सभी Soviets ने बोला कि हाँ हाँ बॉल्शिविक पार्टी ने बहुत अच्छा काम किया है तो इस तरह से क्यों गया लेजिटिमेसी मिल गई बॉल्शिविक पार्टी को कि बॉल्शिविक पार्टी ने जो भी क्या सहीं किया है बॉ जो आदमी थे वो अब पावर छोड़ने को तयार रही थे तो लड़ाईयां चलती रही है बॉल्शिविक पार्टी के बीच में और गवर्मेंट के बीच में ठीक है बट बाय दिसंबर दी बॉल्शिविक कंट्रोल दी मॉस्को पेट्रोगाड एरिया तो पूरा का पूरा पेट्रोगाड से लगा के मॉस्को ठीक है ये पूरा एरिया जो था तो किसने कंट्रोल में ले ली था अपने वो बॉल्शिविक पार्टी ने अपने कंट्रोल में ले लिया था तो इस तरह से जो है October Revolution evolve होता है, clear है, देखो मैं फिर से कहा रहा हूँ, एक बार recap करो कहानी को, मतलब बुक भी मत देखो, कुछ भी मत करो, सिर्फ अपने मन में दोहराओ उस चीज को, कि कहां से February Revolution उठता है, ठीक है, February Revolution के बाद में किस तरह से provisional government को और वाल्श वीग पार्टी के बीच में discontent develop होता है, और discontent के बाद में क्या होता है, कि हमने बता दिया canvayER, reasons भी बता दिये की चीज़ीं याद होते तो यह हुगया हमारा सब कुछ अब हम देखेंगे कि October जैसे हमने देखेंगे कि October Revolution के बाद मैं बदला है, क्लेर हैं इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ओफिशाल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं magnetbrains.com पर class 4th से class 12th तक सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics एक arranged format में available हैं जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हों डाउनलोड कर सकते हैं Feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं नेक्स वीडियो में Thank you, thank you very much Hello everybody, this is दिग्राश सिंग राजपूद Welcome to Magnet Brains इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे What changed after October अब देखिए, बिष्ले वीडियो तक हम लोगों का October revolution आ चुका है अब बहुत सारे बच्चे जो स्मार्ट होंगे वो क्या बोलेंगे What changed after October तो October के बाद में October मेहना बदल जाता है November आ जाता है तो Congratulations आपकी बुद्धी बहुत तेज है लेकिन हम किस perspective में पढ़ रहे हैं हम पढ़ रहे हैं Russian revolution वाले perspective में अब हम देखेंगे October revolution होता है Revelation होने के बाद में क्या होता है चीजें बदल ती है तो अब जो चीजें बदली है जैसा हमने देखा था चेजें बदली थी एक क्रक्स बताता हूँ मैं आपको February revolution के बाद में क्या देखा कि मोनार्की को अब्डिकेट करना पड़ा गवर्मेंट आ गई अब October Revolution के बाद क्या होता है कि जो गवर्मेंट बनी थी उस गवर्मेंट को हटाये गया और टुक ओवर किसने कर लिया बॉल्शिविक पार्टी ने Socialist Revolution हुआ सही मायने में ठीक है? तो यह हो गया अब चीज़ें कैसे बदलती October Revolution के बाद में क्या-क्या बदलता है वो सारा सब कुछ हम इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं क्लियर है? रास्ता समझ में आगया कि हम क्या पढ़ने वाले हैं? स्टार्ट करते देखो तो सबसे पहले क्या है? कि पावर में आते से क्या करता है आदमी? पावर में आते से अपनी विचार धारों को इंप्लिमेंट करता है जो उसके opinions थे जो उसके viewpoints थे उसे implement करेगा तो वह यहाँ पर होता है कि implementation of April thesis जो Lenin ने बोला था कि हमें एक socialist seizure of power लाएंगे socialist revolution लाएंगे और उस एक बार पावर में आने के बाद में क्या करेंगे वो? एक बार पावर में आ जाएं पावर में आने के बाद में वो अपनी April thesis को implement करेंगे तो उन्होंने वही काम चालू भी किया होगा क्या चालू किया देखो Banks were nationalized सबसे पहली चीज जिस चीज़ का उन्होंने promise किया था Banks were nationalized by November 1917 तो November 1917 आते आते क्या होता है कि Banks को nationalized कर दिया जाता है सारे Banks को nationalized कर देना मतलब कि जो उनकी ownership और जो management होगा अब वो कौन समालेगा? Government समालेगी तो ownership and management by government फिर अगली चीज़ क्या होती है Peasants took over the land of nobility as it was declared as a social property जितनी भी जमीन थी सारी जमीन को क्या declare कर दिया गया social property मतलब वो जनता क्यों हो गई है तो अब जैसे social property समाजिक कह सकते हैं कि property उसको declare किया गया जमीन को तो लोगों ने क्या करना इस्टार्ट कर दिया Peasants took over the land of nobility Peasants ने बोला अच्छा मोका है यह जमीन छुडा लो फटा फट तो nobility के पास इतनी भी जमीने थी सारी जमीने पर जा जा के कबजा कर लिया सारी जमीने अपने अंडर में एट ली तो यह वही वाली बात है उन्होंने लेंड रीडिस्ट्रिबिशन की बात करी थी यहां पर लेंड रीडिस्ट्रिबिट हो गई है फिर क्या होता है लार्ज हाउस वर पार्टिशन अकॉर्डिंग टुदी साइज ओफ फैमिली मतलब जिसके घर में जितनी जनसंक्या उसको उतना बड़ा घर मिल रहा था यहां पर ऐसा हो गया मतलब आपकी फैमिली बहुत छोटी है तीन लोग रह रहे हैं आप तो उसके हिसाब से क्या आपको ज़्यादा बड़े घर की जरुद नहीं और जिसके पास जैसे कोई अरिस्टोक्रेट थे जो नोबिलिटी थे जो लार्ज लेंड ओनर्स थे तो उन्होंने अपना घर बड़ा बना के रखा था ठीके शौफ करते थे वो तो उस सेंस में क्या है कि अब ऐसा नहीं था एक बार जब October Revolution हो जाता है तो October Revolution के बाद में Lenin क्या बोलते है कि नहीं partition कर दो जिसकी जितनी बड़ी family होगी उसको उस हिसाब सा घर दिया जाए ऐसा नहीं कि लोग छोटी family वाले बड़े-बड़े घर में रह रह रहे है ठीके तो यह हो गया Large houses were partitioned according to the size of family Use of old titles of aristocracy was banned To promote equality क्यों किया गया वो भी समझाता हूं में मतलब जो old titles का use किया जाता था old titles का use किया जाता था क्या किया जाता था old titles में समझना इस चीज को कि कोई राजा था तो राजा अपने नाम के आगए कोई prefix लगाता था ठीक है या फिर वो उस नाम के चलते क्या होता था दूसरे लोगों मैं अपने आपको ऊपर बताने की कोशिश करता था तो इस तरह से जितने भी titles वगरा हुआ कर दे थे इनसे भी titles को क्या किया गए या बैन कर दिया गए कि कोई भी title नहीं लगाएगा सारे लोग एक समान रहेंगे तो इससे equality आएगी ठीक है फिर क्या होता है तो शो दी चेंज, new uniforms were designed for the army and officials example, बोदेनोवका hat तो ही उसका example है, मैं आपको दिखात दो देखो क्या है कि अब क्या होता है, power किसके पास है power एक तरह से देखा जाओ, बोल्शेविक party के पास नहोंने क्या क्या changes की वो आपको बता दिया उन्होंने equality को दिखाने के लिए या फिर कह सकते हैं कि change दिखाने के लिए हाँ आप सत्ता में परिवर्तन हो गया तो इस तरह से soldiers ने जैसे जो hat पहनी है ऐसी hat लगा दी गई थी uniform में ठीक है uniform change कर दी गई है जैसे आप देखोगे यहाँ पर स्टार में आपको दिख रहा है communist symbol भी दिख रहा है तो इस तरह से क्या किया गया इस तरीके से changes को express किया गया society में जैसे यहाँ पर land redistribution among farmers farmers को जमीन दी जा रही थी वापिस तो यह सारे बदलाव यह सारे बदलाव आ रहे हैं थे ठीक है यह हो गया समझ में आ गया पिर उसका आद में बॉल्शविक party was renamed as Russian communist party बोला था Lenin ने this guy is something right रावडी राठो ठीक है जो मैं बोलता हूं वो मैं करता हूं तो उन्होंने वही किया यहाँ पर कि बोला था October revolution के बाद में क्या-क्या बदलाव आएं वो मैंने आपको बता दिया ठीक है यह सारे changes आएं अब आप सोच रहे होंगे कि यह सारे changes तो ठीक है लोगों ने accept कियोंगे लोग खुश होंगे कुश कौन नहीं होगा जिसके घर तोड़े जा रहे थे छोटा कर दिया गया था तो वो लोग खुश नहीं होंगे बेशक लेकिन overall आपको ऐसे लग रहा होगा सारी चीज़ें बहुत अच्छी है तो नहीं ऐसा नहीं था Was everything so smooth after October Revolution? तो no it was not like that ठीक है? No there was problems also तो क्या problems थी? अब यह आपको एक specific question आ जाएगा क्या? कि what were the problems after October Revolution? तो जो problems थी वो सारी चीज़ें अब हम next video में discuss करने वाले हैं I hope आपको यह समझ में आगया what changed after October Revolution? तो यह सारे points आपको ध्यान रखना है क्योंकि इस पर direct question ऐसे जाने वाला है What are the changes which Lenin या फिर what are the changes which Bolshevik party introduced after October Revolution? तो उसमें आपको यह सारी चीज़ें लिखना है Clear है? यह सारा होगे हमारा अब हम next video में क्या पढ़ेंगे? कि problems क्या थी? What were the problems after October Revolution? Clear है? इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं magnetbrains.com पर class 4th से class 12th तक सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics एक arranged format में available हैं जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हों डाउनलोड कर सकते हैं Feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं next video में, thank you, thank you very much Hello everybody, this is दिगरास सिंग राजपूद, welcome to magnetbrains इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे problems after October Revolution अब यह क्या है, समझ येगा इस चीज़ को मैंने आपको पिछले वीडियो में क्या बताया था पिछले वीडियो में हमने आपको बताया है कि क्या क्या बदला हुआ है October Revolution के बाद में What change after October Revolution तो positive sense में अगर देखा जाए किसके मतलब Lenin के perspective से तो उन्होंने जो भी बोला वो सारा सब कुछ किया April thesis की बात की जाए तो April thesis को implement कर दिया पार्टी का नाम करन फिर से हो गया नाम बदल दिया ठीक है क्या नाम बदला था अब ये मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे जो वाल्शविक पार्टी थी उसका नाम क्या बदल के क्या कर दिया गया था अक्टोबर रेवलिशन के बाद में ये आपका हमवक है ठीक अभी देखो क्या है तो अब ये सारी चीज़ हमने देखा पॉजिटिव सेंस में वो सारे बदलाव आया था लेकिन इस चीज़ का क्या है इस चीज़ के नेगेटिव इंपेक्ट्स भी थे या फिर हम कह सकते हैं कि जितना सब कुछ स्मूदली होते दिख रहा था क्या वो उतना हुआ था नहीं उतना स्मूदली हुआ नहीं था ठीक है कुछ प्रॉब्लम्स थी तो अब अगर स्पेसिफिक कॉशन यह आता है तो आपको यहाँ पे सारी प्रॉब्लम्स मिल जाएंगी वो हम किसमें लिखेंगे है अगर और इंडप्ट कुशन आता है तो यह आला सारा कंटेंट आ जाएगा हमारा ठीक है स्टार्ट करते हैं तो देखो इन नेवेंबर नाइंटीन सेवेंटीन इन एलेक्शन तू Gesetzentwurf इसमेंड भाई बोल्शोविकस क्या करते हैं इन एलेक्शन करवाते हैं अब देखो यहाँ पर क्या है क्या है यह एलेक्शन क्यूं करवाते हैं अगर आपको ध्यान ओ पीछे जाते हैं बहुत पीछे प militarism में तो वहाँ पर क्या हुआ था लोगों की क्या डिमांड थी टाइम पर कि कंस्टिट्वेंट एसंबली हो एक कंस्टिट्यूशन हो जरा इस तरीके से सिस्टेमेटिक डेमोक्राटिक वे में कंट्री चला हो आप ठीक है तो फैबरी रेवलिशन इसी चीज के लिए हुआ था फि बॉल्शिविक पाटी जो है तो बॉल्शिविक पाटी सोच रही थी कॉनफिदेंस में बहुत जादा क्या तीक है हमें पावर में हम क्या हैं। हमक्त पार श्र DENNIS करेंगे हम फिर से क्या करवा सकते हैं बॉल्शविक पार्टी को जब मेजोरिटी संब्ली वैसा न चाहएज। तो दोनों के बीच में conflicts होंगे, औरे conflicts दिखते हैं हमें, कब दिखते हैं, तो January 1918 में, November में Constituent Assembly बन जाती है, दो महने तक धकाते हैं, वो ठीक है काम चलने दो, फिर January 1918 में, Assembly rejected Bolshevik measures, तो Bolshevik Party जो भी कर रही थी, जैसे हमने देखा कि जो पिछले वीडियो में discuss किया, what change after October, तो जो जो बदलाव ला रही थी Bolshevik Party, तो अब जैसे अगर दिखा रहे हो कि हाँ, आपकी country में Constituent Assembly है, उसका भी decision making में equal से रहेगा, तो आपको करके चलना पड़े देखनें, Constituent Assembly और Bolshevik Party, दोनों के बीच में conflicts जो थे, तो वो क्या हो गए, conflicts rain high, ठीक है, conflicts तेजी से दोड़ने लगे, conflicts बढ़ते चले गए, किसके बीच में, Bolshevik Party और Constituent Assembly, अपने पेर पर कुलाडी मानने वाली बात होगी, यहाँ प एक तरह से देखा जाये, क्यों, क्यो argument क्या दिया, argument यह दिया, he argued the assembly was elected in uncertain condition, वो यह बोलते हैं, कि वो assembly के election जो हुए थे न, वो बहुत uncertain condition में हुए थे, मतलब आप देखो, October Revolution के बाद में आये थे, तो उतना सब कुछ अच्छा नहीं था, तो इस करण से क्या है, कि बहुत uncertain condition में election हुए थे, उसके, इसलिए उसे dissolve करना सही है, फिर उसके बाद में क्या बोलते हैं, और यह बोलते हैं, in the Russian Congress, जो all Russian Congress के हम बात कर रहे थे, in the Russian Congress of Soviet was more democratic, उनका यह मानना था, कि जिस तरह से सारे Soviet जितने भी groups थे, country में, वो सारे groups की जो meeting होती थी, वो ज्यादा democratic है, compared to Constituent Assembly, तो इस sense में, हम Constituent Assembly को क्या करते हैं, dissolve कर देते हैं, बाकी, main reason was, main reason was that, assembly rejected Bolshevik measures, ठीक है, assembly क्या करने लगी थी, वो Bolshevik measures को, Bolshevik party के द्वारा जो भी steps लिये जाते थे, उन्हें, क्या करती थी, oppose करती थी, reject करती थी, इसके चलते, Lenin ने घुसे में यह करती है, यह argument दे थी, ठीक है, यह क्या करती, पुटिंग कर दी उसके उपर, कि हाँ, हमने इस कारण से किया है, इस तरह से चीज़ें बदल जाती है, अब क्या है, अब सिर्फ Bolshevik party है, जंगल में अकेला शेर है, नहीं, अकेला नहीं, अभी कौन है, अभी उनके सामने Russian Congress भी है, Russian Congress में Soviets हैं, तो कुछ Russian Congress की Soviets तो supporter थी Bolshevik party की, तो वो उसके चलते क्या है, उसके चलते हम देखते हैं, कि अभी एक समय आएगा, जब सिर्फ और सिर्फ Bolshevik party ही अकेली रह जाएगी, यह आएगा यहाँ पे, one party state रह जाएगा, अब उपर से और क्या दिक्कत है जा रही थी, पता है, कि लोग जो दूसरे opposition party थी, ठीक है, जैसे ज constituent assembly में जो लोग जीत के आये होंगे, या फिर मान लीजे कि जो provisional government के कुछ leaders बचे होंगे, जो oppose कर रहे होंगे, तो वो सारे leaders नहीं चाते थे, opposition नहीं चाता था, कि क्या हो, कि peace treaty हो, peace agreement हो कि इसके साथ में, जर्मनी के साथ में, देखो war to be brought to an end, April thesis की एक point था, ठीक है, कि जो रशिया है, रशिया को लड़ाई से बाहर निकाला जाए, तो वो power में आ गए, अब लड़ाई से बाहर निकालेंगे, वैसे देखा जाए, तो Russian revolution जैसी होता है, 17 October में, वैसे ही call off कर लिया जाता है, फिर एक peace treaty sign की जाती, किसके साथ में, जर्मनी के साथ में, तो अब य एक peace treaty sign होती है, किसके बीच में, जर्मनी और बॉल्शविक पार्टी, बॉल्शविक पार्टी क्यों कह रहा हूँ, क्यों कि रशिया की सारी parties ready नहीं थी, उसके साथ में opposition था, despite opposition, अब peace treaty was signed, देखो ये, peace at breast little wask, तो इस तरह से leaders वगरा जो भी है, ठीक, ये सारी leaders मिलके क्य क्या कर रहे है, peace treaty sign कर रहे है, ठीक है, अब क्या होता है, इस चीज के लिए ready नहीं थे, लेकिन कौन ready नहीं थे, दूसरे जो party members थे, या फिर दूसरी जो parties थी, वो oppose कर रहे थे इस चीज को, लेकिन अब जिसके पास power है, वो अपने इसाफ से चलेगा, ये हो गया, फिर अब तीरे क्यों गया, रश्या विकेम one party state, one party state समझते हो ना, मतलब कि अब रश्या में किसका dominance रह गया है, अब रश्या में सिर्फ और सिर्फ बॉल्शविक party का dominance रह गया है, तो इस sense में रश्या में बॉल्शविक party की क्या थी, अब सिर्फ बॉल्शविक party ही बॉल्शविक party थी एक्सेंस में दिखा जाए तो trade unions वर kept under control trade unions को control में रखा जाने लगा ठीक है secret police बना दी गई है secret police क्या है जैसे चेका फॉस्ट ओजी पी यू एं एन झे वी डी तो यह ध्यान रखने आपको ओजी पी यू एन के विडीए कुछ secret police थे अब इनका काम होता था दे पनिश्ट दोस्ट क्रिटिसाइज दी बॉल्शविक बॉल्शविक की अगेंश में जिसने अवाद उठाई उसको कौन समालता था उसको यह सीक्रेट पुलिस समालती थी जैसे अगर आपको ध्यान ओ नाजिजम वाले चैप्टर में तो वहां पे उन्होंने क तो यह मैंने आपको पीस ट्रीटी का फोटो बताया यहाँ पे सीक्रेट पुलिस ओफिसर जो थे चेकाफर्स्ट ओजी पी यू एनके वीडी ठीक है तो यह सारे पुलिस फोर्सस के जो लोग थे तो यह क्या करते थे यह तरह से कह सकते हैं बॉल्शविक डॉमिनेंस को टेकन बाइ बॉल्शविक्स वर क्रेटिंग टेंशन अमंग दी रॉश्यन सोसाइटी अब क्या है कि आप देखोगे तो कहीं ने कहीं फ्रिक्शन डवलप हो गया है कि बॉल्शविक पार्टी जो है तो बॉल्शविक पार्टी पावर में आ गई बहुत अची बात उसमें लेकिन आप लोग जो थें जिस तरह से बॉल्शविक पार्टी ने क्या कर दिया इलेक्शन करवाने के बाद में डिजॉल्व कर दिया किसको कंस्टिट्वेंट इसमली को सिंगल पार्टी रह गई है वो सीक्रेट पुलिस बना दिये तो जो सारे स्टेप्स ले रही थी बॉल्शविक पार्टी को इसलिए जॉइन किया था इसलिए सपोर्ट किया था बॉल्शविक पार्टी को बिकॉस दे स्टूट फोर सोशलिजम एंड चेंज बॉल्शविक पार्टी स्टाटिंग में किस चीज की बात करती थी बॉल्शविक पार्टी यही बात करती ना कि we are here for change उन्होंने बोला कि October Revolution लाएंगे हम क्यों लाएंगे क्योंकि provisional government सही तरह से काम नहीं कर रही है तो लोगों को ये confidence था जितने भी लोगों ने support किया जो भी writers थे जो भी artists थे जो भी Bolshevik party के लिए काम कर रहे थे जो भी Bolshevik party को support दे रहे थे उन लोगों को ये मानना था कि Bolshevik party बहुत अच्छा काम करेगी आगे जाके ठीके तो एक political party हमारी country में भी ऐसे ही बनी है ठीके नाम नहीं लूगा में तो क्या होता है कि उस तरह से उस तरह से क्या होता है कि उस तरह से लोगों ने शुरुआत पर सूचा बहुत अच्छा काम होगा लेकिन बाद में क्या होने लगता है बाद में दिक्कते आती है ठीक बाद में कैसे दिक्कते आती है but many became disillusioned ठीक है भ्रहम हो गया लोगों को भ्रहम समझते ना आपकी मतलब गलत फहमी हो जाना तो many became disillusioned because of the censorship of censorship the party encouraged बाद में party ने क्या करना स्टार्ट कर दिया बहुत ज़्यादा strict censorship लगा दी हर चीज़ पे हर चीज़ पे नजर रखना हर चीज़ को अपनी सीक्रेट पुलिस के थ्रू क्या करना अब्जाफ करना या फिर क्या सकते बैन लगाना कंट्रोल करना तो यह जो censorship party बाद में encourage कर रही थी पार्टी जिस तरह की censorship को बढ़ावा दे रही थी उसके चलते लोग अब क्या समझे लगे थे उसके चलते लोग परिशान हो गये थे लोगों ने बोल दिया नहीं भया यह तो गड़बर मतलब एक अलग ट्रैक पे ही चले गई पूरी की पूरी कहानी हमने जो सोच कर support किया था वैसा कुछ नहीं हो रहा है दिल्ली वाले लो वीडियो में ठीके प्रॉब्लम्स वाला जो हमारा है ना प्रॉब्लम्स आफ्टर ऑक्टोबर रिवलिशन तो इसमें मैं आपको बताया कि किस तरह से बॉल्शविक पार्टी का एटिटीट जो चेंज होते जा रहा था तो इस एटिटीट ऑफ बॉल्शविक पार्टी अल लेनिन को लेकिन बात में जब इस तरह की दिक्कत आने लगी तो लोग अपोस्ट भी करेंगे लोग अपोस्ट करेंगे मतलब पार्टी है पार्टी को लोग अपोस्ट कर रहें तो क्या हो जाएगा civil war हो जाएगा देश में अलग-अलग groups जो हैं आपस में लड़ने लगें है magnetbrains.com पर class 4th से class 12 तक सभी subjects सभी chapters और सभी chapters के subtopics एक arranged format में available हैं जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हों download कर सकते हैं feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं next video में thank you thank you very much hello everybody this is दिग्राश सिंग राजपूत welcome to magnetbrains इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम हमारे पुराने topic को आगे continue करेंगे एक नए नाम से क्या है वो civil war क्या समझाना चाह रहा हूं हमें समझिएगा देखो पिछले वीडियो तक हम लोगों ने क्या पढ़ाए कि बॉल्शुविक पार्टी ने टुक ऑवर कर लिया कहां पर रशिया में बॉल्शुविक पार्टी के टुक ओवर करने के बाद में क्या होता है हमने देखा कि शुरुवात में लोगों ने बहुत जादा मतलब पीपल एंधुजियास्टिक अबाउट डेट कि हाँ बॉल्शुविक पार्टी आई यह तो बहुत साइची हो जाएगी अब ठीक लेकिन हमने देखा कि क इस तरह से बॉल्शुविक पार्टी का एटिट्यूट जो है वो चेंज हो रहा था कैसे चेंज हो रहा था तो हमने देखा कि जो कंस्टिट्वेंट एसमली के एलेक्शन करवाएं उसमें अगर मेजोरिटी नहीं मिलती है तो लेनिन ने एसमली को डिजॉल्व कर दिया फि क्या था वह पॉइंट कि अलॉंग विट अधर फैक्टर्स दिस क्रियेटेट दी सिट्वेशन ऑफ सिविल वार तो दूसरे फैक्टर्स क्या है और सिविल वार कैसे होती है रश्या में ठीक है तो वह सारा सब कुछ हम इस वीडियो में पढ़ने वाले है आई होप आपको जो टॉपिक है आपकी बुक का सिविल वार वो पूरा क्लियर हो जाएगा इस वीडियो को देखने के बाद में स्टार्ट करते हैं देखिए चेंजिंग एटिट्यूट ऑफ बॉल्शिविक पार्टी बताया जो मैंने आपको कि किस तरह से वो उसका नजरिया उसका खिया था ठीक है बॉल्शिविक पार्टी अभी जो इंटीर लैंड था रशिया अधा जो रशिया नंपाइर था और रशियन अंपायर उसके इंटीरियर लैंड तक अभी नहीं पहुच पाई है तो वहां पर जो नॉन-बॉल्शिविक शोशलिस्ट थे मतलब ऐसे सोशलि तो आज भी थे मतलब उस समय रशिया में तो वो जो सब्सक्राइब एक सांथ इखटे होते हैं ठीके और गनाइस टूप्स टूफाइट दी बॉल्शुविक्स क्लियर हैं तो उन्हें बॉल्शुविक्स से लड़ने के लिए इस तरह से अपनी टूप्स को क्या किया और गना बॉल्शुविक रहते हैं जिनके पास पावर हैं आगे समझ में तक दूसरी तरफ ग्रीन और वाइट होते हैं अब आप बोलोगे क्या सर्क्राइब का फ्लैक बना रहे हो ग्रीन वाइड रेड तो मैं आपको समझाता हूं जैसे बॉल्शुविक्स जो है ना उन्हें किस क नॉन बॉल्शुविक शोशलिस्ट जो शोशलिस्ट रेवलिश्टनरीस थे वो लोग बॉल्शुविक्स से लडएंगे पावर लेने के लिए पावर क्या होता है पावर कुछ नहीं पावर इसे गेम ओफ कंटस्ट आज आपके पास है मैं आप से लड़ूंगा अकल मेरे आपको स्टैब्लिश करना जाते हैं तो इन्हें ग्रीन्स कहा गया है वाइट्स को ने प्रो सारिस्ट जो है जो मतलब राजा के सपोर्टर है ठीक कौन सपोर्टर्स ऑफ अटोक्रेसी इन लोगों को वाइट्स कहा गया है तो दो व्लॉक्स बन गया एक तरह से हम देखते ह इनके बीच में क्या चल रहा है घमाशान युद्ध चल रहा है तो इसी टाइम पिरेट को सिविल वार कहा गया है क्या होता है जैसे मैंने आपको बताया था कि इंटीरियर लेंड जो था जो ओल्ड रशियन एंपायर था तो उस पर अभी भी पूराने जो रशियन एंपाय तो इन लोगों को हरा ना होगा तो इनके बीच में सिविल वार सी चल रही है सिच्वेशन सिविल वार जो हो रही तो उसमें क्या हो रहा है ऐसा नहीं कि कोई देश के बाहर से आके लड़ रहा है आपसे तो यह जो मैंने आपको बताया जैसे अभी ग्रीन सोर वाइट जो तो अधिकतर रशियन एंपायर का जो हिस्सा था रशियन एंपायर का जो पार्ट था वो किसके अंडर में था इनके अंडर में था और वाल्शोविक्स इनसे चुड़ाना चाहेंगे यह अपनी बची हुई जितनी भी जगा बची उसे समाल के रखना चाहेंगे तो इनके बीच में continuously क्या हो रहा था कंटेस्ट हो रहा था तो उस संस में लड़ाई चल रही थी ठीक फिर क्या होता है दे वर सपोर्टेट बाइफ फ्रेंच American and British अब आप सोचोगे Civil War चल रही है सरा आपने भी बोला कि देश के अंदर लड़ाई लगती है बीच में नए लोग कहां से आ गए तो वो समझाता हूं मैं आपको देखो क्या है क्या होता है कि Civil War जब चल रही थी तो Civil War में Bolsheviks थे, Greens थे, Whites थे, इनके बीच में लड़ाई चल रही है अभी क्या होता है अभी होता यह है कि जो दूसरे नेशन से जैसे France हो गया, America हो गया, Britain हो गया तो यहां की जो आर्मी थी, यहां की जो गवर्मेंट ही थी तो वह directly नहीं, तो indirectly, मतलब weapons के वे में, पैसो के वे में क्या कर रही थी Greens और Whites को सपोर्ट कर रही थी क्यों? क्योंकि इन लोगों के दामाद यहां पे थे, Greens और Whites की आर्मी में ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है? यह क्यों सपोर्ट कर रहे थे, वो मैं आपको बताता हूँ जैसे अगर हम देखें, तो America, France, Britain, यह सब किसका ब्लॉक है? यह एक अलग सेग्मेंट है पूरा कौन सा अलग सेग्मेंट हो गए है? यह सारा जो सेग्मेंट है, यह capitalist ideology वाला है ध्यान आया, ideology वाली बात, लेकिन अभी आप क्या देखो कि पता है? कि यह लोग जब जर्मनी को हराने की बारी आएगे ना, तब एक साथ हो जाएंगे रशिया, France, America, Britain सब एक साथ आजाएंगे तब क्योंकि इनको अपनी ideology से बड़ा संकट क्या दिख रहा था? देखो यह क्या है? First World War के बात की बात है अभी यह दुश्मन है, जर्मनी से अगर compare करोगे तो ठीक, मतलब कौन-कौन दुश्मन है अभी? यह रशिया के against में आवाज उठा रहे ना, France, America, Britain यह जो रशिया के अंदर ही जो internal crisis चल रहा था बॉल्शिविक पार्टी आगे जाके रशिया की कमांड समा लेगी तो उस बॉल्शिविक पार्टी के against में आवाज उठा रहे लेकिन क्या होगा जब World War 2 के टाइम पे इनको एक बड़ा संकट दिखेगा बॉल्शिविक पार्टी से भी, वो कौन था? हिटलर तो उस समय पे एक साथ हो जाएंगे, रशिया भी साथ में हो जाएगा, फ्रांस भी, अमेरिका भी, ब्रिटेन भी चलो उस टॉपिक को आप वैसे उस चैप्टर में और समझ लेंगे किस चैप्टर में? नाजीजम वाले चैप्टर में अब इसे वापिस नहीं से कंटिन्यू करते हैं तो देखो क्या हो रहा था कि ग्रीन्स और वाइट्स जो थे इन लोगों को सपोर्ट कौन दे रहा था? इन लोगों को सपोर्ट दे रहा था फ्रांस, अमेरिका, ब्रिटीश क्योंकि रिष्टेदार थे, नहीं ऐसा नहीं है उन लोगों को डर था कि जो सोशलिजम की आइडियोजी कहीं वो फैलती ना चले जाए आज रशिया में कल इसका डॉमिनो इफेक्ट देखते हुए रशिया से अलग-अलग कंट्रीज में फैल जाएगा तो capitalist idea जो है जो idea ये लोग follow करते थे इस idea को challenge मिले जाएगा तो उसके चलते क्या इन लोगों ने सोचा कि बॉल्शिविक पार्टी को हरा दिया जाए अब हम खुद तो जा नहीं सकते है रशियाम लड़ने बॉल्शिविक पार्टी क्योंकि पावर में है तो आर्मी का इस्तमाल करके greens और whites को अराम से suppress कर देगी तो जी हाँ civil war में हम देखते हैं कि ultimately support बॉल्शिविक कही बढ़ना है लेकिन उस समय पर आर्मी जो है तो वो disintegrate हो रही थी क्यों disintegrate हो रही थी जो आपका बॉल्शिविक पार्टी ने क्या announcement कर दिया था April thesis याद करो कि हम lands to be redistributed among the peasants lands जो होना चीए जमीन जो होना चीए जमीने बाट दी जाए कि ठीके तो अब किसानों में जमीन बाटने की बात आई अब आर्मी में जो इंसान है उस समय पे आज हम देखते हैं कि आर्मी वाला इंसान सिर्फ आर्मी में ही रोता है लेकिन उस समय पे क्या था कि जो आर्मी में गया है वो पहले क्या था किसान था एक पीजन था तो इस तरह से आर्मी बिगें टू ब्रेक अप आया समझ में यह कि आर्मी के लोग छोड़ छोड़ो के चले गए क्योंकि लेंड री डिस्ट्रिविशन हो रहा था तो इसके चलते आर्मी कमजूर थी और सिविल वार में फिर बॉल्शविक पार्टी को थोड़ा जादा संघर्श करना पड़ा होगा आया समझ में यहां तक तो यह सिविल वार मैंने आपको एक बेसिक आईडे बता दिया कि किस तरह से सिविल वार स्टाट होता है किस किस के बीच में होता है यह जो foreign countries थी वो क्यों support कर रही थी greens और whites का, green whites है क्या, army क्या कर रही थी यह सारी चीजें तो due to all these reasons there was a civil war, अब इनी सारे चीजों के चलते क्या civil war हो रहा था ठीक है, civil war यहाँ पर शायद और कुछ आएगा, botting, banditry and famine become common ठीक है, तो इन सारी चीजों के चलते तरह तरह की परिशानी, looting होगा शायद, ठीक है तो civil war, looting, banditry, banditry मतलब भी एक तरह से क्या हो ना कि डाकू वगरा जैसे loot मचाते ना वो banditry और famine, अब क्योंकि पुरा war वाला situation है तो वहाँ पे खाने की कमी, बहुत तरह-तरह की समस्या है तो यह सारी problems जो है, यह सारी problems रशिया में बहुत common हो गई थी अब यह photographs देख लिए जैसे civil war in Russia, 1918-1919 के बीच में जो civil war का atmosphere बना था तो जैसे soldiers हैं, जगा-जगा city में soldiers दिख रहे थे, जगा-जगा कहीं भी जड़प हो जाती थी टैंक्स उतार दिये जाते, तो इस तरह से civil war का situation बताएगा है उस time का अभी आप लोगों के मन में एक सवाल आ रहा होगा, कि ठीक है civil war हो रहा है, अब civil war का नतीजा क्या होता है क्या मतलब conclusion क्या निकाल सकते हो, दिखती बात है बॉल्शविक party के पास में power थी और बॉल्शविक party power में रहेगी तो हम उस समय की situation को समझते हैं, कि civil war में situation क्या रही होगी तो situation during civil war, आईए इससे समझते हैं, देखे क्या होता कि whites जो थे, whites लड़ रहे थे, whites और greens जो थे वो लड़ रहे थे, बॉल्शविक से, तो whites जो लड़ेंगे, तो किस से लड़ेंगे, वो एक तरह से peasants, जो peasants land distribution के time पे मने बता है न, कि land redistribution announce कर दिया गया था, तो सारे soldiers जो थे तो अपने अपने गाहों पहुच गये थे, तो इस तरह से जो peasants थे, जिनको जमीन मिल रही तो whites committed atrocities on peasants, आया समझ में कि whites ने क्या किया कि जितने भी peasants थे, उनके उपर atrocities commit करी, अब जब whites ने peasants को परशान किया, तो अब क्या होता कि in general हम देखें, तो society किसे गलत समझने लगेगी, society गलत समझने लगेगी whites को, क्यों क्योंकि whites अत्याचार कर रहे हैं, whites अत्याचार इसके चलते whites क्या हो गए, अनपॉपिलर हो गए बहुत ज़ादा, लोग whites को support नहीं कर देखती बात है, दो टीम मैच खिलरी, आप एक टीम को support नहीं करते हो, गर एक टीम को पसंद नहीं करते हो, तो ultimately आप दूसरी टीम को क्या करने लगोगे, पसंद करने लगोगे, जैसे एक example देते, South Africa और Australia का match चल रहा है, आपको Australia पसंद नहीं है, तो आप किसके जीतने की दुआय करोगे, South Africa की, वही चीज़ यहां पर हो यह, कि जब लोगों ने whites को support करना बंद कर दिया, ठीक है, whites were unpopular in Russia, तो उसके चलते ultimately लोग किसको support करेंगे, आप बॉल्शेविक्स को कर लगेंगे, और दिखती बात है कि बॉल्शेविक्स ऐसा दिख रहा था कि बॉल्शेविक्स किसके लिए काम कर रही है, डाउन ट्रोडन के लिए, गरीबों के लिए, वर्कर्स के लिए, पीजन्स के लिए, तो इस idea ने, इस mindset ने क्या कर दिया, बॉल्शेविक का support और बढ दे जाके Soviet Union बनाएगी, पुरा USSR जो है वो establish करेगी, अब बनाने वाली है, ठीक है, तो जो Soviet Union establish करेगी, तो उस Soviet Union में क्या है, non-Russian nationalist जो थे, अगर आपको ध्यान हो, तो मैंने आपको starting में बताया था कि USSR का मैप देखोगे, तो present day countries भी हैं, उसमें बहुत सारी, उसमें बहु ठीक है, इन non-Russian nationalist का support किसको मिलने लगा, बॉल्शविक पार्टी को, प्रो सारिस्ट, मतलब Whites को, Greens को नहीं मिला support, यह जो non-Russian nationalist थे, इन लोगों का support किसको मिल गया, इन लोगों का support बॉल्शविक को मिल गया, मतलब बॉल्शविक की power क्या होगी, और जादा strong होगी, बॉ Muslim, Jadidist, starting में पढ़ा था, जो Muslim reformers थे, जो change चाहते थे, उन लोगों ने भी बोला कि बॉल्शविक का साथ दिया जाए, ठीक है, राजा का साथ नहीं दिया जाए, Greens का साथ नहीं दिया जाए, वाइट्स का साथ नहीं दिया जाए, तो इस तरह से क्या है कि बॉल्शविक ग लेकिन कभी-कभी बॉल्शविक कुछ ऐसी हरकते कर देते थे, कि बॉल्शविक के एक्शन के उपर या फिर बॉल्शविक के अब्जेक्टिव के उपर लोग कन्फीज हो जाते थे, जो लोग उनका सपूर्ट कर रहे थे, क्या है मैं समझाता हूं देखा आपको, इस चीज हो जाओगे ना कि आप मेरा साथ दो या नाद हो, क्यूंकि एक समय पर यह बोलता हूं कि सबकी मदद करना है, और एक समय पर किसी को नुकसान पहुचा रहा हूं, तो आप डुएलिजम देखोगे मेरे अंदर, मेरे अंदर देखोगे कि यार यह तो बिनन पेंदे के लोटे वाली बात हो गई कि आप बोल कुछ रहे हो, कर कुछ रहे हो, किदर जा रहे हो, कभी किदर कर रहे हो, तो वैसी चीज यहाँ पर होती है, क्या, कि लोगों ने सपोर्ट किया बॉल्शिविक्स को, किसलिए क्योंकि बॉल्शिविक्स बोलता था हम, पीजन्स के घएर के वा था कीवा मैं कीवा सेंटरल इशिया में एक जगह है यह देखो आज के समय में जैसे जो कजाकिस्तान उजबीकिस्तान एं उस समय पूरा नॉन जश यंश ने स्ट कंडर में था राशन एंपायर तो यह घिवा में क्या होता है कि की वा में जैसे बॉल्शेविक प leaders थे उन लोगों को मार दिया और क्या बोला कि socialism के अगेंस्ट जा रहे थी ये लोग socialism को इन लोगों से खत्रा था तो उसके चलते इन्हें मारना जरूरी था तो इस तरह से क्या है कि लोग अगर हम सांथ दे रहें आज बॉल्शविक पार्टी का लेकिन बॉल्शविक पार्टी सोचलिजम के नाम पर हमारी लोगों को मार रही है आया साव यह तो इस चक्कर में लोग की थी उन लोगोंने बॉल्शविक पार्टी ने तो रमेडी ओल डिस इस चीज़ को सुधारने के लिए नॉन रशियन नेशनलिस्ट वर गिवन Political Autonomy in USSR तो इसी के चलते क्या है उन्हें बोला कि हम जब बड़ा Union बना रहे है USSR जो Soviet Union मना था ठीक है तो Soviet Union में क्या दिया जाएगा Political Autonomy दे देते हैं किसे political Autonomy दे दे देते हैं वहां के जो non-Russian nationalist है पॉलिटिकल अटोनमी क्या होता है मतलब उन्होंने बोल जाए कि आईए बॉल्षविक पार्टी ने बोला कि रश्या तो रहेगा रश्या के साथ में और भी नेशन जुड़ेंगे जैसे सारे जुड़ गए थे कजाकिस्तान उस्बेकिस्तान तर्गमेनिस्तान यह सारे अग्वार्विक बड़ा यूनियन मनाएंगे ठीक शोव्यट लुनियंन मनाएंगे अब जो सोवियट इयन बना है तो उस में उम्हें गलबल करी थी तो आपके कर सकते हो आपके पास में politically अपने लीडर को decide करने कि अपने leader के उपर decision लेने कि अपनी country के थोड़े से कुछ decision लेने की आजादी देदी तो उस तरह से थोड़ा से क्या autonomy समझते हैं जैसे colleges autonomous होते हैं जो अपने हिसाब से काम कर सके कुछ तो उस तरह से थोड़ी autonomy देदी यहां पर ठीक है यह हो गया इतना अब क्या होता है still there were some unpopular policies of bolsheviks example given harsh discouragement of nomadism यह इतनी political autonomy देने के बावजूद भी जब bolsheviks में जो union मनाया था Soviet Union मनाया था इस Soviet Union में एक दिक्कत और थी क्या कि कुछ policies ऐसी थी बolsheviks की कुछ policies ऐसी थी Russian Communist Party की Russian Communist Party द्यान आया बolshevik ने नाम बदल लिया था अपना तो कुछ policies ऐसी थी जिसके चलते क्या है कि लोग लोग अभी भी confused रहते थे इसके बारे में कि क्या चाहती क्या है बolshevik Party ठीक है जैसे harsh discouragement of nomadism, nomadism क्या होता है? Nomadism यान जो बंजारे होते हैं जो एक जगा से जे से बंजारे हमारा इंडिया में होते हैं वो क्या करते हैं एक जगा से दूसरी जगा घूमते रहते ना जो tribes होते हैं जो क्या आपने जानवारों के साथ में move continuous move पर रहते हैं तो वैसी जो activities परफॉर्म करते हैं, नोमैट्स कहा जाता हूंने, तो नोमैट्स की जो एक्टिविटी थी, उसके उपर कंट्रोल करने स्टार्ट कर दिया था, किसने बॉल्शविक पार्टी ने बोल दिया कि इस तरह से आप मूव नहीं कर सकते हो, फ्रीली, एक कंट्री से दूसरी कंट्री बाहर की कंट्री सपोर्ट कर रही थी, उसके बाद में कैसे सिट्वेशन और बदलती है, बॉल्शविक्स का सपोर्ट बढ़ता है, लेकिन जो लोग सपोर्ट करते हैं, वो भी कभी-कभी कन्फ्यूज रहते थे कि क्या बॉल्शविक्स सही है या गलत है, क्लियर हैं, यहा अरेंज फॉर्मैट में अविलेबल हैं जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हों डाउनलोड कर सकते हैं फिल फ्री तो विजित आर ओफीशल वेबसाइट मैगनेटब्रेंस.com मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू थैंक यू बेरी मच इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Making a Socialist Society. रिकॉल करते हैं पिछले वीडियो से हम. अभी तक हम लोगोंने क्या देख चुके हैं? अभी तक हम लोगोंने कहानी देख चुके हैं कि किस तरह से रशिया में तरह तरह के Revolution हुए. हमने देखा February Revolution, हमने देखा October Revolution. ये भी देखा कि October Revolution हुने के बाद में जैसा आप प्रिजियूम कर रहे थे कि सब कुछ नॉर्मल होगा, वैसा हुआ नहीं. बहुत सारे challenges थे. उन सारे challenges के चलते बीच में Civil War हुआ, Civil War में Bolshevik Party ने किस तरह से अपनी roots को मजबूत किया, वो सारा सब कुछ देख चुके हैं. अब अगर मैं आपसे कहूँ कि Bolshevik Party या फिर कह लिजे Russian Communist Party जो थी, उसने क्या कि अपनी power तो जमा ली है. अब power जमाने के बाद में जो उसका agenda था, जो उसकी बाते थी कि वो एक socialism, मतलब वो socialism ideology के लिए stand करती है, तो वो socialist society भी बनाएगी. अब वो जब socialist society बनाएगी, तो वो किस तरह से बनाएगी? वही सारा सब कुछ हम इस वीडियो में discuss करने वाले हैं. Making a socialist society, अगर बनती है, तो कैसे बनती है? I hope आपको समझ में आ गया कि what is going to be the content of our video, इस वीडियो का content क्या होने वाला है? आ गया समझ में? स्टार्ट करते हैं. Banks and industries were nationalized, collective work was performed by peasants on confiscated land. देखो, सबसे पहली चीज़ तो क्या है? कि socialist society सोसाइटी इसे को कि मोल्ड करने के लिए हम दाचे में, बचाना के लिए क्या किया गया? convenient चगे? रहे बाएंक में को हम आप्पार एंडियों का, क्या बाएं और भाएंक शंकांड सीज़ और में पनंगे में? तो collective work क्या होता है? कि एक साथ काम करेंगे कौन एक साथ काम करेंगे? पिजंट्स काम करेंगे किस चीज़ पे? Confiscated land ये क्या होता है? जैसे मैंने आपको बताया थे कि बड़े-बड़े landlords, industrialists, nobilities जो थे जिनके पास बहुत जादा जमीन थी उनके सब की जमीन छुडा लेंगे अब बॉल्शविक पार्टी के पास में जैसे ही पावर आई बॉल्शविक पार्टी ने उन लोगों की जमीन छुडाना चालू कर दिया तो जितनी भी land confiscate की गई थी, जितनी भी land छुडा ही गई थी उस सारी जमीन के उपर क्या किया गया, उस सारी जमीन के उपर काम किया गया या फिर क्या सकते हो, उस सारी जमीन को बाट दे गया आपस में किस के बीच में उस सारी जमीन को बाट दे गया वरकर्स के बीच में, पीजन्स के बीच में और पीजन फिर साथ न मिलके काम करने लगे ठीक है और देखते हैं centralized planning was introduced centralized planning was introduced का मतलब क्या है कि अब से क्या होगा अब से सारी चीजे एक centralized way में चलेगी मतलब जो government होगी बॉल्शिविक party होगी बॉल्शिविक party सारी चीजों को अपने हिसाब से जो बॉल्शिविक party के higher officers हैं वो decision लेंगे तो यह होता है centralized planning पहले क्या होता था राजा अपने हिसाब से अलग-अलग राजा के जो राज जी रहते थे उनको वहाँ पे छोटे राजा बैठे हैं वह काम करते थे ऐसा feudal system चलता था यह सारी तरीके था लेकिन आप ऐसा कुछ नहीं होगा अब सब कुछ government के हिसाब से होगा सब कुछ centralized होगा तो centralized planning was introduced ठीके these all things were showing the socialist nature of society मतलब बता रहे थे कि किस तरह से अगर society को socialist society बनाया जाएगा तो वह कैसे बनाया जाएगा ठीके फिर और देखते हैं और क्या हुआ five year plans ठीके five year plans introduce किया गए थी यह क्या है रहते थे कि हाँ पांच साल के लिए हमारी economy में किस तरह से development होगा क्या-क्या होने वाला है government क्या-क्या करेगी तो वह five year plans होते थे तो उसका अगर origin देखा जाए तो रशियन society में यह Soviet Union में ठीक है बाल्शोविक party ने power में आने के बाद में five year plans introduced किये और यह जो five year plans थे they proved a huge success for Russian economy ठीक है कैसे बहुत successful रहे five year plans वह मैं आपको समझाता हूं जैसे अगर example देखें तो जो पहले two five year plans थे 1927 से 32 33 से 38 यह दो five year plan रहे ठीक है this all led to huge industrial growth industrial growth बहुत जादा हुई जैसे हम in case of coal production अगर देखें तो उनका hundred percent तक increment हो गया coal production में ठीक है double हो गया सीधे सीधे coal production और उसी के साथ साथ में oil production है शायद coal नहीं oil production है आपकी book में दिया है ठीक है industrial growth बहुत जादा हुई है factories begin to come up नहीं नहीं factories आना start हो गई जल्दी जल्दी factories आना start हो गई थी तो इस तरह से आप देखोगे कि बॉल्षविक party रे टुक ओवर किया socialist society बनाने के चकर में socialism के ideas को क्या किया follow किया socialism के idea पर आगे काम करते चलेगी बॉल्षविक party और वो कहीं न कहीं उसके results भी दिख रहे थे हैं खुशते सभी लोग बड़े enjoy कर रहे थे कि काफी अच्छे results मिल रहे हमें किस चीज़ के results मिल रहे है socialist ideology के या फिर हम जो socialist society बनाना चाह रहे हैं वो हमें सही रास्ते पर जाती भी दिख रही है लेकिन ऐसा नहीं था क्यों नहीं साइड भी होता है तो यह जो आप इतनी success देख रहे थे success का एक negative side था क्या था वो negative side यहां देखिएगा rapid construction led to poor working conditions जो बहुत जादा construction हो रहा था यह construction देखा हमने industries बढ़ रही है production दुगना चोगना हो रहा है तो यह rapid construction के चलते क्या हो रहा था इस rapid construction के चलते working conditions जो थी वह बहुत खराब होते जा रही थी जैसे अभी हम देखेंगे आगे photograph तो यह देखिए जैसे छोटे-छोटे जो workers काम कर रहे थे जो Russian economy को आगे ले जा रहे थे वह workers ऐसा नहीं कि बहुत enjoy कर रहे थे क्यों क्योंकि आपकी बुक में जो example दिया है कि minus 40 degree तक चले जाता था temperature मतलब सारा बर्फ ही बर्फ है इतनी थंडे winters में और उस समय में अगर किसी worker को ट्वालेट जाना है तो तीन चार फ्लोर से नीचे उतर के आना पड़ता था मतलब sanitation facility नहीं होती थी समझे रहो आप तो यह सारी चीज़ें क्या कर रही थी सारी चीज़ें बताती है कि development तो हो रहा है no doubt लेकिन उतनी अच्छी facilities workers को नहीं मिल पार यह living conditions अच्छी नहीं थी frequent stoppages होते थे बहुत सी बार काम रुख जाता था और यह बहुत सी बार कितनी बार रुखता था बताओ मैं आपको तो example जैसे हमारे पार जो दिया तो 550 stoppages of work in the first year alone मतलब पहले साल में ही five year plans बनाए गए तो पहले साल में 550 बार काम रुखा था एक साल में तो अब आप सोच सकते हो थे कितने जादा frequent stoppages होते थे किसी ने किसी कारण से काम रुख दिया जाता था तो यह सारी चीज़ें बता बता है मैंने अब आप बोलोगे challenges तो थे government ने कुछ किया नहीं क्या overcome करने के लिए या फिर क्या सकते कि government कुछ तो steps लियोंगे to overcome these challenges जी हां तो are there any efforts made by government to improve this situation तो yes there are definitely some efforts made by government to improve the situation क्या किया गया government took following steps to improve the condition and extended schooling system for workers and peasants अब देखो यह क्या है extended schooling system for workers and peasants आपको पता है कि 1917 से जो revolution चालू हुए वहाँ पर ठीक है तो कभी February revolution कभी October कभी civil war तो इस सारी सीदों के चलते क्या है कि उस समय पर मानलो जिसा आप imagine करो कि आज आप पढ़ाई कर रहो इस बीच में अभी क्या होता है बहुत जादा unevenness हो जाती world war हो जाता है यह व प्रसे अब नहीं होगा पढ़ाई मैगनेट ब्रेंस है तो सहीं आपके साथ तो वहाँ पर क्या होता इस तरह से कि world war वाले time period पर या फिर क्याल सकते हैं कि जो revolution हो रहे थे रशिया में उस time period पर क्या था उस time period पर बहुत सारे वरकर्स ने बहुत सारे पीजन्स ने पढ़ा आया जा सके बच्चों को जिन बच्चों ने पढ़ा ही रोग दी थी या जिन जो बच्चे पढ़ा नहीं पाया थी उन्हें पढ़ाना चालू कर दिया था तो जैसे चिल्डरन एट स्कूल इन सोविए रशिया ने क्या किरा बात में जो नौन रुशियन नैशन्स थे उन उन सारे नेशन को मिला के एक सोविए यूनियन बड़ा यूनियन बनाया था ठीक है तो उसे कहा जाता है तो इस तरह से क्या है कि एक्स्टेंडेट स्कूलिंग सिस्टम फोर वर्कर्स और पीजेंट्स अगली चीज़ क्या है क्रेच फेसलिटीज ठीक है यह क्या होता मैं स महलाएं समालती है शरूदों से घ्रकर बचणों के यह समालती है तो बहुत सी इंडेस्ट्री मैं क्या होता है क्रेच फेसलिटी एग तो इसक नुद्टा कींडरशा करें तारी नीचे इसी सवाद रहें तो वह सारी फेसलिटी इसक्रेच्टरीर 54 रोव चल्क फेर्सान व track वकर्स के लिए यह फैसलिटी प्रोवाइड की गई ठीक है और क्या चीप पब्लिक हेल्थ केर वाइड़ अब आप सोचरोंगे चीप पब्लिक हेल्थ केर चीप मतलब यहां पे सस्ता बात कर रहे हैं अच्छा लेकिन सस्ता है वह उस संस में चीप बोला जा रहा है तो चीप पबलीख health care was provided. Model living quarters were set up for workers. Workers के लिए model living quarters को क्या किया गया? Set up किया गया, establish किया गया. Clear है? फिर और देखते किया है? However, all this impact, however, यह repeat हो गया. However, impact of all this efforts was limited because the resources of government were limited. यह समझे गा. तो government ने अपने part पर देखो, यह वी महीं बता है कि government took following steps to improve the condition. अब देखो यहाँ पर question क्या क्या सकता है How the socialist society was made in Russia after the Bolshevik took over the power कैसे बनाई गई तो कैसे बनाई गई में यह सारा part में आपको discuss किया Were there any challenges? Yes, there were many challenges, यह challenges थे What steps did government took to overcome those challenges? तो government ने यह सारे steps लिये to overcome those challenges लेकिन what was the limitation? Limitation यह थी कि जो भी steps लिये गए तो इनका impact limited था ज्यादा कह सकते हैं कि broad level पर इसका impact नहीं देख पाए हम क्योंकि resources of the government were limited Government के पास में जितने भी resources थे, resources क्या थे? Limited थे, government के पास में बहुत ज्यादा resources नहीं थे आया समाज में अब कम पैसा है तो यह सारी facilities government जादा लोगों तक नहीं पहुचा पाई थी Clear है? तो यही सारी चीज़ें में आपको बताई यह कुछ photograph जैसे schooling वाला है यह magnet और गॉर्स एक city में worker कि तरह एक बच्चा काम कर रहा है फोटो उतनी अच्छी नहीं है आपके NCRT में देख सकते हो आप फिर क्या है factories came to be seen as the symbol of socialism क्या है वही बताया गया था कि nationalized थी पहली चीज़ तो factories और banks वगेरा सब कुछ तो यह factories में से जो धुवा निकल रहा है अब हम क्या करेंगे देखो मैंने आपको लगबग लगबग chapter की कहानी पूरी complete करवा दिये हमने देख लिए कि अब power किसके पास है अब एक true sense में socialist society भी बन गई यह रशिया अब हम देखेंगे stalinism, stalin कौन है, stalinism क्या है, collectivization क्या है यही सारी चीज़े में आपको next video में बताने वाला हूँ ठीके, इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं magnetbrains.com पर class 4th से class 12 तक, सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics एक arranged format में available हैं, जिने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं feel free to visit our official website magnetbrains.com बिलते हैं next video में, thank you, thank you very much hello everybody, this is दिग्राश सिंह राजपूत, welcome to magnetbrains इस video में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस video में हम पढ़ेंगे stalinism and collectivization अब देखिए, अभी तक हम लोगोंने क्या पढ़ चुके हैं, हम लोगोंने लगभग लगभग chapter का जो major part था, वो complete कर लिया है सारी उतल पुतल जो रशिया में हुई, February revolution, October revolution, राजा, रानी, वो सारी चीज़ है फिर हमने ये भी देखा कि October revolution के बाद में किस तरह से जो हमारा last video था, कि किस तरह से एक socialist society बनाई गई तो यह सारा सब कुछ देखने के बाद में हमें क्या समझ में आया, यह सारा सब कुछ हमें देखने के बाद में समझ में आ गया कि ultimately, socialism जो idea था, वो रशिया में जीत जाता है, मतलब वो idea जो है, वो dominate करता है रशिया में अब क्या होता है, जो next topic है हमारा आपकी book में भी दिया है, stalinism and collectivization मुझे पता है कि यह दोनों शब्द किसी को समझ में नहीं आए, कुछ बच्चों को आये भी होंगे समझ में ठीक है, कुछ brilliant होते जिनने teacher की भी जरूबत नहीं होती है तो आईए हम समझते हैं कि क्या है, stalinism क्या है, collectivization क्या है सिंपल से चीज अगर आप base पर जाते हो इस word के, तो stalinism बना है stalin word से और collectivization बना है collective word से तो stalinism में stalin word जो उसका मतलब क्या होता है, तो dictionary मत खोलो, stalin का मतलब कुछ नहीं होता है, stalin मतलब ये uncle, ठीक है, joseph stalin, कौन है joseph stalin ये बताता हूँ मैं तो आपको ध्यान हो मैंने starting में जो introduction वीडियो था, उसमें photos लगाई थी, Lenin की लगाई थी, stalin की लगाई थी तो Lenin ने हमने जिस तरह से देखा कि February revolution, October revolution या फिर socialist society को बनाने में एक बहुत important role play किया था तो Lenin के बाद में, Lenin की death के बाद में, जिसने command समाली थी, रशिया की, USSR की, वो थे joseph stalin, ठीक है, इन्होंने क्या किया था कि Lenin की death के बाद में सारी चीजों को समाला या फिर कह सकते हैं कि Lenin ने रशिया को socialist, मतलब socialism established के लेनिन ने और रशिया को एक socialist society बनाया इस stalin ने था ठीक है, Lenin की death हो जाती है 1924, January 1924 में होती है शायद, हाँ, तो January 1924 के बाद में, Lenin की death के बाद में stalin command समालते हैं और stalin के time period को stalinism कहा गया है, या फिर कह सकते हैं stalin की ideology को stalinism कहा गया है, बता है मैंने iism क्या होता है, iism एक ideology होती है तो stalin क्या गया, iism लग गया, मतलब stalin के ideology, clear है, चलो, अब देखो क्या है, तो the time period when the Russian communist party was headed by stalin जब Russian communist party को कौन lead कर रहा था, stalin lead कर रहे थे, तो इस time period को कहा गया है stalinism, his ideas dominated the USSR and that period came to be known as stalinism simple सी चीज़ है, तो यह stalinism है, i hope आपको heading ही समझ में आ गई है, लेकिन अभी हम और पढ़ेंगे, और पढ़ेंगे, देखेंगे, अलग-अलग dimensions पे, कि stalin ने किया क्या था, clear collective क्या होता है, एक साथ आना, तो वही collectivization भी वहीं से निकल के आता है, तो collectivization में क्या है, collectivization में simple सी चीज़ है कि combining land of various farmers, मतलब अलग-अलग किसान की सभी किसानों की जमीन को आप क्या कर देते हो, मिला देते हो, तो combining land of various farmers and then performing the agricultural activities on collective basis, मतलब जो भी agricultural activities हैं, जो भी आप cultivation कर करते हो, आपने क्या किया, आपकी जमीन, मेरी जमीन, आपके दोस्त की जमीन, ठीक, आपके school वाले teacher की जमीन, हमने चारो की जमीन मिला ली है, अब चारो की जमीन मिला कि हम चारो मिलके खेती करते हैं, और वहीं पर social पढ़ते हैं, ठीक है, तो यह क्या है, यह collectivization होता है, तो इस तरह से collectivization हो गया था land का, और उस पर collectively cultivate किया जाता था, तो उसे collectivization कहा गया उस period को, अब देखो, heading समझ में आ गई, मतलब topic समझ में आ गया, आपको stalinism समझ में आया, collectivization समझ में आया, लेकिन इसमें और भी जुड़ेवे dimensions है, क्यों जरूवत हुई, ठीक है, collectivization की, तो here are some of the reasons for collectivization, क्या कारण थे collectivization के, ठीक है, देखिएगा, reasons for collectivization, तो by 1927, अभी क्या होता, देखो, लेनिन की death हो जाती है, 1924 में, वहां से command कौन समाल रहे हैं, वहां से command समाल रहे हैं, स्टेलिन, अब स्टेलिन ने command जब अपने हाथ में लिए, तो क्या चुनोतिय shortages, तो food grain shortage feast कर रहा था, कौन food grain shortage feast कर रहा था, soviet russia, ठीक है, USSR, USSR में खाने की कमी थी, अब USSR में खाने की कमी थी खास करके, towns में, towns में क्यों होगी खाने की कमी, तो पैसा रहता है, जिकिन आप पैसा नहीं कहा सकते हो na, देखो, क्या है को यहां क्यों क्यांती साइड में करोगे क्या जमीन कम रहती वो सारी चीज़े रहती है तो खास करके शहरों में क्या था food grains की जो shortage थी उसे ज्यादा फील किया गया था the shortage of food grains was observed in the whole Soviet Russia whereas the impact was severe in towns towns में ज्यादा परिशानी थी आया समझ में हां तक फिर आगे देखते हम क्या है तो फिर आगे और अगर देखते हैं तो ओवर्कम विस government fixed prices at which grains must be sold अब देखो क्या है गवर्मेंट को दिख रहा था क्या food grains की कमी है तो कमी के कारण क्या कर रहे है लोग food grains को बेच नहीं रहे हैं या फिर कह सकते हैं कि लोग food grains की पैसे जादा डिमांड कर रहे हैं कि हां हम तो इतने में बेचेंगे जैसे हैं रहता है ना अगर मानलो रखोगा food grains को तो shortage अब कम हो जाएगी तो उस संस में क्या है उस संस में गवर्मेंट ने prices को fix कर दिया ठीक है गवर्मेंट fix prices at which food grains must be sold तो यह क्या अच्छा था decision नहीं but peasants refuse to sell their grains to government at these prices पीजेंट ने मना बोलते हैं कि हम नहीं बेच पाएंगे peasants यह बोलना चाह रहे थी कि हमने हमारे घर में कोई छुपा छुपा के नहीं रखा है जो price जादा होगा तो बेचेंगे हम हमारे पाद जो हम बेच रहें लेकिन आप इतना कम पैसा दोगे तो हम कैसा बेच पाएंगे तो इसके चक्कर में क्या है आप देखोगे कि जो socialist government थी और जो peasants थे उनके बीच में conflicts देखने को मिलने लगे उनके बीच में क्या होने लगा एक तरह से टेंशन डवलप होने लगा ठीक है तो बट पीजन्स refuse to sell their greens to government at this prices फिर उसके चलते क्या होता है उसके चलते स्टैलिन ने और भी नहीं नहीं चीजें सोची मतला स्टैलिन ने सुचा कि आखिर दिक्कत हो क्यों रही है तो फिर यह तो एक of higher prices ठीक है अब इस्टैलिन ने सुचा कि क्या हो रहा है सायद कमी इस कारण से हो रही है कि जो रिच पीजन्स है वो रिच पीजन्स और जो ट्रेडर्स है टाउंस में वो क्या कर रहे हैं वो स्टॉक को होल्ड करके रख रहे हैं इस फिनोमेना को होडिंग भी कहा जाता है न जैसे आपने पढ़ा होगा पहले कि मिलावट होती है ठीक है काला बजारी होती है काला बजारी में मतलब क्या है कि आप रोख के रखते हो फूट ग्रेंस को एक एक एक्जामपल देता हूं जैसे क्या होता हम कभी कभी देखते हैं कि प्याज की जो कीमत होती है वो बहुत जादा बढ़ जाती मार्केट में क्यों बढ़ जाती पता है उसकी पीछे कारण है जैसे जो ट्रेडर होते हैं तो किसान ने तो बहुत जादा प्याज प्रेडियूस किया है अब किसान क्या प्यास उगाया वो ट्रीडर तक आ गया है, अब कायरे चाहिए था आप लोगों के पास लेकिन आप लोगों के पास नहीं आएगा, तो क्या होगा आपको कमी उसकी महसूस होगी, आपको जब कमी महसूस होगी तो क्या होगा, मार्केट में धीरे-धीरे मार्केट मेकेनिजम, डिमांड और सप्लाई एक साथ काम करते हैं तो डिमांड है, सप्लाई नहीं है, उसके चलते क्या होता है कि प्राइस बढ़ने लगती है तो Stalin ने भी वही सूचा क्या कि food grains जो हो सकती है food grains क्या है कि food grains इसी तरह के rich peasants थे जो traders थे तो इन्होंने ज्यादा कीमत मिले इसके चलते इन्होंने क्या करके रखा होगा हो सकता है इन्होंने store करके रखा होगा अपने अहां store करके रखा होगा hold करके रखा होगा उसके supply को ता स्पेकुलेशन मतलब क्या है कि आप वही कर रहे हो कम पैसे में खरीदा अपने पास रखो थोड़ से मैं ज्यादा पैसे में बेज़ दो तो स्टेलिन ने बोला कि स्पेकुलेशन को रोखना होगा सप्लाइज इसको कंफसिकेट करना होगा कि जहां पर गोडाउन में भर-बर का मतलब होता है जो फीज़न फार्मर्स के लिए यूज उसकर जाता है उनहें कोilligَّ की मानत했 है कि क्लक्स जो रिच पईसरे जोधिंट ने ने क्या करके रखा है रोक के रखा इस टॉक को तो इसलिए उन्होंने बोला speculation had to be stopped and supplies confiscated अब इसके चलते क्या होता है इसके चलते स्टेली ने और एक और solution दिया कि क्या करना होगा हमे grain producing areas were to be toured by party अब party में मतलब यहां पे बीजेपी और speculation तो नहीं हो रहा कहीं supervising and force grain collections grain collection जो होता था गाहों गाहों जाकि supervise किया जाता था आप बेशना चाहों नहीं चाहों आपसे जबर जस्ती आपको क्या करना पड़ेगा अपनी ग्रेंस को party के जो पाहें collect करने उसे देना पड़ेगा तो इस तरह से यह सारे steps लिए गए और क्यों कर रहे थे इतना पूरे क्या सकते हैं तांडव क्यों मचा रहे थे रशिया में क्योंकि food shortage थी खास करके जाते थे जगा जगा जाके क्या करते थे देखते थे कि कहां कितना produce हो रहा है फिर enforced collection होता था मतलब जबर जस्ती लोगों से क्या किया जाता था उनसे कहा जाता था कि आप आपके ग्रेंस बेचिये एंड रेडिंग कुलक्स और इस तरह से जो वेल-to-do farmers होते थे वेल-to-do peasants होते थे जिनके पास शायद food grains रखे रहते थे तो उनके उपर raid किया जाता था उनके उपर हमला किया जाता था उनके घरों पे उनके go-downs में और वहां से सारा सामान निकाल लिया जाता था तो यह सारी strategy adopt की गई थी ताकि जो food shortage है उस food shortage को क् से खतम किया जा सके अब आप मुझे पता यही सोच रहे होंगे कि क्या food shortage खतम हुई थी despite all this shortage continued लेकिन फिर भी shortage खतम नहीं हुई तो देखो क्या रहता है जब आप किसी चीज का solution ढूंड रहे होते हैं तो आप अपना पूरा प्रयास कर ले तो करा लेन, Stalin ने भी अपना was also a reason for green shortage अब यह नए argument के साथ आए क्या कि small size of holding small size of holding क्या है कि आपने peasants को सब को जमीन दे दिये अब सब को जमीन दे दिये मुझे जमीन दिये तो मैंने अपने एक मतलब ऐसा नहीं बहुत सारी जमीन दे दिये तो मुझे मेरे पात जो जमीन में उसमें खेती करूंगा मेर आदी जमीन आपने ऐसे निकाल दिये और जब आप छोटे लेवल पर कुछ भी चीज कर रहे हो तो आप उसको modernize नहीं कर पाऊगे ठीक है आप आपके इस तर पर जैसा भी हो रहा है थोड़ा बहुत वह करने की कोशिश करोगे तो यह argument दिया गया जो रॉश्यन स्मॉल साइस पीजन फार्म तो यह चोटे चोटे जो पीजन फार्म से जो किसानों के चोटे खेत हैं उन्हें हम modernize नहीं कर पाएंगे अगर उन्हें modernize करना है to modernize farms क्या करना होगा modernize करने के लिए farms should be run on industrial lines with machinery तो उन्हें यहीं बोला कि यह चोटे farms जो हैं तो इन छोटे farms क आपको क्या करना होगा convert करना होगा कि सीज में convert करना होगा इन चोटे-चोटे खेतों को आपको convert करना होगा industrial line पे machinery लगाना होगी उनमें अब चोटे-चोटे खेतों में तो लगा नहीं सकते हो तो उसके लिए क्या करना होगा अब उसके लिए हमारा topic यहां से जोड़ना collectiv इनको हटाओ और इनकी जमीन भी क्या कर दो जो दो सारी एक साथ कुलक्स को करना है हमें एंड लाज स्टेट कंट्रोल फार्मस मस्ट बी स्टैब्लिश्ट और अब जो बड़े-बड़े खेद बनाओ गे दे शुट बी कंट्रोल भाई स्टेट मतलब क्या है गवर्मेंट गवर्मेंट कंट्रोल्ड फार्मस को स्टैब्लिश करना पड़ेगा अब जड़ा कहानी एक बार पूरी कानेट करो सारे डॉट्स को करेट करमें डॉट्स बता दिया आपको स्टैविन ने पावर लिए अपने हाथ में मस्या क्या थी 1927 में food shortages food shortages के चलते स्टेलिन क्या करते हैं स्टेलिन ये करते हैं कि चलो अब मैं क्या करता हूं अलग-अलग reasons देते हैं वह अलग-अलग reasons आरे दिये prices fix कर दिये और उन्होंने सुचा कि supplies को hold करके रखा जा रहा होगा traders के दौरा कुलक्स के द्वारा तो उन्होंने argument ये भी करके देख लिया फिर उन्होंने बोला कि नहीं ये फार्म साइज है ये छोटा है ये modernize नहीं हो सकता तो इसे modernize करना होगा कैसे modernize करेंगे ये बता दिया मैंने आपको industrial lines पे machinery से operate करेंगे कुलक्स को हटाएंगे सभी और उसके बाद में state controlled large farms would be established ठीके अब देखो क्या है तो ये सारा सब कुछ होता है तो वर people willing for that अब सवाल ये भी आता क्या ये तो स्टैलिन चाहा रहे थी कि ऐसा किया जाए बॉल्शविक पार्टी चाहा रहे थी जो रश्यन कमिनिस्ट पार्टी वह चाह रहे थी कि ऐसा किया जाए क्या लोग चाह रहे थे ठीके वर the people happy with this people willing for that क्या लोग चाह रहे थे इस चीज़ को no there were there were many problems in collectivization program अब यहां पर वही सवाल आता है कि लोग खुश नहीं थे लोग क्या बोल रहे थे कि collectivization program के आप जो बात कर रहे हैं मैंने starting में आपको बताया ना कि collectivization क्या है तो combining land of various farmers तो are these various farmers ready for the collectivization तो यह बहुत सारे जो farmers थे दे वर not ready for the collectivization और इसी के चलते हम देखते कि कुछ problems निकल के आएगी कहां पर problems निकल क्या है कि रशिया में USSR में जो Soviet Russia है तो अब हम क्या करेंगे अब हम यहीं पढ़ने वाले हैं देखो इस वीडियो में आपको stalinism collectivization क्या है क्यों जरूवत थी what was the need of collectivization या फिर reasons for collectivization इस तरह से question आएंगे तो बन जाएगा अब हम देखते है what was the impact of collectivization या फिर what was the negative side of collectivization were people happy with that तो यह सारी चीज़े हम next वीडियो में पढ़ने वाले हैं इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं magnetbrains.com पर class 4th से class 12 तक सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics एक arranged format में available हैं जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हों डाउनलोड कर सकते हैं feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं next video में thank you thank you very much hello everybody this is दिग्रास सिंह राजपूत welcome to magnetbrains इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में पढ़ेंगे problems during collectivization देखिए पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था कि किस तरह से collectivization को किया गया क्यों किया गया और क्या था collectivization stalinism भी मैंने आपको समझाया था कि stalin के time period को stalin के ideas को stalinism के former denote किया गया है अभी देखिए एक सवाल के साथ में छोड़े गए थे आपको कि stalin ने जितने भी बदलाव लाए किस चीज के लिए ताकि जो food shortage को फीस कर रहे थे उसे overcome कर सके क्या वो successful रहे तो हमने देखा नहीं उतने successful नहीं थे फिर हमने क्या देखा था फिर हमने मतलब आपको इस सवाल दिया था कि इससे परिशानी क्या आई होगी collectivization से तो वो समझते है अब हम start करें देखो 1929 from 1929 peasants were forced to cultivate in kolkhoz क्या है यह मैं समझाता हूँ 1929 के बाद में peasants को क्या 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 मजबूरन उनके उपर एक तरह से दबाव बनाया गए कि आप kolkhoz में cultivate करो क्या है क्या तो collective farms जो होते हैं उन्हें क्या जाता है Russian language में ठीक है simple as that तो collective farms में काम करने के लिए मजबूर किया गाए कि नहीं आप पीजेंट्स को क्या है अपने independent farm पे काम नहीं करने दिया जाएगा मतलब वो अपना खुद cultivate नहीं कर सकते देवर forced to cultivate on the kolkhoz collective farms and then profit was shared गया किस चीज में ठखाया गया जबर जस्ती क्या आप कोल खोज में काम करो और मैंने आपको पिछली वीडियो में पूचा था वर पीजेंट्स happy with that नहीं पीजेंट्स जो थे वो उससे करवा रहे हो you are making us to work on the kolkhoz unnecessarily मतलब हम चाहीं नहीं रहे हमारी कोई इक्षा ही नहीं है फिर आप जबर जस्ती क्यों करवा रहे हो तो सेंस में क्या होता है कि जो घुस्सा रहता है पीजेंट्स के अंदर जो घुस्से वाले पीजेंट्स थे तो एंड्रेश पीजेंट्स one about the authorities on authorities to resist करा भोला नहीं हम नहीं करेंगे and destroyed their livestock तो उन्होंने अपने ही खेज जला कि government ने भी कुछ react किया होगा ठीक है जब इस तरह से ये जिद्धी हो रहे हैं जैसे आप जिद्धी हो जाते हो parents के सामने तो parents भी कुछ react करते हैं उदर से करते हैं तो भई यहां पर government ने भी react किया होगा those who resisted collectivization were severely punished, deported, exiled ये सारी चीज़े उन्हें देश से बाहर निकाल देते थे उन लोगों को जेल में डाल दिया जाता था तो इस तरह से जो भी इस collectivization process को क्या करते थे resist करते थे उन्हें torture किया जाता था many were deported and exiled आगे समझ में तो ये सारा सब कुछ हुआ बहुत सारी लोग जो थे तो बहुत सारी लोग क्या बोलते थे कि यार ये तो अन्याय हो रहा एक तरह से आप socialism के नाम पे क्या कर रहे हो आप हमें suppress कर रहे हो अच्छा अब आप लोगों के मन में एक सवाल आया होगा सवाल ये आया हो कि हमने starting में पढ़ा था ध्यानो तो October Revolution, February Revolution से भी पहले पढ़ा था कि जो रशियन पीजन से थे वर नैच्रल सोशलिस्ट ठीक है देवर नैच्रली सोशलिस्ट ऐसा पढ़ा था हमने कि वो अपनी खेती जो करते हैं तो शेर्ड फॉर्म में करते हैं कम्यून में करते थे ध्यार आए आपको तो अब आप सोच रहे होंगे कि जब यह नैच्टरल से सोशलिस्ट हैं फिर क्यों विरोध कर रहे थे इस तरह कि क्लेक्टिवाइजिशन का यह मतलब खुद करते थे तो बड़ा मज़ा आता था इन्हें उस संस में इन्हें नैच्रली सोशलिस्ट का आ जाता था देवारा अब जब गवर्मेंट उन से करवा रही है तो करना नहीं चाहरे हैं तो जी हाँ यहां यहां पर फैक्टर वही है कि खुद की इक्षा से वह कर रहा है थे खुशी कुशी वहां तक ठीक था लेकिन गवर् यहाला argument आगे यहाला argument आगे आपको समझ में कि हमने starting में पड़ा था आप confused हो रहे होगे कि सर आपने starting में पड़ाया था तो जी है starting में ने पड़ा था लेकिन जब अपनी इक्षा से कर रहे थे अभी क्या है उनके साथ जोर जबर जस्ती हो रही है जो कि वो नहीं बदली सुधार आया क्या तो नो अभी भी जवाब यही रहेगा कि अभी भी सुधार नहीं आया फुट सॉटेज जो थी तो इट प्रिवेल्ड प्रिवेल्ड ओवर ए प्रोलॉंग पिरेड ऑफ टाइम एक लंबे समय तक फुट शॉटेज सोवेट रशिया में बना रहा अब आप सोच रहोंगे कितना सब कुछ करने के बावजुद भी क्यों बना रहा वाए तो उसके पीछे कारण है इन स्जमीद एक नइसा नहीं कि आप आज सारी जमीन जोड़ दीं तो कल आपका नहीं पर प्रोडेगा, लेकिन एक फिर inspect क्या रहेगा फुट शॉटेज बना रहेगा तो प्रोडेक्शन डिट नाट इंक्रीज इमिडेटली और इसके बीछे कारण भी था You cannot win over the nature What I mean by this कि आप प्रक्रति के उपर नहीं जीश सकते हो कि यसे नहीं जीश सकते हो कि bad harvest के कारण, bad weather के कारण production जब अच्छा नहीं हो रहा था कब से कब तक 1930 से 1933 तक तो इस time period में क्या है कि बहुत जादा shortages रही food grains की तो despite all the efforts made by Stalin and the USSR कि production को किसी भी तरह से भूम कर दिया जाए production को किसी भी तरह से बढ़ा दिया जाए अब उन्होंने अपने end पर पूरी कोशिश कर ली लेकिन प्रक्रति उनका साथ नहीं दे रही थी nature उनका साथ नहीं दे रहा था bad harvest के कारण, खराब production के कारण क्या होता है चालिस लाख लोगों की जाने चले जाती है किस चकर में यह food shortage के चकर में तो इस तरह से हम देख सकते कि लोग socialism का जो idea था बहुत अच्छा था कि हम किसानों के हित में काम करेंगे हम क्या करेंगे collective collective work करेंगे तो जो collective work करने की बात कर रहे थे आप जो food shortage को खतम करना है लेकिन जिस रिप्रसिव तरीके से वह implement किया गया था जिस क्या कह सकते हैं कि फोर्च वे में उसे इंपोस किया जा रहा था collectivization process को जिस mindset के साथ में सारी चीज़ें हो रही थी वो ठीक नहीं था तो क्या होता है ड्यू तो all this there were criticism of planned economy and collectivization मतलब आपकी जो planned economy वाला system था यह जो collectivization planned economy का मतलब मैं क्यों बता रहा हूं मैं कि planned economy भी stalin या फिर क्या सकते हो USSR की वो सोच थी कि हाँ five year plans लाए जाएंगी यह सारी चीज़ें होंगी तो आप लोग देखना है कि economy में खाने को नहीं है और आप economy को प्लान करके चलाने की बात कर रहे हो तो इस planned economy को भी criticize किया गया collectivization को भी criticize किया गया अब जो criticize कर रहे थे तो उन्हें critics कहा जाएगा critics कौन होता जैसे क्या होता कि जो जैसे हम दो देखते ना film critics होते जो क्या करते अब दोको यह क्या हो गया कि आप देश में सुधार की अगर अखर अवाद्ट उथा रहे हो government के against में तो को आप में so बोलो तो लोग देश द्रोई बोलने लगते लेकिन ऐसा तो नहीं कि आप गौर्मेंट देश के अगेंस में बोल रहे हैं तो क्या गौर्मेंट के आइडिया को ही मार दे रहे हो तो क्या किया जाता था इस तरह कि critics के उपर charge लगा दिया जाता था कि यार यह तो socialism की ही अगेंस में बोल रहे हैं मतलब आप government के अगेंस में बोलो आपको socialism के अगेंस समझ लिया जाएगा तो such critics were charged with conspiracy इनको बोला जाता था कि यह शड़ी अंतर बना रहे हैं socialism के अगेंस में यह तो सार निकोलस के सपोर्टर होंगे या फिर यह तो capitalist ideology के सपोर्टर होंगे तो ऐसे critics को conspiracy के charge में फसा दिया जाता था और इसका example भी जैसे दिया है कि example given over two million were in prison or labor camps तो मतलब दो million 20 लाख लोग ऐसे थे जिनने इसी charge की चलते इसी तरह के इंजाम लगा दिये जाते थे कि यह तो क्या है एनीमी है socialism के और इन्हें जेल में डाल दिया जाता था अब इन लोगों को जब जेल में डाल दिया जाता था तो जेल में डालने के बाद क्या होता था many were forced to make false confessions बहुत साई लोगों को गलत तरह से मतलब तरह से क्या होता था false confession में आपको समझाता हूँ क्या होता है false confession यह होता है कि आप मेरे पास आए आप और मुझे क्या जैसे पुलिस करवाती अधिक तर मतलब अच्छी पुलिस भी होती है लेकिन हमने जैसे movies वगेरा में देखा है क्या करवाती है पुलिस को पैसे देते बोलती थे कि इस आदमी के उपर तुम्हें murder का क्या डालना है case डालना है तो पुलिस उस आदमी को पीट थी है बहुत जादा और उस आदमी को मजबूर करते थी वह यह मान लेता है कि हाँ मैंने ही murder किया है तो उस तरह से वह false confession मतलब गलत तरह से आप क्या करवा रहे हो उससे मंजूर करवा रहे हो कि हाँ उसने किया ऐसा तो आप क्या होता था इन लोगों को जेल में डाल दिया जाता था किस चार्ज पर डाला था conspiracy against socialism जेल में डालने के बाद में क्या इनको जेल में डालने के बाद में इनसे false confessions बनवाए जाते थे और उसके बाद में then they were executed फिर उनको फासी दे दी जाती थी simple हो जाता था रास्ता अपने enemies को हटाने के लिए इनके पास में ठीक तो यह जो दिक्कत थी यह प्रॉब्लम में आपको बताए कि कैसे लोगों ने क्लेक्टिवाइजिशन टाइम पिरेड में प्रॉब्लम को फेस किया चीजें सुधरी नहीं फुट शॉटेज जो था तो it continued after the all efforts made by USSR तो वो फुट शॉटेज भी continued रही उसके आदे जो criticize करता था चीजों को उसे ही क्या कर दिया जाता था एक्जेक्यूट कर दिया जाता था अब जिनका execution हुआ था तो they included talented professionals बहुत सारे talented professionals को भी मार दिया गया जो अगर रहते तो शायद economy और grow करती रशिया की ठीक है तो यही सारा सब कुछ हमने पढ़ा इस चैप्टर में मतलब इस वीडियो में अभी हमारा जो last topic के चैप्टर का वो बचाए global influence of USSR and socialism तो उसे अभ हम next वीडियो में discuss करने वाले है इस चैप्टर के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं magnetbrains.com पर class 4th से class 12th तक सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics एक arranged format में available हैं जिने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं और download कर सकते हैं Feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं next वीडियो में thank you, thank you very much Hello everybody, this is दिग्रास सिंग राजपूद, welcome to magnetbrains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the global influence of the Russian revolution and the USSR अब देखो बहुत बड़ी एडिंग है, इसे simple से समझाते हैं, पूरा chapter हमने पढ़ा, सारे revolutions देख लिए, हमने ये भी देख लिया कि revolution के बाद में किस तरह से society चल रही थी, जो लास्ट वीडियो में देखा हमने, कि socialist society बन गई है, फिर स्टैलीन और collectivization time period में क्या हो रहा revolution, कि जो रशिया में revolution हुआ, तो इस Russian revolution का global influence क्या रहा, कि worldwide जो दूसरी countries थी, इन दूसरी countries पे Russian revolution का क्या impact रहा, एक चीज ये पढ़ने वाले हैं, और USSR का मतलब वही कि Russian revolution के बाद में जो Soviet Russia बना था, जो group बना था USSR, उसका क्या impact रहा, ठीक है, तो अभी तक हमने सारा सब कु अब हम देखेंगे कि उसका global impact क्या रहा, global influence क्या रहा, simple, तो यही सारा सब कुछ हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, start करते हैं, देखो, not all socialist parties in Europe were on the same position, इसका मतलब क्या है, कि जैसे हमने देखा कि Bolshevik party जो चीजें कर रही थी, Russian communist party जिसका नाम बाद में कर दिया गया थ वो party जिस तरह से Russia में rule कर रही थी, हमने collectivization देखा, ठीक है, उसके against में लोग critics जो थे तो उनको किस तरह से वो प्रताडित कर रही थी, हमने ये भी देखा, तो जिस तरह से Bolshevik party सारी चीजें कर रही थी, सारी जितनी भी दूसरी communist parties थी, समझा इस statement को, कि Bolshevik party या फिर Russian communist party भी एक communist party थी, ठीक है, socialist party थी, और उसी की line पर world में अलग-अलग Germany में भी बनेगी, Britain में भी बनेगी, अलग-अलग जगा बनेगी, ठीक है, इंडिया में भी बनेगी, तो जो दूसरी parties थी, जो socialism ideology को support कर दी थी, सारी parties, Bolshevik party या फिर Russian communist party की तरह नहीं थी, क्या है मेरा मतलब इसको समझना अब आब, तो they supported the socialism, their support, their support आएगा, ठीक है, महापे दर नहीं, दर भी लगा सकते हैं, the support for socialism was due to possibility of workers state, अब जो दूसरी socialist party थी, ठीक है, तो जो दूसरी socialist parties थी, वर्ल्ड के अलग-अलग part में, वो क्यो support कर रही थी socialism को, तो their support for socialism was due to the possibility of workers state, ये है main चीज, workers state, मतल बोलता है, socialism का idea simple सी चीज बोलता है, कि जो state है, जो country होना चाहिए, वो किस के द्वारा बना होना चाहिए, वो लोगों के द्वारा, workers के द्वारा बना होना चाहिए, जो ground level पे जो है, वो power को exercise करे, ठीक है, तो उसी sense में, जो socialism ideology का ये वाला जो notion है, ये जो idea है socialism का, कि workers state possibility of workers state, तो इस idea ने क्या किया, लोगों के attention को अपनी तरफ grasp किया था, तीक है और इसी लिए अलग-अलग socialist parties बनी, माना बाल्शिविक party जो भी कर रही थी हमने पिछले वीडियो तक पड़ा, वो उस चीज से लोग influence ना हुए हो, उस चीज से दूसरी socialist parties influence ना हुए हो, लेकिन वर्ड में अलग-अलग जहां भी socialist party बनी, रिटेन में भी बनी, जर्मानी में भी बनी, इंडिया में भी बनी, अलग-अलग party में बनी, तो हर जगा क्या है कि यह जो imagination था, इस imagination ने socialism के idea को अपनी तरफ attract कि, क्या imagination, possibility of workers state, आगे समझ में, तो यह सारा सब कुछ हमने पढ़ा मतलब यह सारा सब कुछ हमने जाना कि किस तरह से जो influence था, socialism का, जो influence था, Russian revolution का, वो ऐसा, इसलिए नहीं था कि रशिया में जिस तरह से लडाई हुई थी, इस तरह से लडाई सभी जगा करना चाहिए, वो influence सिर्फ यह था कि जो possibility, socialism, ideology देती है workers state की, वो main था, ठीक है, अब इसी चीज़ पर चलते क्या होता, many communist parties were formed और इसी चीज़ को ध्यान में रखते हैं, बहुत सारी communist party बनाए गई थी, जैसे communist party of great Britain, तो यह photograph देख सकते हैं, यह communist movement जो ब्रिटेन में चल रहा था था, इस तरह से ब्रिटेन में भी marches होती थी, road पे लोग निकलाते थे, socialism को support करन है, उस country में भी लोग socialist party बनाने लगे, फिर क्या देखते हैं, बॉल्शेविक्स also encouraged colonial people to follow their experiment, अब देखो यहाँ पर क्या होता है, कि जो बॉल्शेविक party थी, रशिया में, देखती बात है, no doubt, बॉल्शेविक्स were the flag bearer, मतलब जंडा जो आगे लेके चल रहे थे, socialism का, जहां पर socialism का पहला model देखने को मिला, वो रशिया था, रशिया था, महाँ पर बॉल्शेविक party ने सारा सब कुछ किया था, तो बॉल्शेविक party क्या करती थी, बॉल्शेविक party also encouraged colonial people, तो colonial people मतलब क्या, जो उनके colony के लोग थे, उन लोगों को encourage करती थी बॉल्शेविक party, कि आप आप भी क्या करो, आप भी आपके देश में इस तरह से चीजे कर लो, या फिर आप भी आपके देश में इस तरह से चीजे बदलो, ठीक है, तो जैसे इंडिया एक कॉलोनी थी, ठीक, तो इंडिया में भी socialism का बहुत जादा influence था, जवाहरलाल नहरू रशिया जाते हैं, मैं रॉय भी हमारे prominent leader इंडिया इंडिपेंडेंस के टाइम के, तो उन्होंने क्या किया है, उन्होंने भी socialism ideology को support किया है, तो इसी तरह से बॉल्शविक party क्या करती थी, encourage colonial peoples to follow their experiment, कि जिस तरह से हमने रशिया में change लाये हैं, workers ने change लाये, peasants ने change लाये, तो ऐसे आप भी क्य चीजे, तो उसी के चलते क्या होता, conference होती थी, conference में participate करते थे लोग, conference of people of the east, 1920 में conference भी थी, commentern, commentern ये क्या है, an international union of pro-bolshevik socialist parties, तो मतलब जितनी भी pro-bolshevik socialist parties थी, जो कही न कहीं, bolshevik party को support करती थी, इन सारी parties का एक group बना था, उसे commentern कहा गया, तो आप देख सकते हो कि कैसे bolshe bolshevik party जो है, या फिर socialism का idea लेकर जो चल रही है party, bolshevik party, उसने अपना influence जो था, वो global influence बना लिया था, world में अलग-अलग parts में अपने idea की जड़ो को क्या कर दिया था, मजबूत कर दिया था, तो अब बहुत साई लोग इसी के चलते क्या है, कि पढ़ने भी जाने लगे थी, USSR की जो university थी, education in the USSR, communist university, communist university बनाई गई वहाँ पर पढ़ाया जाता था, लोगों को, socialism idea के बारे में, communist idea के बारे में, ठीक है, socialist idea, communist idea के बारे में, तो ये university थी, USSR, communist university of the workers of the east, workers of the east क्या बोलते है, ये east और west में समझाता हूँ, तो जितनी भी western countries है, वो west कहलाएगी, western countries कि sense में जो westernize हो चुकी है, तो western Europe, उसमें सारा France, Germany, Britain, ये सारी countries आ जाएगी, फिर आप देखोगे, US से आ जाता है, वेस्ट में, तो ये western countries कहा जाता है, और east में मतलब क्या है, जैसे जो eastern countries है, जैपैन, चाइना, इंडिया, जो south east Asia है, पूरा, वो सारा, तो उन्हें eastern countries कहा जाता है, त जैसे आप देखोगे, इंडोनेशिया भी कॉलोनी था, आगे हम पढ़ेंगे अगले chapter में, इंडोनेशिया भी कॉलोनी था, ठीक है, उसके बाद में आप देखेंगे, तो जो इंडो-चाइना वाला पार्ट है, वो भी कॉलोनी था, फ्रांस केंडर में था, तो इस तरह से and world stature, तो USSR ने क्या किया, या फिर कह सकते है, Russian Revolution के बाद में जो Union मनाया गया, Soviet Union, तो Soviet Union ने क्या किया, कि World War 2 आने तक, अपना जो आइडिया था, उसे ग्लोबल स्टैचर दे दिया था, एक ग्लोबल सपोर्ट मिल रहा था, ठीक है, World War 1 के बाद जो आइडिया इमर्ज मतलब forest fire की तरह spread होता है, forest fire की तरह spread होता है, जगा जगा पहुच जाता है, और हम कह सकते हैं कि Soviet Union ने, USSR ने क्या किया, कि World War 2 के पहले तक, अपने इस आइडिया को एक ग्लोबल स्टैचर दे दिया था, ठीक है, अब देखते हैं और क्या होता है, तो अब जब इस आइडि it was observed that the style of, इस चीज़ को समझना, 1950s तक क्या किया गया, यह observed किया गया, worldwide जो लोग socialism को support कर रहे थे, जो लोग, जो commentarian बरी थी, हमने पिछली slide में देखा, कि pro-bolshevik parties के supporters थे जो, तो उन लोगोंने observe किया, the style of government in USSR was not in keeping with the ideas of Russian revolution, मतलब, रशिया में जो revolution हुआ था, और उस चीज जिस चीज की बात की गई थी, ठीके, मतलब, रशिया में revolution हुआ था, और क्या बात की गई थी, workers की बात की गई, peasants की बात की गई, उनको uplift किया जाएगा, उनको न्याय दिया जाएगा, समानता होगी, यह सारी चीज होगी, यह Russian revolution के समय पे यह ideals निकले थे, यह ideas निकल के आ साथ अत्याचार होना, उन्हें force किया जा रहा है, collectivization में, collectivization के लिए, तो यहाँ पे लोगों ने observe कि जिस चीज का promise कर रहे थे, आप उस promise पर भी खड़े नहीं हो, ठीके, the style of government in USSR was not in keeping with the ideals of Russian revolution, मतलब, Russian revolution के टाइम पे जो बात की गई थी, उस बात सब क्या कर गए है, इस तरह से स्टैलिन की जो ideology थी, जो collectivization, जो forced collectivization हो रहा था, तो उन सारी चीजों ने लोगों को एक अलग dimension दे दिया, सोचने का, यह तो अन्याय हो रहा है, और अन्याय की तो बात की ही नहीं गई थी, Russian revolution में, Russian revolution के ideal सी ही कह रहे थे, कि अन्याय होना नहीं चाहिए, फिर अन्याय क्यों, ठीक है, तो वो हो गया, अब क्या होता है, तो no doubt a backward country had became a great power, its industries and agriculture had developed and the poor were being fed, तो यह इस चीज में कोई दो रहे नहीं है, कि एक Russia, Russian revolution के time पे अगर आप देखोगे Russia को, तो एक बहुत गरीब देश था, ठीक है, वो क्या हो गया, developed हो चुका है, उसके पास में बहुत, मतलब great power की तरह recognize किया जाने लगा तो, second world door के बाद में USA और Russia, दो polls हो गया थे, मतलब US के बराबर आ गया था, industries और agriculture जो है, तो उसने क्या कर लिया था, बहुत growth कर ली थी, जो भूके रहते थे उनके लोग, poor जो थे, गरीब जो थे, उन्हें खाना मिल रहा था, त बहुत जादा अपनी संपती बना ली, लेकिन आपके ideals जो थे, मतलब आपको घर से जो शिकाया गया थे, कि आप बेमानी नहीं करोगे, आप क्या किसी भूके को परिशान नहीं करोगे, इस सारी चीज़े, आप इन सारे ideals को तोड़ के, इन सारे ideals को, एक साइड करके, सारे काम करें, अगर पैसा कमाते हो, तो क्या वो सही रहेगा, नहीं रहेगा, तो वही चीज़ यहां पर होती ही, बोलते हैं कि तुमने जो ideals की बात की थी, equality की वो सारी चीज़े, तो वो नहीं हुआ, मानते हैं कि तुम बहुत ग्रो कर गए, तो इसके चलते कहीं ना कहीं, जो इमेज थी, किसकी, USSR की, देखो, आइडिया की इमेज खराब नहीं हुई थी, आइडिया की मतलब क्या है, कि जो, जिस आइडिया की बात की जा रही थी, जिस आइडिया की बात की जा रही थी, मतलब, socialist idea, socialist idea को एक global recognition मिला, और socialist idea को लोगों ने praise करना भी start कर दिया, ठीक है लेकिन जिस तरह से USSR ने गडबल करी, तो USSR की इमेज बिगड़ी थी, ठीक है, तो यहाँ हम देख सकते हैं कि जैसे इतना develop हो गया है country, लेकिन क्या होता है, but it had denied the essential freedoms to its citizens, forced collectivization हो रहा है, and carried out its developmental projects through repressive policies, और इसी चीज़ के चलते क्या, इसी चीज़ के चलते, therefore the international reputation of the USSR as a socialist country had declined, आया समझ में कि जो international reputation थी, किसकी international reputation थी, यह खराब हो गया है, ठीक है, तो आप समझ जाओ यहाँ पर, the international reputation of the USSR, international reputation किसकी, USSR की, USSR की जो reputation थी, तो वो decline हो गई है, ठीक, लेकिन, however the socialist ideals still enjoyed the respect among its people, ठीक है, तो जो socialism का idea था, उसके उपर कोई दाग नहीं आया, जैसे एक एक अची गाड़ी है, तो वो गाड़ी की आप हमेशा value करोगे, डिपेंड क्या करेगा, ड्राइवर पर डिपेंड करेगा, ड्राइवर अच्छा होगा, तो गाड़ी बहुत अच्छे तरीके से चलती चले आएगी, लेकिन ड्राइवर ऐसा है, ना सुखिया है, कि वो breaker पे उ socialist ideas still enjoyed respect among its people, आज भी लोग उस idea को क्या करते हैं, चेरिश करते हैं, लेकिन जो USSR ने जिस तरह से ये repressive policy को adopt करा, जिस तरह से उसने essential freedom को deny करा, इसके चलते उसकी image बिगड़ गई थी, ठीके, तो ये सारा सब कुछ हमने पढ़ा, I hope आपको समझ में आगया global influence के बारे में, कि कि socialism का idea था, उसे global stretcher दिया, वो idea आज भी हम appraise करते हैं, बस कुछ चीजे हैं, जहां पर हम क्या करते हैं, Russian Revolution के जो ideas थे, उन्हें USSR ने निभाया नहीं है, यहां पर question करते हैं, तो इसी के साथ हमारा chapter जो है, वो क्या होता है, complete होता है, theory part पर हमने पूरा chapter complete कर चुके हैं, एक video और बनाएंगे हम, कौन सा, जिसमें हम कुछ frequently asked questions को discuss करेंगे, देखेंगे कि क्या questions पूछे जा सकते हैं इस chapter से, उसे के साथ chapter पूरा complete हो जाएगा, theory part पर वाकी वैससे मैंने आपको सारी चीजें पढ़ा दी है, तो आप इस तरह से enjoy कर सकते हैं, ठीके, तो यह सारा chapter हमारा खतम होता है यहाँ पर, इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं, magnetbrains.com पर class 4th से class 12 तक, सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics, एक arranged format में available हैं, जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और download कर सकते हैं, feel free to visit our official website magnetbrains.com, मिलते हैं next video मे कुछ frequently asked questions के साथ में आपको किसी प्रकार का doubt है, theory part पर जो पूरा हम complete कर चुके हैं, तो आप comment section में पूछ सकते हैं, feel free to ask, thank you, thank you very much. इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में कुछ question answers discuss करने वाले हैं, we are going to discuss some of the question answers from socialism in Europe and the Russian revolution, chapter पिछले वीडियो तक हम लोगोंने theory part पर complete कर चुके हैं, अब theory part पर मैंने तो complete कर दिया, अब यहां से आपका का काम चालू होता है, मैं कुछ questions देने वाला आपको और उन questions का answer को आपको recall करना है, मतलब आपको देखना है कि अगर हमने पूरा chapter समझा है, पढ़ा है, तो इस chapter से अगर question बन के आएगा, तो हमें कितना बन रहा है, और बनना चाहिए, क्यों, क्योंकि आपने chapter तो पूरा पढ़ लिया, अब test भी तो करके देखे कि मैं मैंने पढ़ा दिया, आपने पढ़ लिया, लेकिन समझ कितना आया, तो इस चीज का test यहां पर हो जाएगा, ठीक है, स्टार्ट करते हैं, तो I am going to give you some basic set of questions, कुछ basic set of questions से मतलब ताय नहीं कि question ऐसा ही आना है, मतलब मैंने लिख दिया evolution slash support of socialism, for socialism, तो आपको ऐसा ही एए paper में लिखा हुआ आएगा, नहीं, आएगा भी नहीं, कभी भी नहीं आएगा, ऐसा हो सकता है, लेकिन एक चीज की guarantee दे रहा हूँ कि हाँ, इस चीज पर जरूर आएगा कि कैसे, अगर मतलब meaning समझना, अगर ऐसा question जरूर आएगा, कि socialism का support कैसे बढ़ते चले गया, अलग-अलग शब्दों में आ जाता है, कैसे अलग-अलग शब्दों में आ सकता है, कि during the late 19th century, socialism got a broad stretcher in Europe, explain how, तो support for socialism ये ये यूरोप के context से है, शब्द बदल जाएंगे, लेकिन question का जो demand रहेगा, जिस चीज को, जिस answer को demand कर रहा होगा, वो हमेशा same रहेगा, तो उस चीज को ध्यान मे रखते हुए आपको ये करना है, ठीक है, start करते हैं हम देखिए, तो पहला question, सबसे पहला question जो आना है, तो define type में, three marks में, one marks में, five marks में, कैसे भी आ सकता है, five marks में तीनों एक साथ पूछ लेंगे, one marks में एक एक तीनों पूछ लग सकते हैं, three marks में, एक ही अकेला तीन marks में प discuss किया था, तो ये तीनों चीजें जब discuss की थी, तो I hope, आप तो समझदार हैं, आपको तो याद आई गई होगी, याद आया है न, ये हर religion को tolerate करते हैं, secular होते हैं, but they were not democrats, radical women suffraget movement को क्या करते हैं, support करते थे, किसी ने comment section में पूछा था, मुझे देहर आया था, कि radicals का जो पह aggregate movement, तो liberals, radicals, conservatives, conservatives कौन थे तो ये भी आपको बताना है कि जो ruling class aristocrat, जो लोग थे, उन लोगों को क्या, वो पहले change नहीं चा रहे थे, फिर change के लिए ready हो जाते, ठीक है, लेकिन की condition क्या थी, that change should be brought gradually and their past should be respected, तो ये सारी चीज़ है, तो ये तीनों एक साथ में आ सकते हैं, अ आएंगे, ये तया है, तो उस संस में एक important question ही हो गया हमारा, फिर आगर हम देखें, तो with the industrial change in society, the demand for social change was also observed, explain this statement, या फिर what do you understand by this statement, किसी भी दरह से, या how social change brought the, how industrial change brought the social change, तो इसमें वो सारी चीज़े लिखना है आपको कि जैसे industries बढ़ते चले गई, जो living condition से वो उतनी improve नह इंकर्स ने, जैसे गुजी पी मजीनी, ध्यान आया हम, हमने starting में पढ़ा, इस starting वाले part में है ये, तो जैसे गुजी पी मजीनी जो थे उन्होंने इस चीज की demand का और तेस करा इटली में, तो उस sense में, ठीके क्या-क्या changes थे, एक specific video बनाया है इसी question के उपर हमने, उसे ठीक, फिर आते हैं, explain the undercurrent for socialism, यहाँ पर क्या बोलना चारा है, undercurrent of socialism, इस सब्से सिंपल, what is the idea of socialism, कैसे भी पूछ सकते हैं, आपको context पता होना चाहिए, socialism का idea क्या बोलता है, कि जो resources है, resources equally distributed होना चाहिए, सभी लोग आपस में resources को distribute करके, society को run किया जाए, किसी एक के हाथ में, concentrated नहीं होना चाहिए, तो यह starting initial part जो है, तो idea of socialism यहाँ से आपको मिलेगा, और यही चीज, question के answer में भी आपको लिखनी है, कि what do you understand by socialism, clear है, तो वो socialism वाला part हो गया हमारा, फिर आते हम, ideas of Robert Owen, Louis Blank, Karl Marx, Frederick Ingalls, ठीक है, तो अब दिखो यहाँ पर क्या है, अलग-अलग भी पूछ तो यहाँ पर आपको सारे thinkers एक साथ और socialism का idea एक साथ एक question में पूछ लिया, लेकिन अलग-अलग पूछा गया, explain the idea of Robert Owen, बस इतना पूछ लिया, बागी सब को छुपा दो, बागी सब में आप से कुछ नहीं पूछा है, सिर्फ आप से यह पूछ लिया, explain the idea of Robert Owen, तो आपक एक important चीज, मैंने काट दिया है, मतलब मैंने छुपाने के लिए काटा है, लेकिन exam में कभी भी answer लिखते समय, आप इस तरह से नहीं काटेंगे, ठीके, मडर नहीं करना होता है हमें, answer का हमें क्या करना है, simple यह बताना है, कि यह गल्ती हो गई हमें काटना है, तो यह format रहना कि कभी-कभी क्या होता है, जिस मैंने आपकी copy देखी, copy देखी, मुझे starting की 2-3 line ने पढ़ी, मुझे रगा कि answer सहीं लिखा है, teacher जल्दी में होता है, दिखता है, तो वो tick कर देंगे, और अब क्या पूरा पड़ा नहीं है, तो यह भी नहीं दिखेगा बहार से कि आपने कि काटा है, जब teacher पढ़ रहा होता line, पूरी line पढ़ेंगे न, तब पता लगता है कि अच्छा काटा भी है यहाँ पर answer में बीच में, तो इस चीज का ध्यान रखना, ठीक है, ऐसा ज्यादा यह यह नहीं करना है, आपको का करना है, simple एक line से काटना है, clear? यह हो गया, तो idea of Robert Owen, Louis Blank, Karl Marx का क्या idea था, Karl Marx important, who was Karl Marx and what was the idea given by him in context of socialism, या फिर in context of communist society, तो आपको वो पता ना चीए, Karl Marx और फेडर केगल्स का idea, ठीक है, अलग-अलग specific, in general, कैसे भी पुछा जाए, अगर हमने सारी चीजें पढ़िये, तो बनेगा answer, क्यों नहीं बनेगा, ठीक है, यह हो गया, फिर आते हैं, evolution या फिर support for socialism, या फिर question ऐसा पूछा जा सकता है, कि how socialism evolved in Europe, यूरोप में socialism कैसे evolve होता है, तो उसमें आपको सारी चीजें कि France में भी socialist party बन गई, ठीक है, second international बनाया गया, फिर उसका जर्मनी में भी बन गई है, तो अलग-अलग European countries में क्या है, socialist parties बन रही है, socialist revolution हो रहा है, तो वो उस तरह से आपको बताने कि कैसे socialism, जो इन thinkers के idea थे, thinkers के idea ने globe कह सकते है, European, pan European shape ले लिया, फिर Europe से पूरे globe में फैलेगा, पूरे world में फैलेगा, और important चीज़ ये है, आपको भी बताने कि कैसे, 1914 के पहले तक कोई भी socialist party government थो नहीं बना पाई थी, लेकि पता हमने ये सारा support for socialism वाले heading में, तो ये वहीं से आएगा, ठीक है, write a short note on Russian economy before the revolution, अब देखो यहां पे क्या है, दो चीज़े, Russian economy भी है और society के बारे में भी, तो जो economy, economy और society आपको जो heading दिये, उसमें हमने ये सारी चीज़े पढ़िए, कि Russian economy कैसी थी before revolution, मतलब इसमें सार Nicholas वाला जो topic है, तो एक question मतलब probability कम रहे थी कि Russian empire को explain करो, उसमें क्या explain करोगे, तो एक question यही हाएगा, कि write a short note, या फिर explain the Russian economy before the revolution, तो Russian economy कैसी थी, agrarian economy थी, industries were found in pockets, pockets मतलब मैंने समझाया था ना, कि industries बहुत कम पाई जाती थी, लेकिन दीरे दीरे क्या होती, industries बढ़ते चले जाती है, तो वही सारी चीज़े, industrial workforce मेंगर बात करो, तो women भी काम करती थी, और यही सारी चीज़े, तो यह industrial economy के बारे में, अब वहीं पर social structure की बात की जाए, तो रश्या का societal structure कैसा था, तो social structure में आपको लिखना है कि सारे लोग थे peasants भी थे, nobles भी थे, तो यहाँ पे question व बहुत अची तरह से explain करा है कि Russian peasants जो थे, वो क्या करते थे, nobles की respect नहीं करते थे, अगर compare किया जाए, तो दूसरे western European countries के peasants के साथ, वो western European countries के peasants respect करते थे, कारण मैंने आपको वीडियो में बताया है, और मैं यह उमीद करता हूँ कि आपको वो current recall हो गया है, ठीके, तो Russian society क कैसी थी revolution के पीछे पहले, Russian के economic कैसी थी, Russian economic कैसी थी, कब revolution से पहले, दोनों चीजों पर question बनेगा, और दोनों चीजें आप से बनना चाहिए, बनेगा ना, ठीक है, तो how did the socialism evolved grew in Russia, towns and countryside, अब जो अभी देखो हमने यहाँ पर क्या पढ़ा था, यहाँ पर हमने in general पढ़ा था कि socialism Europe में कैसे फैली, अब हम यहाँ पर क्या देखा रहे हैं, अब यहाँ पर हम देखेंगे, how did the socialism evolved, या फिर grew in Russia, तो Russian perspective से अगर देखें, जैसे आपको ध्यान हो, तो हमने देखा, town side में एक Russian socialist party बनी थी कुछ, ठीक है, तो उसका पूरा नाम बताएंगे आप मुझे, जो socialist इस party रशिया में शहरों में बनी, और एक गाउ में भी बनी थी, जो peasants ने बनाई थी, दोनों party के नाम बताओगे आप, यह जो हमने video specifically discuss किया था इस topic के उपर, कि support for socialism in Russia, तो रशिया में जिस तरह से socialism बढ़ रहा था, तो वहाँ पर political parties बनी, despite the fact that formation of political parties was banned in Russia, तो मतलब इस त कि थी, और एक कह सकते हैं कि जो socialist Democrats थे, उन लोगों की थी, दोनो socialist parties के नाम आप comment section में बताने वाले हो, फिर एक और important question अगर इसी topic से हम देखें क्या निकल के आएगा, इसी topic से एक important question यह निकल के आएगा, difference between Bolshevik and Menshevik, तो Menshevik और Bolshevik के बीच में क्या difference थे, उनके ideological difference बताओ, कौन-कौन leader थे वो बताओ, सारी चीज़े discuss करी थी हमने, तो वही सारा सब कुछ आपको लिखना रहेगा, आप यहाँ पर यह हो गया, फिर उसके आद में explain the revolution of 1905, 1905 का revolution यह important है, 1905 का revolution उसको देखो, 3 parts में divide कर देते हैं, तो in general question पूछ लिया, explain the whole event of 1905 revolution, तो पूरे event को करते हैं, उसके चलते लोग, जो एक पुठी लोव, नहीं, पुठी लोव, यहाँ पत्थुरी आएगा, फिर उसके चलते क्या होता है, लॉक आउट हो जाता है, लोग अपने साथ एक फादर गरपॉन जो थे वो क्या करते हैं, अपने साथ एक group को लेकर निकल पढ़ते है कहां एक ग्रुप को लेकर निकल पड़ते हैं वो revolution के लिए अफिर कहा सकते हैं कि protest पे फिर bloody sunday वाला incidence तो मतलब इन जनरल अगर question पूछा है 1905 का revolution तो सारी चीज़े लिखना फिर आपको ये भी लिखना है कि revolution के बाद में हाथ क्या लगता है revolution को suppress तो कर दिया गया लेकिन राजा को समझा गया था सार निकोलस को क्या कि अब आपको कुछ तो आजादी देना पड़ेगी तो डूमा बनाए गई थी फिर उसे suspend कर दिया गया फिर दूसरी डूमा को भी suspend कर दिया तीसरी डूमा बनाए गई तो वो पूरी कहानी जो है वो क आपको पूरे लिखना है कि harsh winter वो सारी चीज है तो causes वाला एक पार्ट हो गया हमने अलग-अलग discuss किये हैं फिर कैसे incidence evolve होता है तो bloody sunday वाला incidence father वाली बात ठीक है कैसे जो forces है थी वह हमला करती है 300 लोग जक्मी हो जाते हैं कुछ लोग मर जाते हैं वो सारी चीज है ठीक है तो specifically क्या activities हुई है what were the reasons causes है या फिर impact को पूछा जाए कि what was the impact of revolution of 1905 on the political structure of Russia तो क्या impact था कि SAR was forced to form Duma that is another matter of fact that Duma was suspended ठीक है Duma को बाद में suspended कर दिया लेकिन बनाई तो गई थी ना तो जो changes आए उन changes के बारे में पूछा जा सकता है तो 1905 in general question specific question causes के उपर impact के उपर specific in general यूही पूछा जा सकता है तो यह main में से define और short answers भी निकल सकते है 1905 में से क्या निकलेंगे जैसे who was father gapon bloody sunday Duma इन चीजों के उपर तो यह define में भी पूछा जा सकता है who was father gapon explain the incidence of bloody sunday या फिर Duma क्या होता है define करो तो in general 1905 revolution जो था उससे यह questions पूछे जा सकते है फिर question अगर देखे हम तो impact of war society and economy इसके पहले एक चीज़ और देख लो यह question में इधर पीछे लिखा है कि why did the world war made autocracy unpopular reasons अब यह reasons यहाला question ध्यान रखना question पढ़ लो एक बार और why did the world war made autocracy unpopular reason बता time पे लोगों के अंदर anti-german sentiments बहुत जादा थे शुरुआत में तो लोगों ने support किया सार को फिर बात में लोग सार को post कर लेगे कारण कारण तो सार की जो wife थी ठीक है नाम बताएंगे चलो जल्दी से comment section में उनका German origin फिर poor advisor रास पुतीन के कारण फिर तो मतलब और सार refused to consult to the main political parties in the Duma तो यह सारी चीजों के चलते क्या है कि war जो थी first world war it made the autocracy unpopular मतलब शब्द घूम गए है अगर question ऐसा आजाता है कि why the respect या फिर वाइदी support for सार decline during the first world war तो भी answer यही जा रहा है ठीक है question के शब्द बदलेंगे लेकिन context वही रहाएगा अंदर का material है वही रहने बाला है तो sense में आपको ध्यान रखना है क्या कि question अगर आता है कि किस तरह से war जो थी तो war के चलते unpopular हो गया था सार या फिर unpopular हो गई थी orthocracy unpopular हो गई थी मोनार्की तो सब में वही चीज़े आपको सारा content लिखना है जो हमने discuss किया था फिर अगर बात करें तो what was the impact of war अब war का impact पुछा जाए society और economic perspective से economic perspective से अगर देखो तो industrial breakdown होने लगा था label-bodied men's को लड़ने बुला लिया food grains की shortage ठीक है society के देखे तो large casualties हो रही थी लार्ज casualty eastern front और western front पर लड़ाई लड़े जा रही थी तो eastern front पर Russia बहुत जादा सफर कर रहा था ध्यार है न सारी चीज़े दिसकस की थी तो उस sense में impact of war अगर पुछा जाए society और economic के उपर तो उस पर भी आपको answer बनना चाहिए exact answer बनना चाहिए क्योंकि पूरा content हमने discuss किया है theory वाले parts में I hope मैं पता यह perceive कर लेता हूं कि आप लोगों ने पुराने जो theory explanation वाले पाट है वो देख चुके उसके बाद में यह video देख रहो बीच में लेके नहीं बैठना है कि आपने पूरा chapter पढ़ा नहीं है बस इस video को देख लेंगे तो हमें पूरा society and economy तो आपको धना-धन answer के points ध्यान आ जाना चाहिए अच्छा यह content जाने वाला है अंदर ठीक है उस sense में chapter complete करना है फिर हम देखते हैं February revolution अब यहां से February revolution चालो होता है February revolution का reasons, evolution and impact यह तीन चीज़े important reasons, revolution and impact तो February revolution की reasons की बात करें तो यहां पर वही की 1905 से 1914 तक चीज़ें चलती रहती है, war के कारण क्या होता है कि पहले से एक society tense society रहती है, depression बढ़ रहा था लोगों की real wages बढ़ रहे, inflation बढ़ रहा था लोगों की real wages जो है वो घट रही थी, फिर उसके बाद में हम देखे कि lock out होता है कहां पर प February में हो रहा था इसा, फिर वो फिर से आते हैं लेकिन और राजा की हाँ पर क्या एक्षा चल रही थी, डुमा को suspend करने की, तो यह सारे reasons हो गए, evolution कैसे होता है, evolution इसा होता है कि लोग Soviet बनाते हैं अपना, ठीक है कौन Soviet बनाते हैं, तो soldiers Soviet बनाते हैं, जो leaders थे, workers जो striking workers थे वो लोग तो और जो parliamentarians थे डुमा में, जो डुमा को suspend करने के बाद में नाराज हो जाते हैं, तो सारे लोग क्या बनाते हैं, Soviet बनाते हैं, उसका नाम क्या होता है, पेट्रोगार्ड, Soviet वो पेट्रोगार्ड, Soviet फिर क्या बनाती है, provisional government, तो इस तरह से evolve होती है, क्या, इस तरह the February Revolution, Monarchy was suspended, या फिर Monarch Sir Nicholas was brought down, ठीक है, Sir Nicholas को अटा दिया गया था, Monarchy was abolished and democracy कह सकतो है, या फिर कह सकतो है, provisional government took over the charge, तो provisional government के पास में power आ जाती, February Revolution का सबसे major impact है रहा, फिर हम देखते हैं कि February Revolution के बाद में चीज़ें कैसे होती है, तो अगला question उसी पर सा आता है, तो अगर इस चीज़ को थोड़ा से ध्यान करोगे, तो हम पूरा sequence में चल रहे हैं कि कैसे कैसे question मनते जाएंगे topic से, February Revolution हो गया, उसके reasons, evolution, impact, specific भी, in general भी, in general मतलब वही कि पूछ लिया, explain the whole story behind the February Revolution, तो पूरे कारण से लगा के अंत तक, सब कुछ, अगर specific पूछ लिया, सिर्फ reasons पूछा, सिर्फ impact पूछा, तो आप वेसर एक दो, जो पूछा जाए, देखो, question जो पूछा गया है, आपको उस चीज का answer देना, आपको क्या पता है, क्या नहीं पता है, उससे नहीं देना answer, कभी कभी क्या होता है, कि हमें February Revolution के बार में सिर्फ इतना पता है, कि February Revolution में क्या पूछा है, वो तो मोनार्की को निचलाया गया, अब question पूछा है, impact बताओ, आप क्या, sorry, question पूछा है, reasons बताओ, आप impact बता रहे हो, तो क्या sense रहे गया, फिर बच्चे टीचर के पास पहुच जाते है, copy लेकर क्या, number 2 मैंने तो लिखा है, बस, अड़ जाते है, वहाँ प application हो रहा है, आप उसे नाम पूछा गया, आप अपना पता बता रहे हो, तो वो कहां से number मिलेंगे उस चीज़ पे, वही चीज़ यहाँ पर भी होती है, जो question demand कर रहा है, वो answer लिखना है, ना कि यह जो तुम्हें आता है, ठीक है, तो उस चीज़ में ध्यान रखना है, February revolution, specific general कैसे भी question पुछा जाए, बनना चाहिए, अब आते हैं, April thesis पर, who gave it, यह अभी के लिए question लो चलो, April thesis किसने दिये, comment section में बताएंगे आप, 4-5 question दे दिये शायद मैंने, ठीक है, अब नहीं देंगे, तो April thesis और April thesis किसने दिये, वो सारी चीज़ ने, उनका नाम अब कई chapter में आगे ना निकला है मेरे मूँ से, तो April thesis और April thesis के आद में, किसने start किया, मतलब किसने दिया April thesis का idea, और April thesis क्या थी वो, फिर उसके आद में question, the events, after the February revolution created a fertile ground for another revolution in Russia explain, ठीक है, तो अब दो को यहाँ पे क्या, यहाँ पे एक important question निकल का है आपके लिए, क्या, कि February revolution खतम होने के ब रशिया में, it created another ground for another revolution, तो उसमें दूसरे revolution कौन सा, October revolution अब आएगा, तो February revolution के बाद में ऐसा क्या हुआ कि October revolution के लिए, एक fertile ground बन गया, तो वहाँ पे आपको सारी चीज़ें कि April thesis जो दी, April thesis देने के बाद में लोग उतना agree नहीं थे, लेकिन जैसे जैसे, प्रोविजनल अब fertile ground समझा गया, आपको question समझाया, तो उसी के साथ में October revolution भी बता हुआ, explain the October revolution of 1917, अब relate with the previous question, तो मतलब यह वही है, causes अगर पूछा जाए, तो causes मतलब जो after February वाली heading है, तो after February वाली heading में हमने पूरी चीदना discuss करी है, उस वीडियो में, तो वह causes होगा है किसके, October revolution के, और October revolution में क्या हुआ, तो October revolution 1917 में जो हुआ, वह पूरा content यहां पर आपको लिखना है, क्या, तो October revolution में जैसे, military revolutionary committee बनती है, military revolutionary committee क्या करती है, Caesar to power plan करती है, और उस date को क्या रखती है, एक surprise रखती है, फिर धीरे से power took over करते है, तक ता पलट कैसे करते हैं, कि जो winter palace रेता हमाँ control में कर लिया जाता है, कुछ समय तक लड़ाई चलती है, फिर पूरा Moscow, पेट्रोगार्ड वाला area जो पूरा था, किस के कबजे में जाता है, बॉल्शविक party के कबजे में जाता है, आया समझ में, तो उस sense में क्या है, उस sense में आपको ध्यान रखना है, कि explain the October revolution of 1917, अब relate करन पावर किसके पास आगे, बॉल्शविक party के बाद में, अब अगर हम ऐसे देखे कि बॉल्शविक party ने power मैने के बाद में बहुत सारे changes लाई है, जैसे कि April thesis की सारी बातों को implement कर दिया, तो आप वो लिख सकते हो, April thesis की एक एक पॉइंट को लिख सकते हो, दिजार्दी changes, which ब बॉल्शविक party brought after the October revolution, फिर renaming of बॉल्शविक party into the Dash party, नाम बताएंगे बाप एक और comment section में, क्या कि जो बॉल्शविक party थी, उसका rename करके October revolution के बाद में, उसको किस नाम से जाना जाने लगा, वो भी आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है, तो यह questions होगा हो, इसके साहसाद में, और October वाली heading है, उसको दो पार्ट में divide कर लो, एक पार्ट कौन से हो जाएगा, एक पार्ट हो जाएगा, जो हमने आपको पिछले भी question में पूछा आप से, what were the changes which Bolshevik party brought after the October revolution, तो उसमें सारा positive positive, कि अच्छा उन्होंने April thesis की सारी plans को, programs को implement कर दिया, plans programs को implement करने के बाद में क्या बन सकता है, कि जैसे जैसे मैं देखा कि power पाने के बाद में, October revolution के बाद में, Bolshevik party का attitude थोड़ा सा, authoritative regime की तरफ shift हो रहा था, मतलब party अपने हग जमाना चाह रही थी, तो अगर आपको ध्यान हो, तो constituent assembly के election करवाती है, majority नहीं मिल पाती है, तो उस constituent assembly को suspend कर देती है, Bolshevik party क बता हूँ गया, वही तो आपको बताना है comment section में, ठीक है, तो उसे suspend कर देती है, उसे suspend करने के बाद हमने क्या देखा, मतलब constituent assembly को, फिर हमने देखा, कि Bolshevik party जो है, तो वो क्या करने लगती, strict censorship लगा देती है, और यह सारी चीज़े, तो उसका attitude है, वो थो थोड़ा सो authoritative ह होते जा रहा था ना, तो वही यहाँ पर लिखना है, examples की मदद से, कि आप क्या examples दे सकते हो, तो वही कि constituent assembly को suspend कर दिया, censorship लगा दिये, और फिर उसके बाद में क्या है, कि slowly और steadily स्रिफ Bolshevik party एक मात्र party रह जाती है, रशिया में, तो one party state बनाने में successful होती है, वही सारी तो civil war के कारण बताओ आप सारे कि Russian army जो है, it started breaking down Bolshevik army जो रहती है, क्यों क्योंकि land redistribution हो रहा था, फिर जो foreign countries थी, जैसे Japan हो गया, US हो गया, तो वह support कर रहा थे, कहां किन लोगों को, जो anti-Bolshevik थे, तो Bolsheviks और anti-Bolsheviks मतलब greens और whites और reds, ध्याने green, white, red, इनके बीच में conflict start हो जाता है, और इनके conflict के कारण civil war हो जाता है, civil war में हमने ये देखा था, कि कि किसका support बढ़ता है, Bolshevik party का support बढ़ जाता है, Bolshevik party अपना support कैसे बढ़ा पाती है, civil war के time पे, तो कारण आप ये लिख सकते हो उसमें कि, जो दूसरे थे, जो non-Bolsheviks थे, वो peasants के उपर क्या कर रहे थे, अत्याचार कर रहे थे, तो जिसके चलते लोगों का support, sympathy में किसकी तरफ चले गया, Bolshevik की तरफ, फिर Bolshevik ने भी क्या non-Russian nationalist जो थे, जो जादिदिस्ट थे, उन लोगों को अपने तरफ गेन करने के लिए क्या करने स्टार्ट कर दिया, एक बड़ी union बना ली, क Bolshevik Party was killing the local nationalist, तेकिन उस चीजों को मतलब कह सकते है, neutralize करने के लिए, Bolshevik Party ने क्या किया, political autonomy देना स्टार्ट कर दी थी, I hope आपको पूरा वीडियो बापिस से दी क्या अब हो गया, अगर मैंने सारे तो answer खुद बता दिया, आप से कहता हूं कि recall करो, टिक, तो civil war के reasons और Bolshevik Party क्या स्टेप्स ली टू गेन दी सपोर्ट आफ नॉन रशियन नैशनलिस्ट्स, यह हो गया, अब आते हैं कहां पर, अब आते हैं अगले पार्ट पर हम, और क्या कोशियन आ सकता है, what were the steps taken under USSR to become a socialist society, या फिर what were the steps taken to make Russia a true socialist society, Russia को socialist society बनाया कैसे गया, वहां से स्टार्ट करो, land redistribution वो सारी चीज़ें हो गई, फिर क्या centralized planning वगरा लाए गए, five year plans लाए गए, industries जो थी तो वो modern lines पर मनाये गई सारी चीज़ें, workers के लिए जैसे हम कहा सकते हैं की cheap health facilities और extended schooling system लाए गए, crutch facilities वगरा established की गई, ध्यानाया पूरा जो हमने एक वीडियो में discuss किया था, तो वहा अंडर USSR to become a socialist society, या फिर in what were the steps taken to make Russia a socialist society, ठीक है, यह हो गया, अब आता है question, Stalinism वाले उस पे से, who was Stalin, Joseph Stalin, कौन थे, ठीक है, इनका नाम बढ़ा करो भीजा नहीं तो बुरा लग जाए गए इने, Stalin, who was Joseph Stalin, explain his idea of collectivization, तो Joseph Stalin के बारे में बताओ कि इन्होंने took over किया after the death of dash, वो आपके बताना है, नाम में नहीं धो रहा हूँगा, ठीक है, एपरिल थी से किस ने दी थी, नाम ध्यान होना चाहिए, अब Stalin हो गया, explain his idea of collectivization, Stalin का idea क्या था collectivization का, Stalin का idea समझाओ collectivization का पूरा, तो Stalin और collectivization पे question ता है, अगर पीछे से question आते हैं, तो Stalin और collectivization पे question आ सकते हैं, अब collectivization के देखो, specific भी in general भी, what were the reasons for collectivization, तो reasons क्या थे collectivization को, तो उन लोगों को ऐसा लगता था कि small farms could not be modernized, अगर इने modernize करना होगा, तो small farmers से जमीन लेके क्या करना होगा, आपको club करना हो पे question नहीं सेहना पड़ी, people were not happy with this collectivization program, ठीक है, बहुत सारे जो farmers थे, पीजेंट्स उन लोगों क्या बोला, कि we are not against the socialism, but simply we don't want to merge our lands, ठीक है, तो वो impact था, impact on the people, तो लोग, क्या थे, लोग, जो protest में जाते, जो criticize करते थे, उन लोगों को क्या कर दिया जाता था, उन लोगो organization, उसके reasons और impact, negative impact जो रहे लोगों के उपर, वो सारा सब कुछ, अब आएगा क्या, impact of the Russian revolution and the USSR on the other countries and leaders, तो Russian revolution and the USSR, इसका impact, अगर हम देखा जाए, global influence वाला जो heading हमने पड़ा, तो क्या impact रहा, एक impact ये रहा कि socialism जो था, socialism एक ऐसा idea बन गया, जो second world war आते आते, जिसने एक global face ल के लिए criticize करते थे कि Bolshevik party क्या है, it is not holding up to the ideas of socialism, लेकिन फिर भी क्या है, लोग socialism के idea में बहुत interested थे, और इसी चीज़ के चलते, मतलब हम देखते हैं कि एक major support बढ़ गया था, ठीक है, major support बढ़ गया था, clear है, तो impact of Russian revolution and the USSR on other countries and leaders, तो positive और negative दोनों impact हो गए, ठीक, फिर why did the world war made autocracy unpopular, यह भी मैंने आपको discuss करके बताया था, तो इसी के साथ हमारे सारे questions क्या होते हैं यहापे, हमने discuss कर लिए कि questions क्या-क्या थे, जो इस chapter से पूछे जा सकते हैं, अब आपको क्या धिहान करना है, आपको पूरा chapter एक बार पढ़ना है, अच्छे से, सारे videos I hope आप लोग देख चुके हैं, तो आपको theory part पर कोई confusion नहीं रहेगा, और इन सारी चीजों के बावजूद पर कुछ confusion होता है, तो हम ही comment section में पूछ सकते हैं, आप doubt, ठीक है, most possibly I will try to reply accordingly, मैं आपके questions को answer देने की कोशिश करूँगा, फिर क्या होता है, इस chapter के notes की भी demand होती है, तो notes आप हमारी official website पर जाके बहुत आसानी से download कर सकते हैं, उसके पहले एक चीज़ छूट ना जाए, कि अगर छोटे questions जैसे define type questions ये पूछे जा सकते हैं, इस chapter से, जो बीच बीच में से, सार निकोलस टू, जादिदिस्ट कौन होते हैं, Muslim reformers ध्याने, पेट्रोगार्ट सोविएट क् पाद में जो union बनाए गई थी, उस February Revolution के टाइम पर जो union बनाए गई थी, जो council बनाए गई थी, प्रोविजनल गवर्मेंट वही पेट्रोगार्ट सोविएट और आर्मी ऑफिशल्स और जो फैक्री ओनर्स थो लोगों न मिलके प्रोविजनल गवर्मेंट बनाई, Military Revolutionary Committee क्य को पूरा कूप का जिम्मा दिया गए था कि यहां प्रोविजनल गवर्मेंट के उपर टुक ओवर यह करेगी, और centralized planning in Russia क्या होती है, 5 year plans वगेरा वाली सारी चीज़े, तो यह कुछ और questions defined type में पूछे जा सकते थे, clear है, तो इसी के साथ हमारा chapter theory part पे भी, और question answer वाले part पे भी complete होता है, I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी, तो इसे के साथ हमारा chapter complete होता है, thank you, thank you very much.